आरोग्य वर्दक और श्वादेश्ट आहार शनमुखा एग्रिटेक से ही मिलता है शनमुखा एग्रिटेक करता है अध्भुत हर फसल हो जाए महा अध्भुत राइपुल शहर के विकाश पुरुष श्री प्रमोद दुबे जी को जनम दिन की हार्दिक बधाई यहों शुब काम नाए विनित अविने दुबे महा मंतरी राइपुल शहर जीला कॉंग्डिस कमीटी अगर च्रेशक वाने तो फोली फोली जनम सालने जहां जहाया रिष्टे बनाए याहँ ए क्यूंग्डिसादिक भारत चनलमे मैं साब करत् अंध anti- तासत हे मुर्मे, मैं भारत हूँ हम भारत के लत मस्तक हन, हम दोधा देदू अस्तक हन, हम भारत भाग्य विठाता हन, हम भारत के मत्दाता हन मत्दान, मत्दान देला जाओ हमन, भारत भारत, भारत भारत भाके उरिजा माला के है भारत, लोक तंत्र ले सजे है भारत सबले बड़े ये तेहार हमर है, इही करतव अधिकार हमर है मत्दान, मत्दान देला जाओ हमन, भारत भारत, भारत भारत जाया है Don't worry, Master Maxima है न, ये डाग धबो को धो डालता है और बीवारों को चकाचक बनाता है Master Maxima के फाइदे तीन करे डाग, धबे और फंगस क्लीन सपने आपके रंग हमारे Global Colors and Chemical प्लास्टिक से प्रोटेक्शन नहीं, लामिनेशन वाला अल्टिमा प्रोटेक एक्स्टीरियर पेंट, बारिश धूपर दूल को आण दो तुम जाण दो बढ़ते पल्यूशन और बदलते मौसम के साथ सरदी, हासी, जुखाम एक आम बात है ऐसे में लीजिए बुल्तानिकों का कौफ सिरफ ताके बदलते मौसम के साथ आप न बदले डबल इंजन सरकार, यूपी के 25 करोड नागरिकों के जीवन में लाई है प्रगती और सम्रिद्धी का उजाला ये शस्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के विजन की रोशनी से जगमग है, राशन वित्रन की नवीन व्यवस्था अब प्रदेश के 15 करोड नागरिकों को मिल रहा है निशुल्क राशन सभी उचित दर दुकानों पर लगी आधूनिक ई-पॉस मशीनों को ई-कांटों से लिंक किया जा रहा है बायोमेट्रिक सत्यापन आधारित नई व्यवस्था से राज्य सरकार को हुई है लगभग 5,000 करोड की बचत सरकारी जमीन पर सभी जनपद में 75 उचित दर की मॉडल दुकानों का निर्मान भी कराया जा रहा है जन्म कल्यान का डबल इंजन निभा रहा है हर वचन CRI Pump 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 Now sold in more than 100 countries CRI Pumps Pumping Crust Worldwide CRI Pump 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 लट फेर देखे बर मिलें तेकर सिती ये चर्चा के सुर्वात हमान कर बो बिल्कुल ता बस्तर और सर्गुजामा वो का फाक्टर रही से जिन बीजे पिला फेवर करें हवाए और एकर संगे बस्तर मता को फेवर करें तक गड़बो नवा चतिसगर के चाम काबर नहीं चली स अब बदल के रही बो कैसे चल गए एकर उपर भी चर्चा हमारे आपन प्यादल से कर बो लेकर पहले एक रिपोर्ट दिखा था ना पर ला चला बोला लगते कि राहूल की थोड़के शायद तक देरी है लेकर उकर पहली हमारे अपन पैनल ले भी परिचे कर आदेथान हमार संग बाहा कॉंग्रेस के वरिष नेता हवा है सुरेंद शर्मा जी हवा है जोहार है जी आप मन के कितार गुपता जी है जोहार आप मन के जोहार आप मनला आप जोहार बदाई एक संग कि हमर संग आईबिस देट फोर के इंपूट हैड है संजय शर्मा जी है उकर मन से भी चर्चा कर वो आज जानना बहुत जरूरी है कावर के यह बहुत जरूरी है एक ब्रेकिंग आवथ रिपोर्ट दिखाए कि पहली एक बढ ले विजेश शर्मा लेहारे बहुत बड़े ब्रेकें कवरदाली सामने आते एक चालिस हजार वोट माहिने रखते आओ एकर उपर ही पहली कावा कमेंट जलों के लिए लिए तूंके दार जी एक चालिस हजार वोट लेहारे मुला लगते यह 36 गड़ के मदाता जो यह युवा मन के जो नगन प्रदर्शन होई रिस पीएसी में घोटाला होई रिस ओकर उपर निश्पक्च सरकार के जी थे और मुला इसे लगते कि माता मन के जो अठारा लाग मकान रोके रिस यह भूपेज बगेल सरकार अब हमना के का परन दिन पहली अठारा लाग मकान चाहे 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 बस्तर के बाद हो चाहे सरगूजा के बाद हो मौदी जी देश के प्रधान मंत्री मोदी जी कहते सब के साथ और सब के विकाद देखा इसे है कि पुरुस बली नहीं होत है समय होत बलवान अरद लूटे भीलना वही अरद वही बान पिछले पांस साल पहले हम खल, खल, खल.. खल.. हासात हैं हैं बभ फुरा मुश्वबर्वर चपकेडिसे अवह जायरी केदार भाई.. खल , खल , खल.. हासात हैं आप प्रोव प्रोव शटक के हैं पांसाल सेवा करें पांसाल इकर दूखला हर एकोशिच करें 25 रुपयम ढान भी साइं किसान मन के जमीन वापस करें हर तरह से 36 रड़ महतारी के सेवा कर एकोशिच करें अब उकरमन नहीं आई तो रोटील खपल थे ना पलट थे पांस साल में मतलब रोटील पलटेल लाग थे पलट दिस चलो को नहीं बात मैं जता देता हूं बार्टी जनता पार्टी लग अब बढ़का नो महतारी बंदन न पांसर रूपिन सिलेंडर और अवंका अधमका यहूदेवो ओहूदेवो यह जनता है ना हमना जैसना कचारे है अगले चुनावन तुल पटागी तुमन गम तक ने पास सोजबाय रहना चाज़वरी है यानि कुल मिला के चिनवी में समझे जा सकते के जनता बहुत समस्द हाराओ जीत के सामना कौन वज़ा से करेबर पढ़ सकते यह देखना होई एक ब्रेकिंग में बता दया हूं कि अंबिका पुर्मा जी हाँ टीए सी दे बहुत छोटे मार्जूले हारे है 158 वोट के हारे है अब रीकाउंटिंग हुआ जारी है यह बेरा रीकाउंटिंग के करना चाहूं में हां कि का आप मन का सोचता का लगते आप मला की बीजेपी के जीत के सबसे बड़े वजय का है कहां कॉंग्रेस चूक गे है देखा अभी यह हमार सुरेंद भी यह कहाद निस्तिला एक बार ध्यान देना जूरू है इकर कहना रही से कि महतारी बंदन योजन वम्म का उघ्यां किसे चुक में धाश्यवार सबसीोसर्द опасцу मन कईसे करते हो वादा करते हो चंग मतने इंट करते हैं हेशें कि बाद यह कि आप भी इसब बाढ़ बो का दो उमन बाढ़ दिन पिछले बार भी बाढ़ बो के हो ता सबसे बड़े बाद पर करे रहे हो और कुछ वादा ऐसे रही जैंड आप ध्यान देन रही सबसे बड़े बात जो अपराद के गड़ बंगे इसका अधरी इसना उकर उपर सच में एकर से जनता के अंदर काफी नाराजगी रिशे कि आज रात के बात करें लोगन लाज इन दर्शक मन जुरिया है है यहां विवेका नन सरोवर मां उहमन लाओ एकर संगे जेन आईबी सुन निपूर कर दर्शक मन हमन देखा थे उहूला सरगूजा संभाग के बात करन तो 14 के 14 सीट मां बीजेपी की जीत होए बस्तर संभाग के अगर बात क पहली चलनिके चुनाई के बाद भी जेन तरह ले बीजेपी कालाल में आतिश-बाजी तको होए रही से उहीं विडाय साफ कर देगे रही से के हमन जीता थान ये संभाग ला रहूल जिन आप नजर आ थे बीजेपी हाँ सबसे बड़ा वजे भी इस कि सर्गूजा पूरा सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगर अगर तोड़ा से मामला अलग होगे इसे काबर इंकर जो नेता है कांग्रेस के इकरे मन के बीच में आपस में जगड़ा शुरू होगे इसे आपने याद हो अगर आइसे चली तो में सवाल कि इंद्र जी ले करें कि आप मन कईसे हार जी अब हम नहीं बनें थी सब्सक्राइब और थी लगा जर्व नहीं चल बहुत पूले चल वो नहीं चलवो तो लगनं तोला नहीं चोड़ पो संगे संगर नाहीं चोड़िस एक तो पहली धर्मांतरण करा इस ओकर बात तेंदू पत्ता जो है ना वो HOLGI पूरा आजीवी का जंगल में बैट के चला ते ओला नीचोड़े हो और वहां पर जो घर देना रीष अठारा लाग घर हमार दाई महतारी मन अंजोरा त्रीज के बार दिवाली मा अपन घर में दिया जलावो नवा घर जो नरेंद्र मोदी देखे प्रधान मंत्री आवास तेला भी छिंद रहो जी ऐसे सरकार मैं कितों इसे सरकार ला बिदा करना जरूरी रही और फिर से जो नारा जनता दे रही यह भाजपा के नारा नहीं रही जनता के बीच में आयरी अव नई सहीबो बदल के रहीबो अरे मोला बहुत दुख हो थे यहां अतरिक तो पुलीस अदिक्षक के कारियाला है जैस्तम चौक में दो दिन तक सामुहिक बलतकार राइपुर राजधानी में कराने वाला यह सरकार और कोई भी मंत्री आके उमें चमानी मांगी ना बिरोध प्रगट करी और ना कोई पुलीस वाला सस्पेंड होई अब एक-एक उपर कारवाही होई बहन बेटी सुरक्षीत रही अब यह नह सब्सक्राइब होई ताली बजावा थे जब यह कहा थे कि सब के उपर कारवाई होई ते ताली बजावा थे संदेश की बुल्डोजर पूरा डांडिया खेल ही आपको यही नाद नहीं छोड़वो सुरेंद्र जी मैं आप से जवाब लेना चाहूं कि जैन तरह ले आउने सेबों बदल के रइबो के नारा इमन दे रही ने का यह आदिवासीमन के दिल के बात रही से का आदिवासीमन वाकई में कॉंग्रस पार्टी लिए अत्मा नारा जवाई कि दूनों संभाग मा बिल दो अपना बनाई स आप मन बताओ बंडी तटल भी अरी बाकर इने बनाई से तो अटल की हारी बाटिये चंटा पांटी के नेवह हैं तूमन जाब बना पता चलिक नंगा तो चटिस गड़ी बाद ला अम अंदेहां चटिस गड़ी प्रदेश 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 पताओ बाद जी बाद जी चटो बाद केदार भाई उबड़ा मत पर आब नहीं हो जी पास साथ से आं तुमनला आरे भाई जी तुमनला जी प्रदेश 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 फोल्त फ्रेस इस पांड़ी पांसा जण पांड़न थाए अच्छा फिर्दी पांसे पांप लुट्वाह मत उट्रीश फोला शुट्वाद की में चलिकरन शुटवा है फिर भाध योंड सोट ज़ाहिए निद़्ोर्वा ऑ सब जगा जान घुमन देखन की 36 गड़ी के कोई असर कहीं निरी से बात कहों कि 36 गड़ राजभाशा आयोग बना रहे हो एक जाज में 36 गड़ी नहीं बोलतरी से पूरा मंत्रालम जाके चूतिया बनाद रहे हो यह सच नहीं होतरी से लेकिन भूपेश भगेलाइस तो 36 गड़ के 36 गड़िया करना पड़ी अभी तो नारा के बात हो वह बात हो आज बात हो आज बात है तो पार्टी देहें बात है बहुत बढ़ा दुख लगा दे शतित गड़ के निर्माता अगर पंडी तटल भिहारी बाच पे है भारत रत्नेत गल्ती करें का राजबासा के दर्जा अगर दाक्टर रमन सिंग दे है तो गल्ती करें का और यहां के आद्मी मन चाटिस गड़िया में बात नहीं करें तो हमर गल्ती है का वोलो न जी मैं 36 गड़िया में गुठियास होना आप से के इव साड़ी है हुआ प्रटंग साथ सुमत्राइब सबस्टाइब अब इस आप सब्सक्राइब करना वह सब्सक्राइब अचले केदार भाई गासा काला कथे पखार काला कथे तिल बता आले मोला कासा नहीं पता है तुम जांपो अब अब नहीं पता है तुम जांपो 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 सब्सक्राइब करना वह सब्सक्राइब करते तुम जांपो सब्सक्राइब करना बस्तर सर्गुजक बारे में बात करना चाहता है तो यह ठीक है जनरल सब्सक्राइब करना चाहता है तुम जांपो जद्का भी आंदोलनकारी संथारी से जाहे मितानी नहीं होए चाहे सब्सक्राइब करना चाहूं बड़े अपडेट आते शूर्य प्रकाश्य द्रवन्श्य अमर्समवाद आता यह बेरा उहां लेजी तो प्रत्याश्य भाजपा के प्रत्याश्य विजय शर्मा के संग्म आधा बात करा थे बात करा अव सुर्य कांज झाट यह बड़े अधर्वन्श्य नौजवान नौजवान अचुनावल रहे हैं अवस्त दन मिलके आतंक और उखे किहाज्वाद भारिश्य दिन सभरामा यहीं जवर्दा चुनाव मूल करता हैं तो पिकट मिलें अब भुलो अब भुलोजर सरकार चलिए बात के हम बोल्डोजर सरकार चलिए बात के हम बोलता तब तब रहे हैं करदा में अब भुलोजर सरकार चलिए बात के राज़्टन बनवाबो कुछ नहीं होएं नया सुगर फेक्रिक बात कहीं दिन नहीं करवाएं यह बड़े बहुत सारा काम लगए कि सोर दिन कुछ नहीं करवाएं कवर्धा में पूरा कोशिश्ट करगो हम कवर्धा मा नहीं निकाले जाहें कि बिजेशर में तक वर्धा ले विजेशर माजने 40,000 वोट ले जीते हैं और हरा है मुहम्मद अकबरला मंत्री मुहम्मद अकबरला हरा के जिन मन्जीत दर्स के ओकर मनले बात करती निशुर्पकान चंद्रमार्शी बिल्कुल नवावेक्ति तो पुराना बड़े सिनियर लीडर और मंत्री वोला हरवाद है अब को सुरें जी आपन बातला कंटीनू करें आपन बाता रहां मैं यह कहता हूं कि सर्गुजा में जो नहार हो है बस्तर में जो नहार हो है इम दूतीन कारण जोन मोला समझ मात है पहला तो यह कि पिछले चुनाओं में जदका भी किसम अन्दोलान कारीरी से चाहे हस्देट बचाओं आन्दोलान है आदिवासी विकास के अंदोलान होSen माहतारी मन के होaney जमीन बचाओ के होए एने एमडी सी के होए टाटा इस्ट इंडस्टी खिलाप होए तमाम जो अंदोलन कारी संगठ्वन इसे हमर्मन के साथ परी से कि शायद हमकर आकांशाल पूरा नहीं कर सके लोग दूसरा पिछले चुनाओं में चार चारो दिशा में चार जन मुख्यमंत्री की रूप में आद्मी मद्दान कर दीने दुरुग में भूपेज बगेल जिल मुख्यमंत्री बनी के के अलग मद्दान हो इस आताम रज़त सा सब्सक्राइब करन होते उद्योग दंदा लगते रोजगार में सवाल पूछा होकर पहली में एक बड़ेट यहां देदाओं कि जेन तराले 36 गर्मा जेन तराले मद्दप्रदेश मा जीत दर्सकरे बीजेपी होकर बाद दिल्ली मा बीजेपी कार्याले मा जश्न के पूरा अगुमा जेखन के अंतर विरोद आपस में अंतर कला एक दूसर के खिलाब मन में हैसे भावना के वो मीडिया के आगू मा आके बोला थे पुप लगा थे अईसे तक आरोप लगा थे अब अब अधका जब होई तो साफ है कि सब एक दूसरा काटे कोशिस करिया हूँ अब याद हो ही मुख्य मुख्य मंत्री आपके टीए सिंदेव जी है मंच मखड़े बोले इसे मैं बाकी मन भले कर दूँ इशारा करें देकर बर मैं कोई काम नहीं कर रहा हूं मतलब आप पार्टी के आदमी के लिए काम नहीं कर खुले आम कहा थो तो यह जगड़ा तो जयोग धंदा लगते ना तो रोजगार मिलते जहाथ में भी थोड़ा विकास होते खाली जंगल में बिठार के आदिवासी बना के ते ओकर भला नहीं कर पास वोला कुछ दे ओकर रोजी रोटी बढ़िया चले ओकर आर्थी किस्तिती थोड़ा सुद रहे ओकर जीवन इस् लगा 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 के जो थोर बहुत होत काम उगूर रोकत के तो यह जो चले है ओती बर जंतल समझ में आगे कि भाईया जो दूपई साथ मिला से कहूं रोजगार धंदा पानी चला थे यहूलेमन बंद कर आवा थे तो हूँ नाराजगी रही से जला हमन महसूस करे रहें सब्सक्राइब के बातला बतात हमें मला कोई परिवार के जो हस्बेंट रिथे आदमी रिथे ना पेकर एक आत्मसमान रिथे घर में आप मनला याद होई वह विर्यस्पति सिंग कांग्रेस के विधायाख़ एक बैंक कर्मचारी के पाउपर जाके मुक्का मारी सोला और दूसर दिन सीएम साहब का बोल थे कि यह वो गलती हो गया आपस में वो लोग निपट लिया है काम खतम हो गया अब वो आदमी घर जाही तब ओकर धरम पतनी कैसे बोली ते मार खा क्या हस वोकर बेटा कैसे बोली अरे आक मैं आसु आ जा जा थे और एकर मन के वो पुरियस का हम बैं दूसर जवाल पूछा दो वो अमरजीत भगत मंत्री तेकर पीये हाद 40 एकर जमीन लापन नाम करके फिर बाद में सबोजनला बाठ दिश कोहन से जमीन जी तुमन सरगूजा के 40 एकर जमीन तुमर मंत्री अमरजीत भगत तेना हतिया के अपना आदमी मनला बाठी से यह कारण रीज सर्गुजा में हारे के एक जो एक हजार करोड के तेंदू पत्ता क्यों उठाओ के कौन उठायरीज मैं बता हूँ यह स्मगलर मन सक्री रीज एकर सरकार में ना स्मगलर मन चोरहा लुटेरा मनला यह मन प्रस्रेदी से जाओ आदिवासी मनला लूटो तेंदू पत्ता लूट के लाओ एक हजार करोड रुपिया च्छतिस गड़ के आदिवासी मन के मन लेगे हैं यह कारण रीज कावा आत्मसंमान नीरिज मुक्का मार दिस तोर विधायक मुक्यमंत्री के बाद कट्रीनिस बाद है यह आपस में बैट के सलव ली काई जवाब लेले सुरें बिया बताओ बस्तर बस्तर उपर अंतीम दोर्मा बस्तर उपर फोकस कर वो बस्तर मका लगी साब मनना नी बस्तर में भी लगभग वही बात रीशे जैसे की व्रियास्प के जनादेश के हम सम्मान करतन चीके जनादेश लस्विकार करतन बस्तर में निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी पांस साल में बहुत काम करें चीक आज हमर पराजय होगे यह अलग बाते मगर जिस तरह से साथ जिन्स से बढ़ा के पैसर जिन्स के खरीदी हो है कि इसकुलमन बंद इसकुलमन खुले है जिस तरह से वहां के महह जोने इंग्लेंड में एक्सपोर्ट होतरी से जिस धंग से वहां नक्सलवाद में काफी हद तक लगाम लगे रिए यह सारा काम होए के बाद हो सकते कई बार जन प्रतनीधी सिब्यक्ति की नराजगी हो जथे जन प्रतनीधी के बेवहार से नराजगी हो जथे तो ऐसे कुल मिला के अगर देखे जाए तो आज हम चुनाओ जरूर हारे हन चु सब्सक्राइब हो सकते जन प्रतनीधी से नराजगी हो ही तो यह नराजगी हमन बस्तर में यह देखें कि बीजेपी के आदमी जाए तो उकर हत्या हो जाए कांग्रस से सब खूच दिने लेकिन हार गयो अभी चुनाओ में ऐसे काबर एक बड़े मुद्दरी मैं बोलू सब मिजेशा पुच्छ थान ने जीटिन बश्तर में वनीजेट इसे रहत हों कि थेखें के नहीं होना चीए मगर सवाल यह है जब 2013 में हमर पूरा एक पीड़ी के हत्या हो गरी से तब कांगरेस कापने जीती इस बस्तर में। तोड़ा सब्सक्राइब करता है कि वह अधिक ने अधिया करें तो दूसा बाद बता हो तरह दूसा बात बता है अधिया हो यह जनताला सुने बड़ जरूरी है यह जीरम कांड के बात करते और जब भुपेज बगेल रही सा विपक्ष में तो बोलत रिजीरम के सबूत मोर जेब में है तो पाँ साल काबर रखे रेस का का जमा करना रही स्था ठीके अब आपन के पाँ साल शुरू होते हैं आपन के पाँ साल शुरू होते हैं आपन के कारे काल मा आपन सब बो टीज चीज करा हूँ और नकसल समस्याला अंत करके दिखा हूँ ठीके 2018 मा कॉंग्रेस ये बात कही से कि गड़बो नवा 36 गर लेकिन शायद कहूं न कहूं वो 36 गर गड़े मा ओमन नाकाम रही से जो 36 ग से वो सामने आगे रचना और जो उन तरीका के 2018 मा परिवर्तन एक तरीके से देखे वर मिली से और यही चेतर रही से सर्गूजा और बस्तर जीहाने सरकार बन थे यहू अब एक बार फिर साबीत हो चुके बाद इधर दूहजर तईस मैं बाद साबीत हो चुके है बिल्कु अबर पैनल अभी बहुत बहुत धन्यवाद आपन चर्चा मा जुयाए कर दें जुहार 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 सब्सक्राइब कर देए और शिवा शिवा? हम आर फिश शुणा है तुम तुनों ने घर बुनाया है हाँ पिंक मानब गर के नेव में क्या लगता है हमारा प्यार प्यार महीं कमजोग तीम्टी का बार होगा राकेट सिम्ण आर फिश जी लिगिड हम्ने तो एंक्म सॉणलीby तीम्टीबार लगाया है अधर रूंटा स्ठील तीम्टीबार जंग से नमाने हाथ रूंटा स्ठील तीम्टीबार है बिल्कुल राहिनी प्लास्टिक गायब करो घृःषर गो गो-गो-गो-गो- skills आण दो प्रेप्लास्टिक से प्रोटेक्शन नहीं, लामिनेशन वाला अल्टिमा प्रोटेक्ट एक्स्टिरियर पेंट, बारिश दू पर दूल को आन दो, तुम जार दो ए बिटा, ये लो तुमारे लिए खिलोना लाया हूँ अरे बापू, अब हम इस किलोने से नहीं केलते हैं प्रिकाश, बच्चे बदल गए, पर तुम नहीं बदले अभी नहीं पुराने उपकरनों से खेती करें जबकि बाजार में जमन तकनीक वाले स्टील उपकरन आ चुके हैं सोचते रहोगे और बदलोगे नहीं तो दुनिया आगे निकल जाएगी और तुम पीछे रह जाओगे सोनु भाई, पीछे तो अब मैं रहूँगा ति स्टिल उपकरन, लाए परिवर्तन अगर छोले बने तो गोल्डी छोले मसाले जहां जाएं, रिष्टे बनाएं राईपूल शहर के विकाश पुरुष श्री प्रमोद दुबे जी को जन्मदीन की हारदिक बधाई यहन शुभकाम नाए विनीट अविने दुबे महामंतरी राइपुर शायर जीला कॉंग डिस कमीटी अंग्रेजी बोलचाल सीखने का एक नूठा सोर्स रापिडेक्स इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स सेल्जमेन हो या व्यापारी, मैनजर या करमचारी वोकिंग गर्ल हो या ग्रेहनी सभी की तरकी का एकी सोर्स रापिडेक्स इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स अगर छोले बने तो गोल्डी छोले मसाले जहां जाये रिष्टे बनाए हमें आरोग्य वर्दक और श्वादेश्ट आहार शनमुखा एग्रिटेक से ही मिलता है शनमुखा एगरी टेक करता है अध्भूत हर फसल हो जाए महा अध्भूत कर खारोगा राकेट सीम्ग हरुः लेकित हम ले तो एक्डम सॉलें टीम्टी बार लगाया रूंटास्टियौ टीम्टी बार, जंग जण जे नमाने हाँ, रूंटास्टील टीम्टेम्टी मार रेक भी बेया है पिलकुल, रहाइड है तुम भी कुछ आईडिया दो तब जाके एक घर तयार होता है, वैसे ही अभी से पैसे जोड़कर हम भी अपना रिटाइम्मेंट सुखी बना पकते हैं बात में तो दम है NPS कम लागत वाली स्लेक सिवल लॉंग टम योज रहा है जिससे आपकी बचत ग्रो होकर पेंशन का लाब देती है अच्छा, फिर तो मैं अभी अपना NPS अकाउंट ओपन करता हूँ जो कल किस दोस्त हैं? वो आज से ही थोड़ा थोड़ा जोड़ते हैं प्लास्टिक से प्रोटेक्शन नहीं लमिनेशन वारा अल्टिमा प्रोटेक एक्स्टीरियर पेंट बारिश दूपर दूल को आण दो तुम जाड़ दो एक संकल करोडों के भरोसे का एक संकल निरंतर सपलता का एक संकल नित नई काम्यावियों का और एक संकल मजबोती का और रिष्टा सदियों का नाकोडा TMT अधार यां जादि तो मेरी है मैं क्या पहनूँगा अरे दुले सहाब दुला तो मैं हूं पर क्या? अरे बुद्दू, दूले सहाब है न? दूले सहाब, जहाँ है शादी और त्योहारों के लिए बेहतरीन क्वालिटी के आउटविट, दूले सहाब आपके नर्जदे की शहरों में. भी आपके अपके आपके जापके जापके नियुद्धा के लिए विए लिए भी के लिए भाव भी की शहरों. सब्सक्राइब के साथ को ना छू सके कभी ये जीवनिय शक्ति है इसमें ना अती शोक्ति है अरुवेद का ये सार है आरोग्य का प्रकाश है ये दिव्य है अमूल है पतंजली चवन्थाश है मास्टर मैक्जिमा है ना ये डाग धबों को धो डालता है और बीवारों को चकाचक बनाता है मास्टर मैक्जिमा के फाइदे तीन करे डाग धब्बे और फंगस क्लीन सपने आपके रंग हमारे ग्लोबल कलर्स एंड केमिकल प्लास्टिक से प्रोटेक्शन नहीं लमिनेशन वाला अल्टिमा प्रोटेक एक्स्टीरियर पेंट बारिश धूपर धूल को आण दो तुम जाण दो राइपुल शहर के विकाश पुरुष श्री प्रमोद दुबे जी को जन्म दिन की हार्दिक बधाई यहों शुप कामना है विनित अविने दुबे महामंतरी राइपुल शहर जीला कॉंग्रिस कमीटी एक संकल करोडों के भरोसे का एक संकल निरंतर सपलता का एक संकल नित नई काम्यावियों का और एक संकल मजबूती का और रिष्टा सदियों का नाकोडा टीम्टी ज्विलर्स अनूप्चिन भनसाली ज्विलर्स अनूप्चिन भनसाली सदर बाजार राइपुर C.R.I. Pump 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 नाउड जोल्ड इन मोर दन हंड्रद कंट्री C.R.I. Pump पंपिंग ट्रस्ट वर्ल्डवाइड तो ब्रेक के बाद एक बाद एक बार पिर से आप सभी का सभागात है हमारी खास पेशकर लगातार जारी है क्योंकि लगातार हमने आप से ये वादा किया था सरकार का बॉल्टिन जीनहमने लौंच किया था उस दिन से कि जब तक सरकार नई नई बन जाती तब तक एक-एक पल-पल का अफडेट चुनाव से जुड़ा हुआ आपके सामने रखेंगे और आज जब नतीजे सामने आए तो एक-एक सीट का पूरा विशलेशन सबसे सटीक और सबसे तेज नतीजा लगातार हम आपके सामने रखते रहें और एक बार फिर से अमारे साथ में IBC 24 के एडिटरिंग चीफ रविका नहीं हुआ और जहां कुछ सोचा गया शैद वर्सा हो गया तो काफी मज़ेदार रहे अब मुझे लगता है कि आप पूरे राज्यों के नतीजे बदाने आने हमाई जन्ता को कि चार राज्यों की बात हम दिन भर कर रहे हैं 36 गर मध्यप्रदेश राजस्थान और तेलंग ती राजस्थान और 36 गर ये दो राज्ये बीजेपी कॉंग्रेस से चीनने जा रही है कॉंग्रेस को सिर्फ संतोष करना होगा तेलंगाना सीट से चुकी वहां पर बीरेस की हार हुए और कॉंग्रेस ने जीत दच किये तो आज अगले आधे घंटे आपको लगातार इन च जबा सीटों वाला ये बड़ा राज्ये कॉंग्रेस की तरफ से तमाम दावे यहां पर हो रहे थे कि कॉंग्रेस यहां पर चुनाव जीतेगी सत्ता विरोधी लहर के दम पर लेकिन जब नतीजे सामने आए तो सारे समिकरन पीछे छूट गए जैसा रवी जी ने भी कहा कि चौकाने वाले परिणाम यहां से आए और 163 सीटों पर इस वक्त भारती जनता पार्टी के उमिद्वार आगे भी चल रहे हैं और कई परिणाम भी इसमें आ चुके हैं कॉंग्रेस पार्टी साठ पैसट के आसपास इस पन जारी 164 पर बीजेपी और 65 सीट पर कॉंग्रेस और एक सीट पर अन्य उमिद्वार ने यहां पर जीत दर्च की है तो रभी जी मैं आप से जाना चाहूंगा चुकि आपने कहा भी कि कई नतीजे दिल तोड़ने वाले आये चौंकाने वाले आये उसमें से एक राज्य कम से कम यह भी है क्योंकि जो फिगर आये हैं यह पर कमनलाथ लड़ रहे थे वह अपने कंधे पर लड़ रहे थे एक अकेले निता के रूप में लड़ रहे थे कॉंग्रेस की तरफ से और यह वाना जा रहा था कि जो चुनावों से पहले लगबग 3-4 महिने पहले कि वहाँ पर कॉंग्रेस को फाइदा हो सकता है लेकिन ज अंभाग वार ग्राफिक्स भी हमारे बीच में आ गए है ग्वालियर चंबल की 34 सीट पिछली बार कॉंग्रेस पार्टी ने यहाँ पर बहुत बहुतर प्रदेशन किया था इसलिए क्योंकि सिंधिया कॉंग्रेस के साथ थे इस बार सिंधिया चुकि भारतिजन्दा पार् जीतने में कामयाब हुई है तो चौंग्रेस को अच्छा कासा नुक्सान यहाँ पर हुआ है और वीडि शर्मा इस वक्त में जुड़ गहे है भातियन्दा पार्टी के प्रदेश अथियक्ष है उनसे बात कर सकते हैं अब यह जी अगर आप मेरे को सुन पा रहे हो तो जी सुन रहे हैं जी सुन पा रहा हूं सुन पा रहा हूं अगर आप तक आवाज आ रही है तो हम जी आपका बहुत स्वागत है आई बीसी में और सबसे पहले आपको सारी शुब कामना है मुझे याद है जब मैं जी आपको सबसे पहले IBC 24 की तरफ से सबसे धेर सारी शुकामना है जब मेरी आपसे बात हुई थी चुनाव के दौरान मैंने जब आपसे बात की थी तब आपने कहा था यही रवी हम पक्का जीतेंगे यह बात चाहें कोई कुछ कहता रहा है और हम अच्छे सीटों से जीत के आएंगे हाला कि तब आपने सीटों का अनुमान मुझे नहीं दिया था लेकिन मेरा सवाल यह कि आपको भी तब यह अनुमान था कि आप इतनी सीटों से जीतेंगे जितनी आज स्कोर कार्ट पर दिख रही है रभी जी मैंने आपको कहा था कि हम इस वार मध्य प्रदेश के इतियास की सरवादिक सीटें जीतेंगे यह मैंने उस समय आपको कहा था और आज आप देख रहे होंगे कि अभी मैं सामने देख रहा हूं कि 165 सरशट पर भारती जंता पार्टी पहुँच रही है और मध्य प्रदेश में 173 सीटें सरवादिक जीते हैं तो कोई भरोसा नहीं है कि प्रणा माते आते तक वहां तक पहुँच जाए तो इसलिए भारती जंता पार्टी को अपने काम पर अपने कारकरताओं की मेहनत पर और प्रधान मंतरी नरेंद मोदी जी का जो नेतर तो था इस चुनाओ में कि मध्यप्रदेश के मन में मोदी और मोदी जी के मन में मध्यप्रदेश का जो अभियान था जनता ने परधान मंतरी नरेंद मोदी जी को आज आसिरबाद दिया है इसलिए मैं ऐसा मानता हूँ कि प्रधान मंतरी मोदीजी के प्रजनता का विश्वास, गरीब कल्यान की योजना जो प्रधान मंतरी और मुख्यमंतरी के नेतरतु में जो हर गरीब का जीवन बदलने का काम मध्यपरदेश के अंदर हुआ है तो दूसरा भारती जन्ता पार्टी के संगठन तंत्र जो केंदरी गर्यमंतरी अमिश्वास जी की कुसल रणनीती थी और उस रणनीती पर भारती जन्ता पार्टी के संगठन ने जो प्रतेक बूत पर ताकत के साथ खड़ा था वो हमारी ताकत थी और उस बूत के कारकरता न जो भीनत की इन योजनाओं को जमीन पर उतारा प्रदानमंतरी मोदी जी का जंडा लेकर के वो गया आज उसका परिणाम है कि क्याबा ने प्रत्सत बोर्ट सेर का संकल्प मानि अमिज साजी नहीं दिया था और जो काम दिये थे उस काम को जमीन पर उतारने का काम भाजपा के संगटन ने किया आज उसका परिणाम है कि हम लगबग 50% के लगबग वोट सेयर भारती जनता पार्टी को मिल रहा है गुजरात के बाद दूसरा राजी होगा जो इतना वोट सेयर भारती जनता पार्टी को चुनाव में मिल रहा है यह मानिया अमिज साजी के कोसर रनीती का परिणाम है तो यह जीत कार्करताओं की अध्यक्त मेरत परिणाम है कि यह गुजरात के बाद यह राज है अध्यप्रदेश जहां पर 50% के लगबग वोट आपके पास गया है अब विडिए यह बताईए कि आपको हम देखें उस समय भी जब मेरी बात ही थी तब आपने कह हाता है कि जो महिलाओं के लिए जो हम काम कर रहे है केवल लाडली बहना योजनाई नहीं बाकी भी जो महिलाओं के लिए लगाता है शिवराज सिंग की सरकार ने काम किया है आपकी सरकार ने काम किया है वो गेम चेंजर हो सकता है क्या आज के नतीजे देख कि क्योंकि मैं जब शिवराज सिंग के साथ गया था वहाँ पर तो मैंने देखा था कि उनका महिलाओं के साथ काफी अच्छा कनेक्ट था तो आप यह मानते हैं कि वो जो लाडली बहना योजना थी जो आपने हर महीने उनके खातों में पैसा भेजा पहले हजार भेजा फिर बारा सो पचास भेजा और तीन हजार रुपे का वादा भी किया तो क्या आपको लगता है कि एक यह योजना से आपको महिलाओं के वोट ज़्यादा मिले ये आपके जीतने में बड़ा कारण बना रभी जी एक बात मैं कहना चाता हूँ कि प्रधान मंत्री मोधी जी के नित्रतों में मध्य प्रदेश के अंदर तीन करोड बासट लाख लोग आश्मान भारत योजना में पांच लाख रुपे फ्रीका इलाज कराने का अधिकार महिला पुरुसप को है 64 लाख प्रधान मंत्री आभास जो पहनों के नाम से है बद्परदेश के अंदर प्रधान मंत्री गरीब कर लान अन्योजना में हर गरीब को पांच क्रून आज करूड़ा काल से लेकर एक आगाएंप पांस साल तक प्रधान मंत्री मोधी जी ने दिया है महिला आरक्षण बिल नेत्रत इस्थायत्तों के तोर पर ये एत्यासिक निरणे देश के अंदर किसी ने किया तो भारत के प्रदान मंतरी नेरित मोदी जी ने किया मुसलिम महिलाओं के जीबन को नरक बनाने का काम जो टिपल तला करता था उसे अगर किसी ने उने उनके जीबन में खुसी दी तो प्रदान मंतरी मोदी जी ने दी और हमारे मुक्त्री जीने लालडी लक्शिमी योजना, कन्यादान योजना और अब लालडी बहना योजना हैं तो इस प्रकार से मैं ये कहना चाहता हूं कि गेंद राजी सरकार की योजनाओं का गण मद्ध प्रदेश था और आज उसका परिणाम है कि इस इतगराईयों तक भारती जंता पाड़ी के संगटन का तंत्र प्रतेग भूत पर बूस समिती पन्ना समिती रे काम किया और न करपसनात कमलनात ये जूट बोलेंगे तो हमारे कारिकरता ने वो विकास और गरीब कल्याण के जंडा डंडे में लगा करेकर रखाता है जूट बोलने वालों को मद्ध प्रदेश ने नकार दिया इनको चलने ने दिया कारिकरता सजग प्रहणी के तोर पर खड़ा रहा त तो कारिकरताओं की ताकत जो 41 लाग कारिकरता ये हमारी ताकत है इसके आधार पर आज मद्धि प्रदेश में ये प्रचंड बहुमत आपको दिखाई देता है जी बिल्कुल सही बात है आप एक दम बूत स्तर पर काम कर रहे थे और कारिकरताओं से आपका लगातार समबात था लेकिन जो मुझे समझ में आ रहा है कि आप जो अपनी जीत का श्रे है वो कुछ हट तक दिखवजे सिंग को भी दे रहे हैं लगता है मुझे कि आपके शिवराज सिंग सोहान सिंधिया जी आप खुद लेकिन दिखवजे सिंग भी उसमें एक कारण है आपकी विजह में मैंने रभी जी बहुत पहले का था कि हम सकारात में गराजनी के करते हैं लेकिन मिस्टर बंटाढार दिखवजे सिंग ने मध्यप्रदेश को पहले दुराबस्ता के दोर में ले कए गए और बंटाढार मध्यप्रदेश बना दिया था कमलनात नहर गरीब का हकुरादिकार चीना था ब्रस्टाचार का अड़्डा बना दिया था और अब दिखवजे सिंग ने कॉंगरिस का ही बंटाढार कर दिया इसलिए मैं समानता हम तो सकारात में गराजनी ती करते हैं अपने काम के बल पर जाते हैं संगठन की ताकत के ब बीडी आसल करें ये और हर भूत पर भोती होंगे लेकिन लास के दो सवाल मेरे आपसे कि कई आपकी जीत काफी बंपर हुई है लेकिन कई मंत्री हार गए हैं तो ये जो मंत्री हारे इसका क्या कारण रहा देखिये मंत्री अभी हम देख रहे हैं कुछ स्थानों पर मंत्री भारती जन्ता पार्टी के भी चुना भारे हैं अब ये कई चीजे कई एंगल्स काम करते हैं राजनीती में क्या कारण रहे हैं कि मंत्री ऐसे जो हारे हैं उनके पीछे हार के क्या कारण है भारती जन्ता पार्टी इनकी भी गंबिर्ता के साथ समिख्षा करेंगी चलिए अब तो आप चुनाफ जीद गए हैं अब तो बता दिए कौन मुख्यमंत्री बनेगा शिवराज जी रहेंगे कि कुछ अब अदलाव हो सकता है इसमें रवी जी भारती जनता पार्टी में ये जो चुनाफ सामुही के नितरत पर कलेक्टिव लीडर से पर लड़ा और मैं आपको बताता हूं कि टीम स्प्रेट के साथ भारती जनता पार्टी का पूरा नितरत मानी प्रधान मंतरी मोधी जी के नितरतों में मानी अमिसा जी की कोसल रनीती और हमारे राष्टिय अध्यक जेपी नड्या जी के आशिरबाद से हम पूरे मध्य प्रदेश में टीम स्पिट से चुनाव लड़ रहे थे और आज उसका परिणाम है कि आज में प्रचंड बहुमत से जनता ने आशिरबाद दिया है कौन मुक्य मंतरी होगा किसको क्या काम मिलेगा ये हमना अधिकारी है इसके ने इसके लिए मैं इसका कोई जवाब दे सकता हूँ ये तो मानी प्रधान मंतरी मोदी जी मानी अमिसा जी और मानी नड्या जी और हमारा नित्रत्य करता है किस कारिकरता को क्या काम देना है हमारा काम था 51% बोड़ सेर पर काम करना और आज मुझे गरवे भारती जनता पाड़ी के कारिकरता हूँ पर ये 50% बोर्शेर को हम प्राप्ट करने में सफलता जो रखर सबूरा है लेकिन सामोईक नेतर को मुख्यमंत्री नहीं बन सकता कोई अच्छे से तीन नाम तो बताई है जिसमें से हो सकते है या मैं बोलता हूँ नाम आप उसमें से हाँ या ना करिये रभी जी ये मेरा काम नहीं है ये काम मानी प्रधान मंत्री जी मानी अनिस साजी और मानी नड्डा जी से लेकर के केंद्री नेतर तो का ही काम है ये हमारा काम नहीं है हमारा काम था जो हम कर रहे हैं और आगामी जो काम हो बता देता हूँ में कि लोग से हर बूत पर मोधी के अव्यान की सुरुवात हमने कर दी है इस वार विजय का चार तोजार तोजार तोजीश में हर बूत पर हम बनाई हमाई है जिम्मेदार ही है उस काम में हम लग गए चले आपको हमाई तरब से आई बीसी टुटिफोर की तरब से बहुत बहुत शुप कामना एक शांदार जीत आपने अध्यक्ष रहते हुए मध्यप्रदेश में बीजेपी को दिलाई है और अब भी बहुत धन्यवाद रभी जी बहुत धन्यवाद जी जी धन्यवाद आपक तो कुल्बिलाकर रवी जी जिस तरह सोने ने कहा कि एक टारगेट सेट किया था भारती जन्ता पार्टी ने 51 फीसी दी वोट शेयर का और जब ये बात आती थी तो हम लोग भी जब खबरे चलाते थे तो एक सवाल हमारे मन में भी आता था कि 51 फीसी दी वोट शेयर को के ट पार या 170 के पार यह बात नहीं की हमने कई नेताय से पूछा मैंने सिंद्या सी जी पूछा मैंने शिवराज जी से पूछा वीडी जी से पूछा कि भई कितनी सीटे आप जीत के लाओगे कह रहे है इस बात यह बात है हम पक्ता जीतेंगे और हर बूत पर हमारे को वोट मि होता है लेकिन अगर आप 50% से ज़्यादा वोटों से जीत के आ रहे हैं मतलब जनता ने आपको एकदम definite mandate दिया है मतलब उन्होंने आपके favor में vote किया है यहासा नहीं है कि किसी के against vote किया है सत्ताधारी party थी और उनको उनकी योजनाए पसंद आई उनके लिए vote देने के लिए 50% से ज़्यादा अगर उनको vote मिला है तो जनता ने उनको vote दिया है यह हम बिल्कुल कह सकते हैं बिल्कुल चौकाया है भारती जनता party ने एक तो जब चुनाओं की तारीखों का एलान नहीं हुआ था उससे पहले ही प्रतियाशियों का एलान कर दिया और जब दूसरी सूची आई तो एक से कद्दावर चहरों को मैदान में उतार दिया कई सांसद और मंत्रियों को मैदान में उतारा तुकुल मिलाकर हर अन्नीती के साथ में भारती जनता पार्टी एक एक तरीके से आगे बढ़ रहे थी 51 फिसिदी वोट शेर के साथ चले चतीजगर पे भी बात कर लेते हैं इसमें सामने आ चुके हैं और कॉंग्रेस पार्टी जो सत्ता में थी प्रचंड वहुमत के साथ 2018 में 34 सीटों पर सिमट्टी रहे गई है सिर्फ एक सीट जो है वो अन्ने के खाते में गोंडवाना गंतरंत्र पार्टी के पास में पाली थानागार की सीट जाती नजर आ रह पाया क्योंकि सरगुचा में पिश्ली बार 14 में से 14 कांगरेस के पास थी और इस बार फिगर देखे चोदा में 14 पीजेपी के पास में कद्दावर मंत्री डिप्टी सीम यहीं से आते हैं मंत्री अमरजीत भगत यहीं से आते हैं प्रेम साय सींग टेकाम खेल साय सिंग तव बड़े चेहरा लगी प्रेम साइजिंग डिकाम को टिकेट यहां से नहीं दिया था यह सरगुजा की स्थिति आपके सामने हम रख रहे हैं उसके अलावा बाकी और संभागों की भी बात करें बिलासपुर संभाग रेलवे के लिए इसकी पहचान है बिलासपुर संभाग की 24 सीटे और 24 सीटों के जो स्थितियां आए वो आपके सामने रख रहे हैं 24 में 13 सीटों पर कौंग्रेस पार्टी के उमिद्वार यहां पर जीतेने जराई थोड़ी सी स्थिति कौंग्रेस की यहां पर बैतर है और अन्यगे खाते में यहां पर一7 गयी है गोडवाना गंतंद्र पार्टी के जो संस्था पर एक हिराक्सिक मंद्रा मरकाम उनके बेटे ने यहां पर चुनाव में जीत दर्च किये अगले संभाग के तरफ आगे बढ़ें तो कुल में राकर संभाग वार स्थितिया भी आपके साम रख रहे हैं यह देखिए आगया र पर चीए कई जगे पर अभी बी काउंटिंग आपर चल रही है तो सराइपूर्ट संभाग के स्थिति साफ यहां पर भारती जनता पार्टी और कॉंग्रेस के बीच में सीधा मुकाबला था और इसमें से बीस-बारा सीटों पर भारती जनता पार्टी जीत रहे है आठ सब्सक्राइब कंडर्रेइब क्लिए का गड़ा जाता है पिशली चुनाओं कि बाद करें 18 सीट यहाँ पर कॉंग्रेस पार्टी जीटी थी महद 2 सीट के पास गई थी इस बार देखें 10 सीट बीजे पी जीतने में कामियाब हुए यानि कि पिश्ली बार के मुकाबले 8 सीटों का फायदा यहां पर 비जेपी को बिजेपी को और सीधी 8 सीटों का नुकसान कोंग्रेस पार्टी को यहां से खतने ज़रा रहा है तो 10 बीजेपी 10 गॉरेस बस्तर की बात करते हैं बस्तर संबाग पर सब की निगा चुकि बस्तर के लिए कहते हैें कि पर चीजे संभाग वार जो स्थीतियां बन रही है इसकी वज़े से यह ओवरॉल फीगर जो आप देख रहे हैं पच्छपन सीटों का बनता नजारा रहा है यानिकि भारती जन्ता पार्टी परिवर्तन के साथ में एक बार फिर से सत्ता पर काबिज होने जा रही है जो पोल आये सारे गलत हुए किसी का भी सही नहीं था सबने कॉंग्रेस को यहाँ पर जीता दिखाया था लेकिन जो नतीज़े आए वो जंता ने यहाँ पर चौकाया है सारे को कि बीजेपी को दिया है और हम ये देख रहे हैं कि एक इस तरह की जीत दी है कॉंग्रेस ने अपने सारे मंत्री मंडल को मैदान में उता रहा था कि हम इस विश्वास के साथ जा रहे हैं कि हमारी सरकार पर विश्वास करिए हमारे मंत्रियों पे लोगों का विश्वास है लेकिन जो नतीज़ा है उससे लगता नहीं सारे मंत्री आठ नो मंत्री करीब हार गए है जो उपमुखे मंत्री है वो हारते हारते बलकि हार गए है अब उन्होंने री पोलिंग के लिए ही किया हुआ है तो यह बताता है कि जनता के मन में गुसा था लेकिन जनता शांत थी वह बोल नहीं रही थी लेकिन जब उसने वोट दिया जाके बटन दवाया तो उसने अपने मन की बात वहाँ पर जाकर कह दी बात बात वहाँ पर एक भारती जंता पार्टी फिर से सथा में यहाँ पर लौटने जा रही है चलिए इन सब के बीच में इन सब के बीच में उनसे बात क्रेंगे ब्रेक के बाद भी हमारी खास पेशक्रश लगातार जा रही है रादस्थान और टेलंगाना की बात भी आगे करेंगे ब्रेक के बाद लोटेंगे तो कुमारी शहल्या को हम दिखाएंगे वो हमारी सा जुनेंगे उनसे बात करेंगे C.R.A. Pump C.R.A. Pump CRI Pumper! CRI Pumper! Now sold in more than hundred countries CRI Pumps Pumping Crust worldwide ये सब क्या है? शुनाया और शिवा शिवा और फिश? शुनाये तुम तुनोंने तुम तुनाया है पिंक बाड़ क्या लगता है? हमारा प्यार प्यार नहीं कम्जोर TNT का बाहर होगा रॉकेट सिंग अरुफ। ये लेकिन हमने तो एंकप सॉलेट TNT बार लगा रहे है रुंटास्टील TNT बार जंक से नमाने हा रुंटास्टील TNT बार है पिल्कुल रेड़ी प्लास्टिक गाइप करो प्लास्टिक गाइप करो बारिश धूपर धूल को आण दो तुम जाण दो राइपूर शहर के विकाश पुरुष श्री प्रमोद दुबे जी को जन्म दिन की हार्दिक बधाई यहों शुब काम नाए विनीत अविने दुबे महामंत्री राइपूर शहर जीला कॉंग्रिस कमीटी अगर छोले बने तो गोल्डी छोले मसाले जहां जाये रिष्टे बनाए जहां जाये रिष्टे बनाए गोल्डी मसाले हेल्थ किप्स के प्रेयजक है डौक्टर और्थो आयल डॉक्टर आर्थो आईरवेदिक ओयल एम कैपसूल जोडों के दर्द की बेजोड़ दवा हमें आरोग्यवर्दक और श्वादेष्ट आहार शनमुखा एग्रिटेक से ही मिलता है शनमुखा एग्रिटेक करता है अध्भुथ हर फसल हो जाए महाध्भुथ क्लास्मिक गार करो गो-गोगोगोगोगोग क्याद डिन डो अटो अब रहा है यह सब क्यान है शोनाया और शिवा और फि- सुना है तुम दोनोने गर बुना या है हाँ, पिंक वानव घर की नीव में क्या लगता है? हमारा प्यार प्यार नहीं, कम जोग TNT का बार होगा राकेट से नहीं नहीं, लेकर हमने तो एकदम सॉलेट TNT बार लगाया है अध़ रूंटा स्टील TNT बार जंक से नमाने हाँ, प्रूंटा स्टील TNT बार है बिल्कुल राइड़े ज्विलर्स अनुच्छन भनसाली गोल्ड अपडेट इस ब्रॉट ज्विलर्स अनुच्छन भनसाली सदर बाजार ड्राइपुर एक संकल करोडों के भरोसे का एक संकल निरंतर सपलता का एक संकल नित नई काम्यावियों का और एक संकल मजबूती का और रिष्टा सदियों का नाकोडा TNT अरे यार, रिशी की शादी है मैं क्या पहनू? हाँ, मैं भी क्या पहनू? अरे, शादी तो मेरी है, ने क्या पहनुँगा? अरे, दुले सहाब दुला तो मैं हूँ, पर क्या अरे, बुद्धु दुले सहाब है न दुले सहाब, जहाँ है शादी और त्यवारों के विए बैध्रि也可以 के आउट constituents दुले सहाब, आपके नसदे की शेहरों C.R.I. Pump C.R.I. Pump C.R.I. Pump C.R.I. Pump C.R.I. Pump C.R.I. Pump Now sold in more than 100 countries C.R.I. Pumps Pumping Crust Worldwide C.R.I. Pump B.J.P. की कारेकरता समर्था की नेता यहाँ पर पहुचे और प्रधान मंत्री नरिल मोदी भी यहाँ पर पहुच रहे हैं तस्विरे हम आप तक पहुचा रहे हैं तो पार्टी वुक्याला में कारेकरताओं की भीड लगी हुई है ग्री मंत्री अमिर्शा और पाट यहाँ पर महुचूद है अबिवादम स्विकार कर रहे हैं और यह तस्वीरे जो आप देख रहे हैं यह 6A दीन द्यान उपाध्यायमार की है यानि भारतीय जन्ता पार्टी के रास्टी है दफ्तर की तस्वीरे आप देख रहे हैं और भारी संख्या में लोग पहुचे हुए जो भारतीय जन्ता पार्टी के कारे करता है अमित शाह जो देख के ग्रिह मंत्री है वो अल्रेडी पहुच चुके हैं और यह तस्वीरे हम आपको सबसे पहले दिखा रहे हैं और देख के प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी भी इस वक्त पहुच चुके हैं भारतीय जन्ता पार्टी के राश्ट्रिय दफ्तर की तस्वीरे हैं और प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी विक्त्री साइन दिखा रहे हैं लोगों को चुकि मत्य प्रदेश में एक बड़ी जीत भारतीय जन्ता पार्टी ने दर्च की है 161 का आकड़ा पहुच चुका है भारतीय जन्ता पार्टी का और कॉंग्रेस के खाते में सिर्फ 68 सीटे आई हैं और ये अभी जो आज तस्वीरे देख रहे हैं चुकि हम इस सेग्मेंट में बात किये करने जा रहे हैं जीत और हार के फैक्टर क्या रहे हैं तो भारती जन्ता पार्टी का क्या कुशल नेत्र तुभी इसमें काम आया है इस पर भी हम चर्चा करेंगे फिलाल ये तस्वीरे हैं दिल्ली से लाइब तस्वीरे देख रहे हैं ये 6A दीन द्याल उपाध्याय मार्ग यानि भारती जनता पार्टी का जो रास्ट्री ये दफ्तर है वहीं की तस्वीर हो अब वहीं की आवाद भी आपको सुनाएंगे गारंटी है अब कारेकरता कह रहे हैं गारंटी है भाई गारंटी है तो यह आप समझ सकते हैं कि जो लोकसवा चुनाव आने वाले हैं उस पे किस पिछ पर बीजेपी चुनाव रणने वाली है यह मोदी की गारंटी यह की जो नया शुरू हुआ है इन चुनावों से यह आप देखिए कि जितने भी चुनाव लगातार होते हैं एक तो यह रिचुल है हमेशा का जब बीजेपी जीतती है राज्यों में तो उनके पार्टी आफिस में इस तरीके से भीड लगती है पहुंचते हैं मोदी पहुंचते हैं अमिश्या होते हैं और उनके अध्यक्ष होंगे जेपी नड़ा साथ में अब यह उनका एक भाशड होगा जनता के नाम संदेश तब ही तो सब मोदी को चुंते हैं इसका ढरा मतलब इए क्या है कि ये बता रहा है कि देखिए 10 साल हो चुके हैं अब जो परीक्षा यह सेमी फाइनल चुनाव था अब जो फाइनल इलेक्षन है वो लोकसवा का होने वाला है जिसमें मोदी की सिधे परीक्षा है तो उनका जो काम 10 साल का रहा उस पर जनता वोट देगी इसलिए वो यह कहना चाहरे हैं कि हम केवल सपने नहीं दिखाते बलकि जो सपने दिखात है कि हम उन सपनों को पूरा करते हैं बिल्कुल आभार व्यक किया है यहां पर भारती जनता पार्टी के रास्टी अध्यक्ष निदेश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का और जैसा कि हमारे एडिटर इंचीब भी इस बात का जिक्र कर रहे थे कि सपने नहीं हकीकत है उसके बारे में भी बताया गया तो शायद अब लगता है कि रभी जी जगत प्रकास नड़्डा संबोधित करेंगे हां अभी मंच पर आप देखने चार लोग हैं इस बार यह चार देखने राजना जी अभी तक हैं लोग सभा के बार देखने वाला होगा कि कहीं मार्ग श्री नरेंद्र मोधी जी आज इस कारकम में उपस्सित भारत के रक्षा मंत्री श्री राजनाच सिंग जी ग्री मंत्री जी श्री हमिद भाईशा जी और यहां इतनी बड़ी संक्या में इकत्रा आये भारतिय जनता पार्टी के बहुत ही जुजारू कारकरता बंदू और मीडिया के मेरे साथ ही प्रिंट मीडिया और इलक्ट्रोनिक मीडिया के मेरे साथ ही आज ये हमारा सोभाग्य है कि जब चार विधान सबाओं के नतीजे आए है तो भारतिया जंता पार्टी ने आजरनीय मोदी जी के नित्त में एक बहुत बड़ी जीत हासिल की है बहुत बड़ी जीत हासिल की है ऐसे खुशकवार समय में मैं अपनी और से और आप सब लोगों की और से और लाकों करोडों कारे करता जो डिजिटल के माद्यम से और टेलिवीजन के माद्यम से जुड़े हैं उन सब की और से आदन ये प्रधान मंत्री जी का इस कारकम में आने पर हार्दिक अभिननन करता हूँ और स्वागत करता हूँ जब हम प्रधान मंत्री जी का अभिननन करते हैं तो दिल से उनको हम धन्यवाद भी देते हैं और हम धन्यवाद इसलिए देते हैं कि बार्तिय जन्ता पार्टी जब भी कोई चुड़ाव लड़ती है चाहे वो प्रधान मंत्री जी ने हमेशा सबसे आगे बढ़ करके ने तुट को समाला है और हमेशा उस चैलेंज को पूरा किया है और उन्होंने अथक प्रियास अथक मेहनत और संगटन और चुड़ाओ के राजनीती और रननीती की चोटी चोटी बारिकियों से लेकर उस से निकलने वाले नतीजे तक का खुद ध्यान रखते हुए चुड़ाओ को इस मुकाम तक पहुँचाया है और एक नहीं अनेकों चुड़ाओ को पहुँचाया है ऐसे हमारे ये शस्वी पुदान मंत्री जी है मित्रों ये जो संदेश इस चुड़ाओ के नतीजों ने दिया है वो पर्ष बताता है कि देश ने समझ लिया है कि अगर कोई गाओ को मजबूती दे सकता है तो वो पुड़ान मंत्री नरंद्र मौदी जी दे सकते है चुड़ाओ के नतीजों ने फस्त संदेश ने दिया है कि अगर कोई गाओ गरीद वंचित पीड़ित सोशित आदिवासी भाई अनुसुसी जाती का भाई इनको कोई सम्मान के साथ मुक्यधारा में ला सकता है तो वो और कोई नहीं भारत के यसस्त सुई प्लान मंत्री मौदी जी है और इसलिए और इसलिए चाहे महिलाओं का सशक्ति करन हो चाहे किसान को सम्मान देने की बात हो चाहे युवाओं की आकांचाओं और आशाओं को आगे बढ़ाने का उनके सपनों को साकार करने का का काम हो वो सब को अगर विश्वास है तो आदर्न ये प्रदान मंत्री मौदी जी के उपर है जिनके माध्गन से वो आगे बढ़ बढ़ बित्रों मैं यहां आपको यह भी कहना चाहता हूँ अभी नारे लग रहे थे मौदी जी की गारंटी मौदी जी की गारंटी यह सब यह चुनाओ इस बात को भी इस पर्स इंगित करता है कि देश में अगर किसी की गारंटी है तो एक ही गारंटी है वो मौदी जी की गारंटी है और यह चुनाओ के नतीजे एक और संदेश देते हैं जो स्पस्थ है कि मोदी है तो मोदी जी है तो यह स्पस्थ हम सब को देखने को मिलता है मित्रों यह चुनाओ एक और बात का संदेश देते हैं जातिवाद और तुष्टी करन यह जिस तरीके से इंडी एलाइंस ने जातिवाद फैलाने की कोशिश की जिस तरीके से समाज को खंडित करने की कोशिश की जिस तरीके से देश को बाचने की कोशिश की और तुष्टी करन की वोड बैंक की राजनीती को आगे बढ़ाने का काम किया इन दोनों पर मोदी जी का विकास का पढ़ना भारी बढ़ा है ये भी हमको ध्यान में रखना चाहिए और देश ने देश ने विकास को आगे रखकर के इन चुनाओं के नतीजों पर मोहर लगाई है ये भी हमको ध्यान में रखना चाहिए मैं यहां ये भी कहना चाहता हूँ आज ये इंडी अलाइंस इनको नया नया शोक नया नया जोश नया नया नारा OBC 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 की चिंता नहीं ये नयने हैं लोग ये इंडी अलाइंस के लोग ये कॉंग्रेस के लोग घर्याली आसू बहा कर OBC का नारा लगाते हैं ये भूल जाते हैं कि देश को OBC का प्रण मंत्री मोधी जी है तो प्रण मंत्री मोधी जी OBC का प्रण मंत्री रहे हैं और सब के समाज का सबका विकास करने का प्रण लेकर सबको साथ लेकर सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास इसको आगे सिर्फ आसन सदियं थी नहीं सिर्फ वो एक तरीके से बहुती निम्निस्तर की थी ऐसी टिपणी की कॉंग्रेस के नेताओं ने जिसको साबजनिक मंद से दोहराना भी मुश्किल होता है ऐसी भद्धी टिपणिया प्रधान मंत्री जी पर की क्या उसलमें उनको ध्यान में नह देने का मतलब OBC को गाली देना है पिछड़ी जाती को गाली देना है यह उस में उनके ध्यान में नहीं था च्याग्य、 और एक और नेता पैदा हुए मैं ना मापी मांगू त्यानि रस्ती जल गई बल नहीं गया है बल नहीं करते हैं वो भी हमको ध्यान में रखना जाए हैं मैं प्रदान मंत्री मोदी जी और आप के बीच में क्योंकि हम सब लोग उनको सुनने के लिए हैं मैं बहुत देर नहीं रहना चाहता लेकिन यहां पर इस मंद से भारती है जंता पार्टी के अध्यक्ष के रूप में मैं भार कि जंता को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं उनके आशिरवाद के लिए उनके समर्पर्टी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं यह और कॉंग्रिस की प्रदेश प्रभारी कुमारी सेलजय इस वक्त कुछ कह रही हैं उनसे खास बातचीत की गई है आई बीसी 24 के बनी लेकिन 2023 में कॉंग्रिस की करारी हार हुई है और 54 सीटों पर सिमट गई है आखिर क्या है वज़ा और इसके पीछे जानेंगे हमारे साथ प्रदेश प्रभारी कुमारी सेलजय आप देख सकते हैं चंदर नियादो जी और जांगिर जी मौजुद हैं मैं सबसे पहले र इसी नहीं थी इसके बावजूद जो जीते हैं उनको मैं बधाई देना चाहूंगी बाजपा को भी बधाई देना चाहूंगी और जो हमारे भी जीते हैं उन सबको बधाई देना चाहूंगी समीक्षा तो करनी पड़ेगी कि कई जगे हम बिलकुल साफ हुए और कई जगे जहां जीते हैं तो बहुत बढ़िया धंग से भी जीते हैं तो ये सारा क्या कुछ है वो देखेंगे आगे पार्टे देखो हार जीत होती है और आगे के लिए इससे हम सीख लेकर अपने संक्ठन को पार्टी को और मस्बूत करेंगे आमें जो 22 विधायकों की टिकिट आप लोगों ने काटी वहां परवलगी थोड़ा सा लगता है कि आधे आधे लगबग जीत गए हैं आप लेकिन ऐसा देखने को मिला कि आपके 8 से 9 मंतरी हार रहे हैं इस पर क्या कहेंगे जी बिलकुल ये भी एक जिन्ता का विशे है कि हमारे इतने सीनियर नेता हारे हैं और क्यों हारे काम क्या काम हुए नहीं हुए क्या कारण था क्या वरकर पुश्च थे नाराज थे ये सारी बातें देखनी पड़ेंगी तो और जन्ता के बीच में किस तरह की बात हुई क्योंकि जन्ता के साथ कनेक्ट तो बहुत जरूरी है तो कुछ जो भी बातें अलग अलग जगे पर अलग कारण हो सकते हैं जैसे मैंने कहा कि कहीं पर जहां जीते हैं हम बहुत ही बड़ी अधंग से भी जीते हैं जानकिर चापा सक्ती उधर उस एरिया में आप देखें कसडोल बलोदा बजार सब वहां पर मतलब बहुत अच्छे धंग से हम जीते हैं और कई जगे तो बहुत बुरी तरह से जैसे आप राइपूर में ही ले लीजिए तो बहुत ज्यादा मार्जिन और जब कि ऐसा लगता नहीं था पर अब ये बात कहना भी थोड़ा वैसे लगता है हार हार होती है मैं सुरुवात में ऐसा लगा जब 2018 में चुना हुए तो 36 गड़ियावाद के मुद्दे पर किसान के मुद्दे पर जो बीजेपी कभी नहीं रहती थी वो बीजेपी जो है अपने कारकरमों में 36 गड़ महतारी की फोटो फिर मैनी फेस्टों में धान का दाम जो है ज्यादा देने की बात कही कुल मिला कि आपके पीछ पर आ गए लेकिन आप अपने पीछ को कामयाब नहीं रख पाए किसान भी आप से नाराज हो गए नाराज नहीं हुए हमने जो किया इनके लिए इतने सालों में किया किसान हमारे से खुश था और ऐसी बात नहीं थी वो किसी और पिछ पर आप यह समझ लीजिए कि जिन चीजों को ये रेवडी कहते थे आखिर मैं इनको भी रेवडी बाटनी पड़ी और हमारी पिछ पर ये आये, कई जगे आपने देखा है, गुम्राह करने का अभी भी आप देख रहे हैं, बुल्डोजर लेकर आ रहे हैं, और इस तरह की बातें समाज में ठीक नहीं रहती हैं, लेकिन अभी वो जीते हैं, लोकसभा चुना भी काफी नजदीक है, आप लगातार चुना हुआ र करेंगे, जब अभी देख लिया हमने, और पिछली बार का अनुभव भी हमारा रहा लोकसभा का, तो अब आगे आने वाले इस चुनाओं में हम देखेंगे, लोकसभा के लिए पूरी मेहनत करेंगे. आज की विजय अइतिहासिक है, अभुत्पुर्व है, आज सबका साथ सबका विकास की भावना जीती है, आज विक्सित भारत के आहवान की जीत हुई है, आज आत्म निर्भर भारत के संगल्प की जीत हुई है, आज बंचितों को वरियता के विचार की जीत हुई है, आज भारत के विकास के लिए राज्यों का विकास इस सोच की जीत हुई है, आज इमांदारी, पारदर्चिता और तू साथन की जीत हुई है, सबी मतदाताओं को आज बंचिता हुई है, मुदर्ग पुर्वक्त नमन करता हुई, मजबदेश, राजस्थान और च्छत्तिजगर के लोगों ने भाजपा पर फर्पूर्ष ने दिखाया है, तेलंगना में भी बीजेपी के प्रती समर्थन लगारतार बढ़ रहा है, यह हम सभी का सवभाग्या है, जब अपने परिवार जनों से इतना प्यार मिलता है, विश्वास मिलता है, तो मैं व्यक्तिगर दुप से रनुभाव करता हूँ, कि मेरी जिम्मेदारी और अधीक बढ़ जाती है, आज भी मेरे मन में यही भाव है, मैं अपनी माताओं, बेहनों, बेटियों के सामने, मैं अपनी युवा साथियों के सामने, मैं अपने किसान भाई बेहनों के सामने, मैं अपने गरीब परिवारों के सामने, उन्होंने जो मेरे, जो बड़ चड़कर के समर्थन दिया है इसके लिए मैं उनके सामने नतमस्तक हूँ इस चुनाव में बेश को जातियों में बाटने की बहुत कोशी से हुई लेकिन मैं लगाता कह रहा था कि मेरे लिए देश में चार जातियां ही सबसे बड़ी जातियां है और जब मैं चार जातियों की बात करता हूँ हमारी नारी शक्ति हमारी युवा शक्ति हमारे किसान और हमारे गरीब परिवार इन चार जातियों को ससक्त करने से ही देश ससक्त होने वाला है आज बड़ी संख्या में हमारे ओबिसी साति इसी वर्ग से आते हैं आज बड़ी संख्या में हमारे आदिवासी साति इसी वर्ग में आते हैं और इन चुनाओं में इन चारो जातियों ने भाजपा की योजनाओं और भाजपा के रोड मैप को लेकर बहुत उत्सा दिखाया है आज हर गरीब कह रहा है वो खुद जीता है आज हर वंतित के मन में भावना है कि चुनाओं वो खुद जीता है आज हर किसान यही कहता है यह चुनाओं हर किसान जीता है आज हर आदिवासी भाई बैन यह सोच कर खुच है कि उसने जीसे वोट दिया वो विजए उसकी अपनी है आज हर फर्स टाइम वोटर बड़े गर्व के साथ कह रहा है कि मेरा पहला वोट मेरे विजए का कारण बना है इसी जीत में हर महिला अपनी जीत देख रही है इसी जीत में बैतर भविस्त का सपना देखने वाला हर युवा अपनी जीत देख रहा है हर वो नागरिक इसे अपनी सफलता समझ रहा है जो 2047 में भारत को एक विख्सिज राष्ट देखना चाहता है साथियों मैं आज विशेज रुप से देश की नारी शक्ति का अविनंदन करूंगा रेलियों में मैं अक्सर कहता था कि इन चुनावों में नारी शक्ति ये ठान कर निकली है कि भाजपा का परचम लहराएगी और जब देश की नारी शक्ति किसी का सुरक्षा कवच बन जाए तो कैसी भी ताकत उसे नुकसान नहीं पहुचा सकते आज नारी शक्ति वन्नन अधिनियम ने देश की मातवों बेहनों बेटियों के मन में नया विस्वास जगाया है आज देश की हर महिला में ये भरोसा जगाया है कि भाजपास सरकार में उनकी सक्रिय भागिदारी को नई बुलंदी मिलने वाली है आज हर बेहन बेटी को साप साप लगता है कि बीजेपी ही नारी गरिमा नारी सम्मान नारी सुरक्षा की सबसे बड़ी गारंटी है उन्होंने देखा है कि बीते दस वर्षों में भाजपाने उन तक टॉइलेट बिजली गैस नल से जल बैंक में खाते ऐसी बुनियादी सुविदाएं पहुचाने के लिए कितनी इमान दारी से काम किया है आज वो देख रही हैं कि कैसे बीजेपी घर परिवार में समाज में उनकी आर्थिक भागीदारी बढ़ाने के लिए उन्हें रोजगार स्वरोजगार के ने अवसर देने के लिए निरंतर काम कर रही है नारी शक्ति का विकास बीजेपी के विकास मॉडेल का एक महत्वक्पून स्तंब भी है और इसलिए इन चुनावों में महलाओं ने बहनों बेटियों ने एक प्रकारते भाजप का के विजे की पूरी जिम्मेवारी अपने हाथ में उठा ली थी और भरपूर आशिरवाद दिया है मैं आज पूरी विनम्मता से बेश की हर बेहन बेटी को यही कहूंगा कि आप से जो वाइदा बीजेपी ने किये हैं वो शक्त प्रतिशत पूरे किये जाएंगे और ये ये मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों चुनाव नतीजों ने एक और बात स्पस्ट की है बेश का युवा सिर्फ पर सिर्फ विकास चाहता है जहां भी सरकारों ने युवाओं के खिलाब काम किया हैं वो सरकारे सत्ता से बहार हुई है चाहे राजस्तान हो चत्तिजगड़ हो या तेलंगना हो ये सारी सरकारे पेपर लीक और भरती गोटालों के आरोपों में गिरी हुई थी परणाम यह हुआ कि इन तीनों ही रज्यों में सत्ता में बैटे दल अब सरकार से बहार है आज देश के युवाँ में ये भरोसा लगातार बढ़ रहा है कि बीजेपी ही उसकी आकांशाय समझती है उसके लिए काम करती है देश का युवाँ ये जानता है कि बीजेपी की सरकार युवाँ हितेसी होती है युवाँ के लिए नए अवसर बनाने वाली होती है साथियों आज देश का आदिवासी समाज भी अब खुल कर अपनी बात रख रहा है ये वो आदिवासी समाज है जो कॉंग्रेस की नीतियों की बजह से साथ दसक तक पीछे रहा है जिसे आउसर नहीं दिये गए इनकी जनसेंगे आज दस करोर के आसपास है हमने गुजरात के चुनाव पर्रामा में यह देखा है जिस कॉंग्रेस ने आदिवासी समाज को कभी पूछा तक नहीं उस आदिवासी समाज ने कॉंग्रेस का सफाया कर दिया यही भावना आज हमने MP 36 गड़ और राजस्थान में भी देखी है इन राज्यों की आदिवासी अंचल की सीटों पर कॉंग्रेस का सुप्रा साफ हो गया है आदिवासी समाज आज विकास के लिए आकांग्षी है और उन्हें बरोसा है कि इस आकांग्षा को सिर्फ और सिर्फ भाजपा सरकार ही पूरा कर सकती है मेरे परिवार जनों मैं आज हर राज्य के भाजपा कायरकरताओं की भी सराना करूंगा भूरी भूरी प्रसंसा करूंगा भाजपा और कबल के प्रती आपकी निष्ठा आपका समर्पण अतुनिय है डबल इंजिन सरकार का मेसेज आपने पूरी मांदारी से जन जन तक पहुँचाया इसी का प्रणाम आज हमें मिल रहा है हमारे राष्टिय देख्ष्य नद्दाजी जिस प्रकार अपनी नीती रणनीती को अमल में लाए यह विजय उसका भी परणाम है और चुनाव के तर्म्यान उनके परिवार में दुखत घटना घटी लेकिन उसके बावजुद भी नद्दाजी भारती जनता पार्टी के कारकरता के रूप में दिन रात जटे रहे साथियों राज नीती के इतने वर्षों में मैं हमेशा भविश्यमानियों से दूर रहा हूँ मैं कभी बादे बादे और बड़ी बड़ी गोश्राइं नहीं करता हूँ इतने साल हो गए कभी नहीं करता हूँ लेकिन इस बार चुन्याओं में मैंने अपना ये नियम भी तोड़ा था मैंने राजस्तान में मावजी महराज को प्रणाम करते हुए उनी की धर्ती पर ये भविश्यमानी की थी कि राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार लोट करके नहीं आएगी मैं भविश्य बेता नहीं हूँ लेकिन मेरा राजस्तान के लोगों पर भरोसा था वहां की जनता पर भरोसा था और आज हम नतिजे देख रहे हैं मत्य प्रदेश ने भी हमें फिर दिखाया है कि भाजपा के सेवा भाव का कोई विकल्प नहीं है दो दसक से वहां भाजपा की सरकार है और इतने वर्षों के बाद भी भाजपा पर भरोसा लगातार मजबूती हो रहा है 36 गड़ के परिवार जनों को तो मैं जब मैं वहाँ चुनाव सभाव में गया तो मैं खुद ही पहली सभा में 36 गड़ के चुनाव की पहली सभा में मैंने खुद कहा था मैं आप से कुछ मांगने नहीं आया हूँ मैं तो आपको तीन डिसंबर के बार सरकार बनेगी तो सपत समारू में निमंत्रन देने के लिए आया 36 गड़ के परणाम से साभ है कि हर परिजन ने उस बात को स्विकार किया है मैं तेलंगना की जनता और तेलंगना की भाजपा कार करताओं का विशेस आभार व्यक्त करताओं हर चुनाओं में तेलंगना में भाजपा का ग्राप लगातार बढ़ रहा है मैं तेलंगना के लोगों को ये विश्वाद दिलाता हूँ कि बीजेपी आपकी सेवा में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी भारतिय जनता पार्टी तेलंगाना अभी वृत्ती कोसं एल्ला पुडुपनी चेंट तुने उटुंदी तेलंगाना तो माको चाला मंची अनुबन्दम उंडी मेरे परिवार जनो इस चुनाव परणाम की गुण्य सुरप एमपी राजस्तान और चत्तिसगर तक सीमीत नहीं रहेगी इन परणामों की गुण्य दूर तक जाएगी पूरी दुनिया में इन चुनाव परणामों की गुण्य सुनाई देगी ये चुनाव परणाम भारत के विकास पर भरोसा दुनिया के भरोसे को और मजबूती देगा ये चुनाव परणाम दुनिया भर के निवशकों को भी नया विश्वास देगा भरोसा ये कि आज आजी के अमरितकाल में विश्वीत भारत का जो संकल्प हमने लिया है उसे जनता जनारदन का लगातार आशिरवाद मिल रहा है आज दुनिया देख रही है कि भारत का लोगतंत्रा और भारत का वोटर दोनों कितने परिपक्व हैं कितने मैच्चौर है आज दुनिया देख रही है कि भारत की जनता पूर्ण बहुमत के लिए स्थीर सरकार के लिए सोच समझ करके वोट कर रही है साथियों भाजपाने सेवा और सुशाशन की राजनीति का नया मोडल देश के सामने प्रस्तूत किया है हमारी नीती और नेड़ों के मूल में शिर्पर सिरफ देश है देश वासी है भारत माता की जै यही हमारा मन्त है इसलिए भाजपा सरकारे सिर्फ नीतिया नहीं बनाती बल्कि हर हकदार हर लाभारती तक वो पहुँचे ये भी सुनिस्चित करती है भाजपा, परफॉर्मेंस और डिलीवरी की राज़निती देश के सामने हकिकत बन करके लेकर क्या आई है भारत का मत्दाता जानता है कि स्वार्थ क्या है जनहीत और राष्टहीत क्या है दूद का और पानी का भेज देश जानता है जैसे तैसे जीतने के लिए हवाई हवाई बाते करना और लोब लालच की गोशनाए करना इमत दाता पसंद नहीं करता मत्दाता को उसका जीवन बहतर करने के लिए एक स्पस्ट रोड मैप चाहिए एक विश्वस्वस्वित्य चाहिए एक बरोसा चाहिए भारत का वोटर ये जानता है कि जब भारत आगे बढ़ता है तो राज्य आगे बढ़ता है हर परिवार का जीवन बहतर होता है इसलिए वो बीजेपी को चुन रहा है लगातार चुन रहा है और कुछ लोग तो कह रहे है कि आज की इस हैट्रिक ने चौबिस की हैट्रिक की गारंटी दे दी है साथियों आज के एक जना देश ने ये भी साबित किया है कि प्रस्टाचार तुस्टी करण और परिवार बात को लेकर देश के भीतर देश के हर नागरी के दिल में जीरो टॉलरंस बन रही है आज देश को लगता है कि इन तीन बुराईयों को खत्म करने में अगर कोई प्रभावी है तो वो भाजपा ही है भाजपा की केंदर सरकार ने देश में ब्रस्टाचार के विर्द जो अभियान छेट रखा है उसको भारी जन समर्थन मिल रहा है ये उन दलों उन नेताओं को वोटर की साप साप चितावनी है जो ब्रस्टाचारियों के साथ खड़े होने में जराबी शर्मन वह नहीं करते उन लोगों को देश की जनता ने आज साप साप संदेश दे दिया और ऐसे लोग जो बांती बांती के तरकों से ब्रस्टाचारियों को कवच देते हैं कवरप परने की कोशिश करते हैं ऐसे लोग जो ब्रस्टाचार पर कड़ा प्रहा करने वाली जांच एजन्सियों को बदनाम करने में दिन राज जुटे हुए है वे समझने ये चुनाव नतीजे ब्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई का भी जन्समर्थन है ये चुनाव नतीजे कॉंगरेट और उसके गमन या गटबंदन के लिए भी बहुत बड़ा सबक है सबक ये है कि सिर्फ कुछ परिवारवादियों के मंच पर एक साथ आ जाने से फोटो कितनी अच्छी निकल जाए देश का भरोसा नहीं जीता जाता देश की जन्ता का दिल जीतने के लिए राष्ट सेवा का जज़वा होना चाहिए और गमन या गटबंदन में रती भर भी वो नजर नहीं आता है गाली गलोच निराशा नेगेटिविटी एक गमन्डिया गटबंदन को मेडिया की हेडलाइन जरूर दे सकती है लेकिन जन्ता के दिल में स्थान नहीं दिला सकती है शाथियों आज के ये नतीजे उन टाकतों को भी चेतावनी है जो प्रगति और जन्कल्यान की राजनीथी के खिलाप खड़े रहते हैं जब भी विकास होता है। कॉंग्रेस और उसके साथ ही विरोध करते हैं जब हम मंदे भारत ट्रेन लांच करते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही उसकी मजाक उड़ाते हैं जब हम आईश्मान भारत लांच करते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही इसमें रोड़ा अटकाते हैं जब हम गरीबों के लिए घर बनाते हैं, तब कॉंग्रेस और उसके साथ ही रुकावटे डालते हैं, जब हम गरीबों तक नल से जल पहुंचाते हैं, तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही इसमें प्रसाचार का रात्ता बनाने में लग जाते हैं, जब हम गामी विकास के लिए फ प्रिबो ने चेतावनी दी है सुधर जाईए सुधर जाईए वर्ना जनता आपको चुन-चुन करके साप कर देगी आज ऐसी पार्टियों के लिए सबक है कि केंद्र सरकार की गरीब कल्यार की योजनाओं और उनके लिए भेजे जहराए फंड के बीच में आने की कोशिश मत करो यह जनता का आदेश है वर्ना जो बीच में आएगा उसे जनता हटा देगी लोग तंत्र के हित में मेरी कॉंग्रेस और उसके साथियों को नम्रता पुर्वक सला है कृपा करके ऐसी राजनिती न करें जो देश विरोधी ताकतों को बल दे जो देश को बाटना चाहते हैं ऐसे लोगों को मजबूती दे जो देश को कमजोर करने वाले विचारों को गती दे साथियों आज भारत की अर्थे ववस्ता का हर पहिया पूरी गती से घूम रहा है कुछ लोग कह रहे थे कि विश्व में मंदी का आशर भारत पर पड़ेगा लेकिन भारत ने हर आकलन से कहीं बहतर प्रदर्शन किया आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से विक्षिद होती आर्थिक ताकत है आज भारत का आत्म विश्वास भारत के लोगों का आत्म विश्वास अभुद्पुर्वस्तर पर है आज भारत में आज देश में रिकॉर्ड जी एस्टी कलेक्शन हो रहा है कुरुशी उत्पामन के नए रिकॉर्ड बन रहे है भारत के शेर मार्केट पर बरोसा चरम पर है आज भारत के निलियात के नए रिकॉर्ड बन रहे है यूपी आई टांजेक्शन के नए रिकॉर्ड बन रहे है त्यहारों में खरीद के नए रिकॉर्ड बन रहे है गाडियों की सेल के नए रिकॉर्ड बन रहे है आज भारत में सिमन प्रोड़क्षिन बढ़ रहा है कोईया प्रोडक्षिन बढ़ा है आज भालत पर स्टील त्पादन पढ़ा बढ़ा है दुनिया भर की कमपनिया भारत समें वनिफैट्टेरिंग में रातूर है होई आता आप देखिए चारों तरफ एक्सप्रेसवे का इंडस्ट्रियल कोरिडोर का जाल बिश रहा है भारती रेल आज अपने ट्रांसफर्मेशन के सबसे बड़े दौर से गुजर रही है आज देश में नए रेल विस्टेमें बन रहे हैं आधुनिक ट्रेने आ रही हैं गती नहीं है संकल्प नए है और मैं देश वाश्यों को कहना चाहता हूं हर देश वाश्यों को कहना चाहता हूं और मैं मेरे ट्रेक रेकॉर्ड के आधार पर कहना चाहता हूं बड़ी मांदारी से कहना चाहता हूं बड़ी जिम्मेदारी से कहना चाहता हूं आपके सपने आपके सपने मेरे देशवाजियों आपके सपने वो मेरा संकल्प है आपके सपनों को पूरा करने के लिए जो मेरा संकल्प है वो मेरी साधना भी है मेरी तपस्या भी है साथियों भारत का डिजिटल इंफ्रसेक्टर दुनिया में स्रिष्टता की तरफ बढ़ रहा है भारत आज दुनिया में 5G नेटवर्क के मामले में अगरणी देश में पहुँच चुका है आज भारत में गाउं गाउं तक अप्टिकल फाइबर पहुँच रहा है आज देश के सोचल इंफ्रसेक्टर पर भी अभुत्पुर्व गती से काम हो रहा है हर गरीब को मुप्त राशन वाली योजना अगले पांच साल के लिए बढ़ा दी गई है भाजपाद सरकार में चार करोड गरीब परिवारों के पक्के गर बन चुके है हम हर गरीब परिवार को पक्की छत देने के संकल्पकी के और तेजी से बढ़ रहे है घर घर नल से जल यह भ्यान तेज गती से चल रहा है आज देश में रिकॉर्ड गती से नए अस्पताल बन रहे हैं मेडिकल कॉलेज बन रहे हैं कॉलेज और यूनिवर्सिटी के संक्या बढ़ रही है भारत का नागरिक आगे बढ़ रहा है भारत के लोग इस मोमेंटम को बनाए रखना चाहते हैं अब इस से पीछे नहीं अत्लाया और पीछे हटना ले मोधी के तो कभी स्विकार नहीं हो सकता है भारत के लोग stability चाहते हैं स्थाईत्व चाहते हैं भारत के लोग विख्सिद भारत की आत्रा को गती देना चाहते हैं मैं देश के प्रत्यक युवा को आवान करता हूँ वो विख्सिद भारत का ambassador बने वो विख्सिद भारत के संकल्पों का नेत्रत्व करे मैं भाजबा कायर करता हूँ से भी कहूंगा प्रत्यक भाजबा कायर करता हूँ नमो एप पर जाएं और कम से कम दस लोगों को विख्सिद भारत का ambassador बनाएं हमें आज एक ऐसी पीडी तेयार करनी है जिसका सपना हो विख्सिद भारत जिसका संकल्प हो विख्सिद भारत जिसकी साधना हो विख्सिद भारत जिसका समर्पन हो विख्सिद भारत साथियों विख्सिद भारत के निर्मान के लिए ये बहुत जरूरी है कि कोई भी नागरिक कोई भी नागरिक पीछे नहीं छुटे इन चुनावों मेंने लगातार कहा है कि हर लाभारती तक पहुचकर भाजबाज सरकार उसे सरकारी योजनाओं का लाब देगी इसके लिए केंद्र सरकार ने चौदा नमंबर यानि जन जातिय गवरव दिवास यानि भगवान बिरसा मुंडा की जैनती से विख्सिद भारत संकल पर यात्रा शुरू की है योजनाओं से वंचित लोगों को जोडने के लिए सरकार खुद लोगों के दरवाजे पर दस्तक दे रही है जिन जेत्रों में यात्रा पहुंच रही हैं वहां लोग खुश्या मना रहे हैं कि मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी हमारे गाओं आ रही है मैं आज विजे के समारों से हर विजे भी कारकरताओं को सला दूँगा आगरे करूँगा अब आज से आपको मोदी की गारेंटी वाली इस गाड़ी के आगे आगे चलना है मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी देश की सफल्मता की गारेंटी बनेगी और ये भी मोदी की गारेंटी है और आपको एक बात और याद रखनी है जहां जहां दूसरों से उम्मिद खत्ब होती है वहां से मोदी की गारेंटी शुरू होती है मेरे परिवार जनों विधान सबा चुनाव के नतीजों ने पोजिटिव एनरजी का एक ऐसा प्रवाः शुरू किया है जिसे आज पुरा देश महसूस कर रहा है इस शक्ति ने विश्षीद भारत के लिए तयार हुई नीव को और मजबूत कर दिया है हमें ये उर्जा बनाय रखनी हमें ये शक्ति बढ़ाते रहना है हमें 140 करोर भारतियों के विश्वास को जगाय रखना है हमें जन जन को अपने साथ जोड़ना है हमें हर मन को समझना है हमें सब को साथ लेकर चलना है हमें हर एक को अमरित कान की विकास यात्रा का साथ ही बढाना है जो हमसे दूर है हमें उनके पात पहुँचना है जिने संदे हैं हमें उनमें भरोसा जगाना है भाजपा के कारकरताओं पर जिम्मेदारी और बढ़ गई है क्योंकि नकारात्बख शक्तियां अब तेजी से एक जुड होने का प्रयास करेगी देश को बांटने वाली ताकतें अभेडी चोती का जोर लगाएगी समाज में खाई पैदा करने वाले अब नए मौके तलासेंगे हमें उन से मुकाबला भी करना है उनके फेक डिरेटिव को जवाब भी देना है लेकिन उस से बढ़कर हमें जनता के यकीन को बनाए रखना है साथ यो उस्षा और उमन के इस वातावर के बीच मेरी आदत छुडती नहीं है तो मैं फिर यो तो करता ही रहता हूँ क्यों में के मूलत हसंगटन से निकला हूँ तो स्वभाव मेरा जाता नहीं मैं आज पूरा दिन टीवी पे क्या चल रहा था जादा समय नहीं दे पाया देख नहीं पाया क्योंकि मैं हमारे जो भारत का पूर्वी समुद्री तठ है के वहाँ साइकलों की सम्भावनान नजर आ रही है जराती जी के सम्भावना नजर आ रही है और इसलिए विजय के महत्सों में भी मैं तो यही कार्यकरतों से कहुंगा हमें साइकलों मिचों से भी सतक रहना है बंगाल की खाड़ी से सटे तर्टी इलाकों में इसका प्रभाव पड़ सकता है केंद्र सरकार लगातार इस पर राज्य सरकारों से संपर्ग में है उनकी हर संबव मदद भी कर रही है मैं तमिल नाड़ू, पुड़ी चेरी, उड़ी सा और खास तोर से आंदर प्रदेश के भाजबा कायर करताओं से भी कहूंगा कि राज्य सरकार बले किसी भी दलकी हो आप पूरी शक्ती से राहत और बचाव काम में जुड़ जाना प्रशासन को पूरा साथ देना और यही एक समर्पीज भाजबा कारकरता के समस्कार होते हैं हमारे लिए दल से बड़ा देश है हमारे दिल से भी बड़ा हमारा देश वासी है साथियों सब के प्रयास से ही हमने अपने संकल्पों की सिद्धी कर सकते हैं मुझे देश की अमरुत पीड़ी पर भरोसा है हमारा लक्ष एक है साधना एक है सपना एक है भारत विक्सित होकर रहेगा इसी भी समास के साथ मैं फिर एक बार सभी मत दाताओं का बिनंदन करता हूँ जो भी विजई हुए हैं उनको शुप कामना ही देता हूँ और हम सम मिल करके देश के सामान ने मानुई यासा पैक्षाओं को पूरा कर पाएं मैं आप सब कायर करता हूँ को आपके माध्यम से माधान में जो लोग महनत कर रहे थे उन सब को रजई से बहुत बहुत बधाई देता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद जोटिस हैक्ट्रिक्ट्ट ने दुआजार चोबीस के एक्ट्रिक की गारिंटी दे दी है प्रदान मंति नरिंद्र मोधी को इस वक्त आप सुन रहे थे तीन राज्जों में बीजेपी कि पूर्ण बहमत और इस बड़ी जीत पर बीजेपी कारेला दिन्ली में जश्ट्नी की तस्वीरें हैं और इस दुरान प्रधानमंतिन नर 입니다. और उन्होंने कहा कि ब्रष्टचारियों को जनता का संदेश मिला है प्रधानमंतिन नरीन मोदी नहीं यह कहा है तो इस हैट्रिक ने 2024 के हैट्रिक की गारेंटी दे दिया जिस तरह से 36 गड़ में मोधी की गारेंटी चली लगातार पचार के लिए प्रदान मती नेरदमोधी 36 गड़ पहुचे और यहां कई गारेंटी 36 गड़ के लोगों को दे और इसी तरह मधिरमदेश में भी तो लोगों ने मोदी के गारेंटी पर महरोसा किया और पीजेपी की सरकार मैधिरमदेश 36 गड़ में यहाँ पर बनी और इस बड़ी जीत पर दिल्ली के बाची मुख्यालय में बड़ी संख्या में कारी करता हैं यहाँ पर जुटे जुलिए यहां से निकल कर सामने आ रहे हैं और प्रधानमती नरिनमोदी भी यहां पर पहुंचे रोने इस देश को संभोजित किया नमस्कार एक बार फिर से स्वागत है इस वक्त हम इलेक्शन लाउंच में मौझूद हैं और जैसे हम ने आप से वाइदा किया था IBC 24 पर चुनाव की घोशना के साथ चुनाव के अंत में जब तक सरकार आकार नहीं ले लेती तब तक हम आपको एक एक अपडेट देंगे और इस वक्त देश के प्रधानमंत्री को टक्टकी लगाए कान लगा कर सारा देश सुन रहा था चार राज्यों के नतीजें आए हैं तीन राज्यों में भारती जनता पाटी की स्थिति पर देश और प्रधेश की जनताको इशुपकामनाई दे रहे थे भारती जनता पाटी का केमा इस वक्त बेहत ऊचसाहित है मध्यप्रदेश और राजिस्थान और 36 गड़ इन तीनों स्टेट में अपकी बार चुनोतियां दोनों पक्षों के लिए कम नहीं लेकिन जीत का सहरा जिन पार्टियों के सर सजा है वहां जीत के लिए आकिर किसको क्रेडिट दिया जाएगा क्या ऐसी वज़े हैं जिने हम कह सकते हैं कि ये जीत की वज़े हैं और क्या ऐसे प्रमुक कारण रहे जिनकी वज़े से हार हुई और अब बारी है 36 गड़ के बारे में बाचीत करने की तो अगले एक घंटे हम आपको लगातार ये दिखाने बताने और चर्चा में विश्लेशन में इस बात को लाने वाले हैं कि आखिर कार कहां चूक हो गई चाहर के कारण रहे कांग्रेस पार्टी के लिए 36 गड़ में और ऐसे कौन से बड़े फैक्टर्स हैं जो जीत के जिम्मिदार माने जा सकते हैं शतीसगड में भारती जनता पार्टी कलिए भारती जनता पार्टी ये दावेत वह करती रही धीनाश है अभिनाश युवाओं की बाद पर आपने भी लगातार लोगों से चर्चा की है पूरे दिन का उवराउल यूवाओं के बीक का फीडवेक आप क्या शेयर करेंगे और जिस तरह से नतीजें आया है, पुरा देश इसे देख रहा था, सब प्रदेश की लोग इसे देख रहे थे, नेता देख रहे थे, प्रत्याशी देख रहे थे, विपक्षी खेमे के लोग देख रहे थे, और जिस तरह से सब के लिए ये शौकिन था, और प्रत्याशी भी अपडेट भी आपको दे दें कि 36 गड़ के मुक्यमंत्री भूपेश बगेल अपसे कुछ देर बाद राजभवन पहुचने वाले हैं अपना स्तीफा देने के लिए भारती जंता पार्टी का समय आ गया है और इस वक्त कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से प्रतिक्रियाओं का इंजार किया जा रहा है प्रदेश प्रभारी कुमारी सेलजा को हमने सुना प्रदेश जरूर उनसे भी सुनना चाहेगा कि प्रदेश के मुक्यमंत्री क्या कहते हैं तो क्या वे रियक्शन देते हैं उस पर हमारी नजर है वे राजभवन जा रहे हैं जैसे ही बाहर निकलत आने का प्रयास है हमारा कि आखिर वो कौन सी बज़ें हैं जिने हम जीत के फैक्टर्स कहेंगे और ऐसी कौन सी बज़ें हैं जो कॉंग्रेस पार्टी के हार के कारण बनें तो कुछ देर बाद राजभवन पहुंचने वाले मुक्यमंत्री भूपेश बगेल राज़पाल को स्थीपा सौपेंगे ये इस वक्त का अपडेट है और जीत हार के कारणों पर सबसे पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाने वाले एक नज़र आ लिएगा कल चमन था आज एक सहरा हुआ देखते ही देखते ये क्या हुआ सत्ताधारी कॉंग्रेस के जज़वाद आज इन्ही लब्सों में सिम्टे नज़र आ रहे हैं तो दूसरी और बिजेपी खेमे में नारे, पटाखे और जोज से भरे नज़ारे ये कह रहे हैं पोल खिले, गुल्शन गुल्शन लोकशाही की ये जादुगरी है कि माया का मेला है, पास साल का खेला है 36 गड में चुनाओ की बिगुल बसते ही, अटकलों का जो कोहासा चाने लगा था, वो चट चुका है जनदेश का सूरज, पूरी पखरता की साथ उदित है परिणाम साफ है, जन्मत स्पस्ट है कॉंग्रेस और बिजेपी को अगले पास साल किस घुमिका में रहना है, ये तै हो गया है रिजल्ट से आकडों के अलावा और जो निकला है, उसके कई मायने निकल रहे है और कई आगे भी निकाले जाएंगे पर असल सवाल ये है कि बिजेपी अकर काम्याब होई तो कौन से वो एहम कारण है जिसने सत्ता की रह निकाली कॉंग्रेस अगर हरी तो किन वजो ने उसके लिए राच्पत का रास्ता अबरुद किया सवाल ये भी कि बिजेपी की सफलता के सार्थी कौन है कौन है वो चेहरे जो इस वक जीत की रोशनी में दमक रहे है दूसरी और कॉंग्रेस अगर मायूस है तो उसे इस मायूसे की गर्द में पहुचाने वाले किरदार कौन है ये सवाल भी अब सियासी आस्मान पर मुह पाई खड़ा हुआ है बीरो रिपोर्ट आई बीसी 24 तो जीत के कारण क्या रहे और हार की क्या वज़े है उसके पहले कि हम इसकी तफसील पर जाएं अपने दर्शकों को बता दें कि अब वारी है पूरी तरह से विशलेशन करने की इस नतीजे को 54 सीटों के साथ में भारती जनता पार्टी के लिए मैंडेट पूरी तरह क्लियर है अपडेट यह है कि मौझूदा मुक्यमंत्री भूपेश बगेल अपना स्तीफा सौपने जा रहे हैं ऐसी गड़ी में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जीत के कारण क्या रहें पर अगले आदे गंटे बाद हम आपको इसी मंच पर ये भी बताएंगे जीत के असल हीरोज कौन रहे भारती जनता पार्टी के पक्ष के और हार के जिम्मेदार वो कौन से चेहरे हैं उनके बारे में बताएंगे तो आप बने रहे हमारे साथ बड़ा इंट्रस्टिंग ये पूरा डिसकेशन और वो चेहरे हो सकते हैं हीरोज जीत के ऐसे साथ चेहरे हैं जिनके बारे में तफसील से बताएंगे अगले आदे घंटे के बाद और हार के मुझरिम वो पाँच फेसे कौन से कहे जा सकते हैं इस पर भी हम चर्चा करेंगे फिलाल आपको ग्राफिक्स के नजरिये से मेरे सेवगी अविनाश ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि जीत के किन फैक्टर्स को इस पूरे इलेक्शन में हमने देखा महसूस किया अविनाश तो अविनाश आपको बता रहे हैं जीत के कारणों को लेकर क्या स्थिती है आईए आपको इनके बारे में हम विस्तार से बताएं विस्तार से दिखाते हैं टेलजन स्क्रीन देखें आप बीजेपी की जीत जिस तरह से हासील हुई 36 गड़ में पुनीजी नरेंद्र मूदी का चहरा और अमिच्शा की रणिती लगातार दो दिन के दोरे पर आते थे रात को अमिच्शा आते थे एक मंत्र देते थे जीत का कारेकरताओं को चार्ज करते थे और अगले दिन दिल्ली चले जाते थे ये फॉर्मूला बहुत काम किया प्रदेश की निताओं में CM के चहरे को लेकर कोई खीचतान नहीं दिखी जबकि कई धुरंदर, कई बड़े चहरे 36 गड़ में BJP के मौजूद थे इसके बावजूद मुख्यमंत्री के चहरे को लेकर कौन बरेगा इसकी लड़ाई बिल्कुल भी नहीं देखे चलिए आज इस पहले फैक्टर पर हम जड़ा चर्चा कर लेते हैं हमारे साथ में इस वक्त वरन शिवास्तव जी हैं जिन्होंने इस पूरे इलेक्शन को बड़ी बारीकी से हमारे वरिश सहयोगी हैं वो देखते रहे भाफते रहे और साथ में हमारे तीन सहयोगी भी इस वक्त हमारे साथ में जुड़ रहे हैं हमारे साथ में दो मेहमान और जुड़ रहे हैं लेकिन इसके साथ साथ तीन सहयोगी हैं सौरप सिंग परिहार हैं कॉंग्रस पार्टी का ये पूरा पक्ष देखते रहे हैं पूरे दिन भर भी और एलेक्शन के दर्मियान भी राजेश मिशाजी हैं भारती जंता पार्टी के प्रदेश मुख्याले पर इनकी बारीक नजर बनी रही है और इस पूरे दर्मियान में सबसे मत्पुने सरगुजा का पूरी तरह सूपड़ा साफ हो जाना कॉंग्रेस पार्टी का और पूरी तरह से सपोर्ट करना बीजेपी को तो सरगुजा की अलचल पर मेरे सेवगी अभिशेग सोनी ये नजर रखे हुए इन तीनों का रूख हम कर रहे हैं लेकिन इसके पहले चोटा सा रि की रणनीति की सबसे खास बात यह है यह अपनी अप्रोच और अपनी रणनीत को होरीजेंटल रूप से प्रकट करते हैं उसी तरह से इसको बुंते हैं वैसी बुनाबट करते हैं जहां आपको कोई ही एक हेंगल होता है ना थोड़ा सा मायक पास कीज़े कोई भी एंगल ऐ या घूमती नहीं इधर उधर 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 कौन बनेगा जाती समीकरन पत्रकार जो है तमाम सारे कयास लगाते रहे लेकिन अंतता जो चहरा आया वो बहुत सर्प्राइजिंग था किसी ने का कल्पना नहीं की थी और वो चहरा आ गया फिर बात आई कि नेता प्रतिपक् किया जा सके उस व्यक्ति के व्यक्तित को लेकर के लोगों की प्रतिक्रियाओं को भी देखा जा सके उसके राजनेतिक असरात को भी समझा जा सके तो इस तरह इस चो इनकी स्ट्राटजी हम देखते हैं तो हर चीज हर स्टेप के पीछे यह एक मल्टीपल अप्रोच अपना पिछली बार इतियास रचा है, सारी सीटें कॉंग्रेस को दे दी, अब की बार भी इतियास है, टीए सिंदेव जैसे सबसे बड़े फेस को वहां से कम मार्जिन से सही, लेकिन हार जहलनी पड़ी, इतनी बुरी तरह से पिछड़े और जिस अंदाज में सारे के सारे चेहरे कारण बन सकता है, लेकिन बीजेपी इतने जबर्दस तरीके से जीतवां असिल करेगी, क्या खेमों का इस वक्त रियक्शन और माहौल आप देख रहे हैं। हमारे संग्ठन महामंत्री हितानंद सर्माजी के नित्रतु में भारती जन्ता पायटी के कारिकरता जुटे रहे। अगर सच्चे मन से जन्ता की सेवा करो, तो सेवा असर करती है। पूरा मद्ध प्रदेश जो हमारा परिवार है, उसके भाई और बहनों ने अपना परिवार समझ के अपना समझ के, क्योंकि नेता और जन्ता नहीं, पूरा प्रदेश परिवार हो गया, उन्होंने अदभुत प्यार दिया है। मैं आभारी हूँ, मेरी देवी तुलिब बहनों का, हम जहां जाते थे उनका प्यार उमरता था, वो स्नेह से आशिरवाद देती थी, और नकेवल आशिरवाद देती थी, भावोख हो जाती थी, और कहती थी, भईया अपन ही जीतेंगे, मेरी बहनों अपन जीत गए। भांजे भांजियों का, ऐसा प्रेम मिलता था, मामा मामा कहके पकारते थे, तो रॉम रॉम पुलकित हो जाता था। ये उन भांजे और भांजियों के प्रेम की विजय है, मैं प्रदेश के समाच के सभी वर्गों के, भाई और बहनों के प्रति, आभार प्रकट करता हूं। धन्यवाद देता हूं कई वार मुझे लगता भी कि धन्यवाद किसको दूँ क्यों कि सब तो अपने हैं। लेकिन फिर भी धन्यवाद उन्होंने विश्वास बना के रखा भारती जन्ता पारिटी पर और हमारा संकल्प है, कि जान भले ही चली जाए, इस विश्वास को कभी तूटने नहीं देंगे, जो प्रदेश के विकास का रोड मैप हमने बनाया है। हम उस पर चल कर प्रदेश को विक्सित भी करेंगे, सम्रिद्ध भी बनाएंगे, और जो जो वचन दिये हैं, वो सारे संकल्प पत्र में हमने, जो संकल्प व्यक्त किये हैं, एक एक संकल्प पूरा होगा, क्योंकि ये गारंटी भारती जन्ता पारिटी की मोदी जी की गार किन सब्दों में मैं आभार प्रिकट करूँ, मैं तो विनम्रता पूरबर सभी को प्रणाम करता हूँ, इस संकल्प के साथ, कि जीएंगे तो आपके लिए, और अगर कभी मरना पड़ा तो मरेंगे भी आपके लिए CRI Pump, CRI Pump, CRI Pump, CRI Pump, CRI Pump, CRI Pump, CRI Pump Now sold in more than 100 countries, CRI Pumps, Pumping Crust Worldwide यह सब क्या है? शुनाया और शिवा शिवा अँ मुख़ी शुष सुनाये तुम तुनोंने गर बनाया है हाँ कर की नीव में क्या लगता है हमारा प्यार प्यार महीं कंजोव टी-E-M-T- का बार हुगा राक इच्फ अभी लेकिर हम ने तो एकदम सॉलेट TMT बार लगाया है अजब रुंटा स्टील TMT बार जंग से नमाने हार रुंटा स्टील TMT बार है बिल्कुल रहे रहे रेप लाप्टिक से प्रोटेक्शन नहीं लामिनेशन वाला अल्टिमा प्रोटेक एक्स्टीरियर पेंट गोल्डी मसाले अर्या काहे जगा दिया है आराम से सपना देख रहा था सपना पूरा करना है तो सूने से काम नहीं चलेगा जो किसमत को जगाने के लिए खुद कोशिश करते हैं मैं वेशे उनकी मादब करता हूँ कब तक परानी तक्नीक से चलते रहों तो रक्की करनी है तो जर्मन तेक्नीक वाले स्टी लुप करनों का अपना पड़ेगा समझ या सोनो भाई परी बरतन तो मैं लाकर रहूंगा और अपने सतनों को भी ज़रू पूरा करूंगा अप्शन टेसा का HDHMR बोड चाहिए वो हरे बोड निकाल दे भाई पर ये तो एक्शन टेसा का HDHMR बोड नहीं है सारे हरे बोड एक जैसे ही होते हैं हम बैठे हैं ना क्या ये दीमक बोरर रिजिस्टेंट है हम बैठे हैं ना और वाटर रिजिस्टेंट हम बैठे हैं ना किसी भी हरे बोड को HDHMR समझ कर खर लाओगे तो पच्ता होगे क्योंकि सिर्फ एक्शन टेसा का HDHMR बोड ही है वाटर टर्माइट और पूरर रिजस्टेंट हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती तो अपनी सेहत से क्यों मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी खून की कमे कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पु से माइक्रोटेक जम्बो ना शोर ना धुआ लेकिन चलाए पूरी दुनिया एर कंडिशनर, ओफिस, ट्यूब वेल, पेट्रोल पंप, शॉपिंग मॉल, सब चले बे फेकर माइक्रोटेक जम्बो पिना डीजल का जनरेटर गेखिसोर्स, रभिड然 in इस पीकिन को, आडियो सीडी के साथ, क्लैस्मिक गायाब करो, हुँँ, हुँ, ुडायाद, आण दो जाए बेफ प्लास्टिक से प्रोटेक्शन नहीं, लमिनेशन वारा Ultima Protect exterior paint बारिस दू पर धोल को आण दो तुम जार दो अगर छोले बने तो गोल्डी छोले मसाले जहा जाह जाहे रिष्टे बने जहां जाहे रिष्टे बनाए गोल्डी मसाले CRI pump CRI pump CRI pump CRI pump CRI pump CRI pump सब कुछ आजमाया और तब मैंने माना कि सिर्फ सची सहेली ही है महिलाओं के उन मुश्किल दिनों की हर समस्या जैसे कठिंदर, अन्यमिता, खून की कमी, ठकान व कमजोरी जैसी सभी प्रॉब्लम्स के लिए नंबर वन औशधी, एवं टॉनिक कोई भी MCB या वायर लगाने से ऐसा आपके घर के साथ भी हो सकता है इसलिए लगाएं सिर्फ Microtech MCB और वायर्स जो आपको बचाएं शॉर्ट सिर्किट, ओवर्लोड और शॉक से हमें आरोग्य वर्दक और श्वादेश्ट आहार शनमुखा एगरी टेक से ही मिलता है शनमुखा एगरी टेक करता है अध्भुत हर फसल हो जाए महा अध्भुत प्रेक के बाद स्वागत है आप देख रहे हैं IBC 24 पर इलेक्शन लोंच से 36 कड़के एतिहासिक विवेकनन सरोवर से सीधे लाइव ये बुलेटिन 32 गंटों का लगातार कवरेज हम आपके साथ कल शाम से शुरू कर चुके थे और कल पाँच बजे से शुरूआ चलसिला आज अभी तक अनवरा जारी है अब इस घंटे हम चर्चा कर रहे हैं 36 कड़ में जीत और हार के कारणों पर जीत का एक बड़ा फैक्टर हम डिसकस कर रहे हैं जिसमें हमने मोदी और शाह की जोड़ी का जिक्र किया है और आठ हजार से ज्यादा वोटों से मध्य प्रदेश के ग्री मंत्री नरोत्तम मिश्चा की हार हुई है यह इस वक्त का बड़ अपडेट है दर्शकों को पहले देदें अविनाश अभी हमने जिक्र किया था सर्गुजा का और बात अधूरी रह गई थी अभिशेक की हम चल सकते है माँ अभिशेक आपका रुक करेंगे क्योंकि 2018 में जब कॉंग्रेस की वापसी हुई थी 36 गड़ में मेलगें तब भी अंबेका पुर सुर्खियों में था सरगुजा सुर्खियों में था क्योंकि 14 सीटों के साथ 14 विधायक सभा सरगुजा संभाग ने भेजे थे और 23 जब आ गया तो यह नतीजा जो था पूरा पलडड गया चौदा के चौदा पूरा विधायक ये बीजेपी में चले गए तो अभी कैस्तिती आप देख पार रहे हैं कैसा महौल है दोनों खेमों का हाल बताएं आप जल्दी से अभिशेग अभिशेग हमारे साथ जुड़े हुएं आवाज मिल पारी अभिशेग आपको जी जी मिल रहे हैं पुनिजी अवाज जी बताएं दोनों पक्षों का हाल बताएं टियस सेंदेव साथ वहाँ से हार गए पूरा सरगुजा पूरी तरीके से भारती जन्ता पार्टी का सपोर्ट करता नजर आया दिखे पुनिजी जिस तरह से 2018 में जो चुनाओ परिणाम आया थे और कॉंग्रेस की तरफ से एक लहर चली थी अभी अम्वेकापूर जो विधान सभा का जो फैसला है वो अब तक आफियसली रूप से डिकलियर नहीं करा गया है 94 वोट से जो टीय सिंग्दो हैं उपमोख्य मंतरी हैं वो वो चुनाओ हार चुके हैं लेकिन कॉंग्रेस की तरफ से पहले जो वेलड पेपर थे जो जिएक वेलड पेपर थे उनके जाज की मांग की गई उसके जाज पूरे होने के बाद अब रेंडबली रूप से जो उनके जाज की मांग की गई है अब भाजपा के जो कार करता है महिला कार करता उन्होंने इसका विरूत किया है और उनकी मांग है कि जब एक बार जीत हो चुकी है तो फिर रिग अकाउंटिंग करके इसको क्यों जीत को सर्टिफिकेट को क्यों नहीं दिया जा रहा है सुनिल सर्मा उन तक पहुंसते हैं और वो कहते हैं कि 94 सीटों से जो बत हैं उनसे भाजपा की जीत हो चुकी है ऐसे में जो यहां पर जो कारवाई है वो की जारी है यह अंबिकापूर की सीट का हाल है फिलहाल जो इस्तिती है 94 सीटों से जो उप मुख्यमंत्री टीय दूसरी तरफ जो परिणाम सामने आ है पुनित जी उसको लेकर न तो भाजपा के नेताओं ने ऐसा परिणाम की अपेक्षा की थी और नहीं कांग्रेस को ऐसी उमीद थी खाद मंत्री अमरजीत भगत जो की दिगज निता है चार बार से विधायक थे मंत्री थे उनकों हार का सामना करना पड़ा और करीब 20,000 से जादा मोतों से उन्हें सिकस ठेननी पड़ी और सबसे खास बात ये कि जो सीता और विधान सबाक शेतर है वहां से अब तक आजाद खाद पूर की बात करें तो वहां से ये माना जा रहा था कि गुलाब कमरों चुनाओं में काफी आगे रहेंगे लेकिन ऐसा नतीजा नहीं हुआ रेणुका सिंग जी ने वहां से चुनाओं में जीत दर्श की जो कोरिया जीने की तीनों सीटों पर भाज़पा के नेता जीते रामानुजगन से रामिचा प्रिजेपी की स्ट्रेजी बनाने में केंद्री ग्रेमंत्री अमिशा की कितनी माधपून भूमी का थी इसके बारे में वरुन जी ने हमको बताया मैं तोड़ा और इस विस्तार में जाओंगा लेकिन पहले ज़रा पार्टी मुख्याले का एक अप्डेट हम और ले ले राजेशी बताए आप भारती जनता पार्टी मुख्याले की स्थिती समय जाहिर है बड़े उत्सा जनक माह में और एक सवाल के साथ कि कौन अब अग्वाई करेगा मुख्या बनेगा इसको लेकर माहूल बताएं देखे पुरी जी मेरे को आपकी आवाज बहुत धीमी आ रही है मगर जो आप पूछना चाहते हैं वो मैं समझ चुका हूँ अभी हैं भारती जनता पार्टी के मुख्याले को साब भूछ ठाकरे परिसर में खड़े हुए हैं और आप महौल मैं आपको दिखाने की कुझिश कर रहा हूँ बहुत महौल, खुस्णुमा महौल है, जसन का महौल है, और लागभबा कर दो घंटे से भारती जनता पार्टी में इसी तरह जसन का महौल है. मैं जहाँ पर खड़ा हुआ हूं ये जो बिल्डिंग ऐसी बिल्डिंग है जहाँ पर फिलहाल पूरी चुनाओं की रणनिती यहाँ抄 तयार हुई है अगर हम अभी बात करें तो प्रदेश के जो चुनाओ प्रभारी हैं, अबनपूर के जो जीते वे प्रत्यासी इंदुरुकुमार, प्रजितने भारती जनता पार्टी के प्रत्यासी जो यहाँ पर पहुँचे रहे हैं, बरिश्च नेताओं से बाच्चित कर रहे हैं और निश्ची तुरुप से अब ये ताय हो रहागा कि कब विधायक धल की बैठक करनी है और जो जानकारी मेंगी कि कल सुबह जो है विधायक धल की बैठक की जाएगी और उसके बाद भारती जनता पार्टी सरकार बनाने का दावा करेगी और लगातार जीत को लेकर भारती जासना और उत्साहा का महौल है बना हुआ है और अगर हम बात करें तो आरंग में मंत्री जो सीवड हरिया वो भी करिंग 16,008 से हार चुके हैं तो और इसके अलाबा अगर हम बात करें पूर मंत्री धनें साहू, पूर मंत्री अमितेश, शुकला और ये तमाम जो कांग्रे जनता पार्टी में काफी उत्साहा देखा जा रहा है, एक उत्साहा का महल देखा जा रहा है, और जब अप्डेट आएगा वो वापस जानने के लिए आपके पास आएंगे, फिलाल ये भी बता दें अपने दर्शकों को अभै नारण सिंग साहब हैं, कॉंग्रेस पार्ट पार्टा के नाते इस वक्त हमारे साथ इस चर्चा में जुड़े हुए हैं, अभाई जी स्वागत मैं आपका करता हूँ, आपके पास आऊँगा कुछ देर बाद, लेकिन फिलाल सबसे मात्पूर्ण जो एक हम जानकारी दे रहे थे अपने दर्शकों को के मुख्यमंत्री बूपेश बगेल, स्तीफा देने जा रहे हैं, तो क्या अपडेट है सरा लीजे आप अविनाश, सौरप सिंग पर्यार, राजी भवन कॉंग्रिस के दफ्तर से हमारे साथ सीधे जुड़े हुए हैं, क्या अपडेट है, तफसील से बताएं, जल्दी से बताएं, सौरप चलिए, अवे नारेंड साब के पास हम चलते हैं, सौरप का संपर कमारा फिलाल नहीं हो पायां, अभी हम जीत के कारणों पर बातचीत कर रहे हैं, और इसमें सबसे पहला कारण, जो हमको दिखाई पड़ता है, हम यहां, यहां कॉंग्रस पार्टी यहां, जैवीरू में उ आकर यहां पूरा माहौल पलट दिया, 6-7 हफ्तों के भीतर, मोदी जी का चेहरा और शाह साब की रणनीती, यह तक आ गया कि परसनल इंट्रेस्ट उनका 36 गड़ में पूरी जमावट पर आ, रात में आकर स्टेरेजी बनाना, लंबी मीटिंग्स लेना, हर निर्णे में उन जो भी आज जनता का फैसला आया है, उस फैसले को स्विकार करते हैं, और जनता को धन्यवाद देते हैं, कि पांच साल हमारी सरकार लही हमने काम किया, हमको साथ दिया, और आज जो भी जितनी सीटे हमको मिली है, उसके लिए उनका हम बहुत अभार पगट करते हैं, दूसर जनाओं को अगर आगे चलाएं, जिते छतियर की जनता को उनका लाब मिलता रहें, अब बात रणिती की है, तो कॉंग्रेस पार्टी ने भी रणिती बनाई और भारती जनता पार्टी ने रणिती बनाई, हमारी रणिती अठारा में सफन हुई थी, 15 साल की सरकार, उनकी इ हमको सुईकार किया, वर्तमान में हमको भरोसा था, कि हमारी योजनाओं पे हमको वोट मिलेगा, हम जो छतिगड़िया साहिवान के लिए काम किये, उस पे हमको वोट मिलेगा, जनता हमारे साथ जाएगी, और इमें आज भी कह सकता हूँ, कि भुपेज मग्रिल सरकार, कॉं सुईकार किया, अच्छी बाते कि आपने जनादेश को सुईकार किया, और आपने इस जोड़ी के बारे में जो कहा, इसकी रणीती के बारे में जो कहा, इस पर हम तोड़ा और विस्तार से जाएंगे, फिलाल, सौरप सिंग परियार हमारे साथ में जुड़ गए हैं, परिके से चुनावी रिजल्ट आए है, इससे इस पर स्थोग गया है कि 36 गड़ में कॉंग्रेस सरकार की हार हो चुकी है, और भाजपा जो है नई सरकार बनाने जा रही है, और कुछ देर बात मुख्यमंतरी भुपेज बगेल राजबवन पहुचेंगे, और अपना बगेल आप देखें कि हमारे साथ कैमरामेन अजय है, वो दिखा रहे होंगे कि ये राजबवन है, राजबवन के जस्ट बाहर हम खड़े हुए हैं, और कुछ देर में मुख्यमंतरी भुपेज बगेल आएंगे और अपना इस्थिपा जो है राज जेपाल विश्व आप में कॉंग्रस की हार हुई है, वो कहीं न कहीं बहुत सारे इसके फैक्टर है, बहुत सारे मायने, जो कॉंग्रस कह रही थी कि इस कारण से हमारी जीत होगी, लेकि सारे मायने उनके सारे वादे फैल हो चुके हैं, और जब निश्ची तुरुप से मुख्यमंतरी है तो सभावी क्रुप से दरसल मैंने पूझा था कि अगर मुख्यमंद्री अगर कॉंग्रेस की सरकार आती है तो मुख्यमंद्री कोन बनेंगे तो सीधे तोर पर मुख्यमंद्री सबसे बड़े जीत के कारणों पर हम बात करें एक और बड़ा एहम फैक्टर जो इस पूरे चुनाव में दिखाई पड़ा है अविनाश वो है महतारी बंदन योजना महतारी बंदन योजना का जिक्र होने के साथ साथ भारती जनता पार्टी ने फॉर्म्स को भरवाना शुरू किया था और ये टर्निंग पॉइंट माना गया भारती जनता पार्टी के निताओं का माहौल बनाना शाह साथ की रणिती मोदी जी का चेहरा और इसके साथ महतारी बंदन के फॉर्म जिसने एक तरह की शौर्टी दे दी वरुण जी ये टर्नि इस गड़ में भी लाडली बहना का कोई पार्ट टू रिलीज होगा और वैसा ही हुआ इसको यहां का हाईपर लोकल टच दिया गया महतारी वंदन नाम दिया गया और इसमें बहुत सारी जो वरजनाये वहां लगाई गए थी जो आधार वहां बनाए गए थे इसकी पातरत ताके आधारों को थोड़ा शेतिल किया गया वहां पर मध्य प्रदेश में एक करोड़ 49 लाख रेश्टेशन्स महिला जो लाडली बहना के हैं यहां पर भी बीजेपी ने इसको सिर्फ एनाउंस नहीं किया बलकि इसके सेकिंड पार्ट पर गई जैसा कि मुझे मालूम है क भारचंता पार्टी ने जो महतारी वंदन योजना के पूरे प्रदेश भरों में 50 लाख फॉर्म्स भरवाने का दावा किया था 50 लाख फॉर्म्स भरवाने के लिए पुनित जी मैं कहना चाहूंगा कि कम से कम यून्तम 25,000 कार्यकरता लगते हैं 25,000 कार्यकरता जो negativity में उल जे हुए थे, frustrations में थे, या असहमतियों में थे, एक तो बीजेपी ने उनको mobilize किया towards the work, towards the target, दूसरा पंदर है 50,000,000 घरों तक पहुंचने का मतलब होता है, दो करोड मतदाताओं तक पहुंचना, 36 गरों में इतने ही मतदाता है, तो एक तरह सागर हम इस आंकड़े को अधा भी कर देते हैं, तो यह कहा जा सकता है कि भार्चंता पार्टी ने महतारी वंदन योजनाक जैसे योजनाक के मात्यम से साइंटिफिक मैथड बना करके सीधे तोर पर 20,000,000 मतदाताओं को तच किया, यह इसका एक टर्निंग पॉइंट इसलिए सिद्ध हुआ, लक्षमी की रूप में कॉंग्रेस ने भी कर रखी थी, और ज्यादा पैसी की कर रखी थी, लेकिन जो अप्रोच थी इसकी, जो साइंटिफिक अप्रोच थी, लोगों तक पहुँचने की, वो इसमें एक बहुत बड़ा फेक्टर अदा करती हैं। में फार्म भरवाया और फार्मी नी भरवाया, हमने तो कई जगा पकड़े और निर्वाचन को लिखा भी था कि एक एक खजार रुपे एक मेने का बांट दिया, तो ये फ़रक तो पड़ा है, लेकिन मैं ये कह सकता हूं कि कांग्रेस की जहां काम था, सच्चाई थी, कांग्रेस का सच परास्तोता हुआ दिखा और भारती जन्ता पार्टी जूट का उरण बना कर इसके नाओं को जितने में सफल रही, फिर भी मैं बदाई देता हूं कि जिन घोस्नाओं को आपने घोस्ना पत्र में लाया है, जिनके बल पे शतिवर्ण की जन्ता ने आपको स लेकिन कांग्रेस पर समिच्चा होगी, कांग्रेस इस तरह की बाते हैं, भारती जन्ता पार्टी ने पिछली बार कहा था, कि आप लोगों के चलावे में जन्ता आ गई थी, पर साथ जन्ता बड़ी प्रबुद्द्दे, आप लोग कहते नहीं तकते हैं, पर थोड़ी से एर शाय जन्ता को भी होती होगी, कि हार के बाद इस तरह कैसे हम ये कह सकते हैं, कि जन्ता चलावे में आ गई, एक छोड़ा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद लगातार जीत हार के वज़ों के साथ, उन चेहरों पर भी बात करेंगे, जो विनिंग चेहरे हैं, या जिनकी वज़े से जीत मिली, या जो हार के दारोमदार लेने वाले चेहरे आपको दिखाई पड़ते हैं, जल्दी से लोट कराते हैं सरकार में CRI Pump, CRI Pump, CRI Pump, CRI Pump, CRI Pump CRI Pump, CRI Pump Now sold in more than 100 countries, CRI Pumps, pumping crust worldwide ये दिव्य है, अमूल्य है, पतंजली चवंधाश है जंग से नमाने हा, प्रुंटा स्टील T.M.T. बार है बिलकुल, रहे अगर चोले बने तो गोल्डी चोले मसाले, जहां जाये, रिष्टे बनाए जहां जाये, रिष्टे बनाए, गोल्डी मसाले Hello, hello guys अम माचिस की तीली भी stand-up comedy करेगे भईया Exactly तो आपिस की तीली जाना, यहां क्या कर रहा है इतनी जल्दी हार मांगे माचिस की तीली जो, सर कॉंफिदेंस बचा ही खा इसलिए मैं प्रिफर करता हूँ मॉश्रूमेडी सूपवड़र इसके हर स्पून में हैं आपशुमेडी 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 यहलो तुमारे लिए खिलोना लाया हूँ अरे बापू अब हम इस खिलोने से नहीं कहते प्रिकाश बच्चे बदल गए पर तुम नहीं बदले अभी नहीं पुराने उपकरनों से खेती करें जबकि बाजार में जमन तकनीक वाले स्टील उपकरन आ चुके हैं सोचते रहोगे और बदलोगे नहीं तो दुनिया आगे निकल जाएगी और तुम पीछे रह जाओगे सोनु भाई, पीछे तो अब मैं रहूँगा तो स्टील उपकरन लाय परिवर्तन हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से संझोता नहीं करती तो अपनी सेहत से क्यों? मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन की गढ़ड़ी, खून की कमी, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुष्पा एक्शन टेसा का HDHMR बोड चाहिए वो हरे बोड निकाल दे भाई पर ये तो एक्शन टेसा का HDHMR बोड नहीं है सारे हरे बोड जैसे ही होते है हम बैठे है ना क्या ये दीमक बोरर रिजिस्टेंट है हम बैठे है ना और वाटर रिजिस्टेंट हम बैठे है ना किसी भी हरे बोड को HDHMR समझकर खर लाओगे तो पच्टा होगे क्योंकि सिर्फ एक्शन टेसा का HDHMR बोड ही है वाटर टर्माइट और पूरर रिजिस्टेंट रैप्लास्टिक से प्रोटेक्शन नहीं लमिनेशन वाड़ा अल्टिमा प्रोटेक एक्स्टिरियर पेंट बारिश धूप और धूल को आन दो रैपूर शहर के विकाश पुरुष श्री प्रमोद दुबे जी को जन्म दिन की हार्दिक बधाई यहों शुब काम नाए अगर छोने बने तो गोल्डी छोने मसाले जहां जाये रिष्टे बनाए सब कुछ आजमाया और तब मैंने माना के सिर्फ सची सहेली ही है महिलाओं के उन मुश्किल दिनों की हर समस्या जैसे कथिंदर, अन्यमिता, खून की कमी, ठकान व कमजोरी जैसी सभी प्रॉब्लम्स के लिए नंबर वन और शधी, एबम टॉनिक हमें आरोग्य वर्दक और श्वादेश्ट आहार, शनमुखा एगरिटेक से ही मिलता है शनमुखा एगरिटेक करता है अध्भूत, हर फसल हो जाए महा अध्भूत करोणों लोगों का भारोसा है माइक्रोटेक, माइक्रोटेक सोला प्रोड़क से आपकी सिंदगी में नई रंभर रहा है, माइक्रोटेक हलो हलो गाइस की तीली इस तेंड़ कोमेडी करेगे भाहिया, तो हम आपिस की तीली जाना है, हाँ क्या कर रहा है इसमें जल्दी हार मान लेए माँखिस की तीली जो, सर कॉंफिदेंस बचा ही खा इसलिए मैं प्रिफर करता हूँ माश्रूमेडी, शूपवड़, इसके हर स्पून में है, प्रोटीन, वाइटमिन, मिनरल्स का खाज़ा आपको बना है healthy or confident माश्रूमेडी, healthy body, confidence ready ये सब क्या है? शुनाया, और शिवा शिवा? रफिश सुनाये तुम तुनोंने, घर बनाया है हाँ, पिंक बादम गर के निव में क्या लगता है? हमारा प्यार प्यार नहीं, कम जो वो T.M.T. का बाहर होगा राकेट से म्हाँ लेकित हमने तो एकदम सॉले T.M.T. बाहर लगा रहा है अध़ रूंटा स्टील T.M. बाहर जंग से नमाने हाँ CRI Pumper CRI Pump नाव सोल्ड इन 100 कंट्रीज CRI Pumps Pumping Crust Worldwide CRI Pump CRI Pump ब्रेक के बाद स्वागत है आप सबका सरकार के मंच पर सरकार आकार लेने की तरफ है और अब की बार अगले पांच वर्ष भारती जंता पार्टी की सरकार आप लोगों ने तै की जनादेश आ चुका है जीत के और तीन फैक्टर से हैं अविनाश जिनको लेकर चर्चा बहुत जरूरी है संजेश रवास्तव जी इस वक्त भारती जंता पार्टी से हमारे साथ बाचीप कीजिए पुलिट जी बेतर है अपना रियक्शन दें हमने पांच फैक्टर की बातचीत की है इसमें आपकी तरव भी जोड़ी मोदी शाह साब की जोड़ी साथ में आपकी सरगुजा और बस्तर की रणनी थी धान के दाम की काट आप लोगों ने वक्त रहते सोच ली और बूत मैनेजमेंट में तो आप लोग माहिर हैं देखे पुलिट जी सबसे पहले दी धान की बात करें क्योंकि धान की बात मुख्यमंत्री भुपेश मगे लिए लगातार करते रहे और हम लोगों ने उसका जवाब देने का प्रयास किया उसके आधार पर प्रदेश के किसानों को चुकि यह तैह है कि किसान आधारेती प्रदेश है और यदि धान का कटोरा कहा जाता है तो किसानों की चिंता निश्यतरों से हमारी पहली प्राप्तिकता होनी चाहिए लेकिन मुझे ऐसा लगता है पुने जी जो हमेशा से हमारा एजन्डा रहा है और मानी मूदी जी भी इस बात को हमेशा कहते हैं कि यदि हम धान के कटोरे के प्रदेश में रहते हैं और यदि धान उत्पादक हमारा प्रदेश और यदि किसान अन्न दाता है तो बीजेपी का यह स्पस्ट मत है कि किसानों को हमको उन्नत बनाना है इस्थाई तोर पर हम किस तरीके से उन्नत बना पाए और उनकी खेती के लिए हम इस्थाई तोर पर किस तरीके से उनकी मदद कर सके यह हमेशा से हमारा जिन्दा रहा और आपने देखा कि 15 वर्षों में हमने जो 16 प्रतिश्यत का ब्याज पर रिड़ पर जो ब्याज लगता था उसको हमारी डॉक्टर में सिंग की सरकार ने समाप्त किया था बिजली बिलों में हमने 5 एच्पी तक के जो फ्री पंप्स दिये थे लगातर हमने काम किया जंता ने राज्य हैं सभी किसानों के लिए एक बराबर का होता है किसी एक राज्य को हम उपकरत नहीं कर पाते हैं यह टिंडेंसी थी लेकिन पिछले चुनाओं के समय कॉंग्रेस ने यह किया उसका लाब भी उनको मिला इस बात को मैं स्विकार करता हूं लेकिन किसान के मामले में जैसा कि हम बोनस देते रहे दो वर्ष का बोनस हम नहीं दे पाए थे इस बार कि हमने गोश्णा मत्र में रखा कि हम यदि दो वर्ष का धान का बोनस नहीं दे पाए तो हम देंगे किसानों का जो उतपादन है उसको हम कॉंग्रेस से कहीं ज़्यादा कि प्रती एकड़ हम 21 कुंटल धान की खरीदी करेंगे 31 रुपए प्रतिकुंटल खरीदेंगे और जो हमारी नीती रही है उस पर जनता ने विश्वास किया यह अलग बात है कि पांस साल के लिए वो उन पर विश्वास कर गए लेकिन जब उनको यह पांस साल का अनुभा रहा तो उनको यह लगा नहीं कि शैद यह लंबे समय तक सर्वाइब कर पाए का किसान इसलिए उन्होंने हमारी नीती पर विश्वास किया पहले चीज़ दूसरा विश्व जो आपने कहा कि ट्रैबल का मामला देखे सरगुजा संभाग में हम 14 में 14 सीटे जीते हैं और बस्तर में शैद हम 12 में 8 सी सीटे जीते हैं जी तो इस प्रकार 26 में से लगब 22 सीटे जो जन्ता के आशरवास से हमको प्राप्त हुआ है देखे ट्रैबल जो है इस प्रदेश का मूल है मूल आदिवासी और ट्रैबल को हम चुनावी नजरों से यह दि देखते हैं कॉंग्रेस हमेशा दे देखती है कि हम किस तरीके से उनको तातकालिक लाप दे दे और वोट में तब्दील करके वोट बटोर के हम सरकार बना ले मुझे लगता है यदि इस प्रदेश का मूल आदिवासी है उनकी भावनाओं को समझना पड़ेगा उनको इस्थाई तोर पर हम क्या सुविधा दे सकते हैं आप साथ केवल ट्राइबल को हम यह नहीं कि उनके घर पर क्या लाप दे दे उस जगदल पूर से लेके बस्तर तक दंते वाड़ा जहां पर हमने जिला बनाने का काम किया वहां तक हम डेवलोपेंट लेके गए एजुकेशन को लेकर गए नकसल से हमने लड़ने का इमानलारी के साथ में प्रयास किया है संजे जी हम आपके साथ में लगातार अगले और एक घंटे तक चर्चा करेंगे जोड़े रहेंगे बने रहेंगे और इस आदे एक घंटे के भीतर जो हमारी चर्चा का विशह था जीत के फैक्टर्स पर इसके अलावा हमने जीत के उन हीरोज या उन चैरों की भी बात करनी थी जिन चैरों पर हम कह सकते हैं कि जीत के हीरोज बनकर उबरे हैं भारती जनता पार्टी के पक्ष में अगर ग्रैफिक्स रेडियो तो मैं चाहता हूं कि हम एक बार उन चैरों को दिखा दें कि जिनको हम यह मानते हैं कि ये भारती जनता पार् आदम आपको इनको दिखाएंगे, सरकार के मंच पर इन चेहरों की भी चर्चा करेंगे, हार की वजों का विश्लेशन भी होगा, एक छोटा सब ब्रेक, ब्रेक के बाद पूरे फ्रेश अंदाज में आपको अगले एक गंटे का पूरा अपडेट देंगे, बड़ अपडेट कि साले नौ बजे के आज पास मुख्यमंत्री स्तीफा देने जाएंगे, तस्वीर हैं, सब से पहले आपके टीवी स्कीन पर हम लेकर आएंगे, जुडे रहें, देखते रहें CRI Pump, CRI Pump, CRI Pump, CRI Pump, CRI Pump CRI Pump, CRI Pump Now sold in more than 100 countries, CRI Pumps, pumping crust worldwide CRI Pump सब कुछ आजमाया और तब मैंने माना कि सिर्फ सची सहेली ही है महिलाओं के उन मुश्किल दिनों की हर समस्या जैसे कठिंदर, अन्यमिता, खून की कमी, ठकान व कमजोरी जैसी सभी प्रॉब्लम्स के लिए नंबर वन और शधी, एवं टॉनिक अगर छोले बने तो गोल्डी छोले मसाले, जहां जाये, रिष्टे बनाएं जहां जाये, रिष्टे बनाएं गोल्डी मसाले राइपुल शहर के विकाषपुरुष, श्री प्रमोध दुबे जी को जन्म दिन की हार्दिक बधाई यहों शुप कामनाएं हम माहिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती तो अपनी सेहत से क्यों? मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमे, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुष्पा प्लास्टिक से प्रोटेक्शन नहीं लामिनेशन वाला अल्टिमा प्रोटेक्ट एक्स्टिरियर पेंट बारिश दूपर दूल को आन दो तुम जैर दो हलो हलो गाइस हम माचिस की तीली भी स्टेंडब कॉमेडी करेगे भाईया तो माचिस की तीली जाना यह क्या कर रहा है इसनी जल्दी हार मानगे माचिस की तीली जो सर कॉन्फिदेंस बचा ही खाँ इसलिए मैं प्रिफर करता हूँ माचिस के हर स्पून में है प्रोटीन, वाइटमेंस, मिनरल्स का खाँ आपको बना है हल्दी और कॉन्फिदेंस माचिस मेडी, हल्दी बॉड़ी, कॉन्फिदेंस रेड़ी स्मार्ट वो है, जो काम भी पूरा करे और किसी को पता भी ना चलने दे जैसे माइक्रोटेक जंबो, ना शोर ना धुआ, लेकिन चलाए पूरी दुनिया एर कंडिशनर, ओफिस, टूब वेल, पेट्रोल पंप, शोपिंग बॉल, सब चले बे फिक्र माइक्रोटेक जंबो, बिना डीजल का जनरेटर बारती जनता पार्टी की अद्भूद सबलता मिली और कांग्रेस के पास साल के भ्रस्टाचार, भय और आतंग से जनता मुक्त होना चाहती थी बुपेश के चेहरे को हटाना चाहती थी 36 गड़ का जितना सोशन उसने किया, जितने बैवानी भ्रस्टाचार किया, जितने घोटाले किये वो इसको 37 गड़ की जनता बहुत बारिकी से देख रही थी और मतदान में पूरी तरीके से बस्तर से सरगुजा तक बदल के दिखा दिया अब नहीं सहीबो, बदल के रहीबो, प्रधान मंत्री जी ने एक बार कहा मर गाओं गाओं का बच्चा बच्चा भी इस बात को दोहराता रहा और मतदान में वो साब दिखा कि भूपेश के चेरे को बदलने के लिए इसके सारे मंत्रियों को हरा दिया डिप्टी सीम हार गए, खुद बाल-बाल बचे है मुख्यमंत्री, निश्चित रूप से 36 गड़ में नया सवेरा आएगा, 36 गड़ में खुसाली आएगी, विकास होगा और शत्रिकड़ के डेवलप्मेंट के लिए भारती जनता पार्टी आने वाले समय में जो घोसना पत्र चारी किया है, उसका सत प्रतिशत क्रियानवन भारती जनता पत्र करेगी, जो भी मुख्यमंत्री बनेगा, पहले कैबनेट से ही वो भारती जनता पार्टी, जो घोसन पत्र के वादे हैं, किसानों से लेकर महिलाओं से युकों के उसको हम पूरा करेंगे। और पर्चाय प्राप्त करने के बाद हमारे जितने विधाय के हैं, उनसे बात करके, उनकी मनसा जाने के और उसके बाद आगे की प्रख्रिया होगी। और अब आई मद्विदेश के अब तक की बड़ी बाते बना दें पहला कि मद्विदेश में बीजेपी को प्रचंड बहुमत मिला है बीजेपी को एक सो चौसराइट सीटे कॉंग्रेस को 26 गर्ण में बीजेपी को इस्परश्ट बहुमत मिल गया है बीजेपी को 54 सीटे और कॉंग्रेस को 35 सीटे अन्य को एक रविन चौबे, अमर्जित भगत, शीव डेहरिया जैसे दिगज हा रहे हैं, कॉंटा से मंत्री कवासी लखमा, 1881 वोट्ष जीते हैं, अम्बिकापुर से डिप्टी, CMTS से देव हार गए 36 गड़ में भाजपा को अभूद पुर्व जीत मिली है, लिहासा जश्न तो बनता है भाजपा ने ये चुनाओ बीना CM केस के लड़ा था, इसलिए सब के जहन में यही सवाल कौन रहा है, क्या के 36 गड़ का CM कौन होगा कई दिगज निताओ को मुख्यमंत्री पद का दाविदार माना जा रहा है, इसमें प्रदीश अध्यक्ष अरुन साओ का नाम भी है इसके साथ ही पूर्व केंद्री राज्यमंत्री विश्णु देवसाय, प्रदीश महमंत्री ओपिचोधरी, पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंग और केंद्री राज्यमंत्री रेनुका सिंग का नाम शामिल है राजनीती के जानकारों और इलेक्शन एक्सपर्ट्स के मुताबिक बड़े दावेदारों में अरुनसाओ का नाम सबसे पहले है अरुनसाओ प्रदेश अध्यक्ष होने के साथ संकी प्रिस्ट भूमी के हैं इसके साथ ही OBC वर के कदावा नेता के तौर पर भी जाने जाते हैं वेदाक्षवी के कारण उनका दावा और मजबूत हो जाता है सियम की रेस में विश्टुदेव साय का नाम भी कम मजबूत नहीं है तीन बार BJP के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके साय संगठन के साथ सरकार में रहने का लंबा नुभव रखते हैं निर्विवाद और बड़ा आदिवासी चेरा होने के कारण उनकी दावेदारी फुकता है संगठन के बड़े नेदाओ के करीबी होने के कारण हाई कमान उनके नाम पर भी विचार कर सकता है भाजपा के प्रदेश महमंत्री तेज सरार पुर्व आयस ओपी चौधरी आला कमान की पसंद है चुनाओ प्रचार के दोरान अमिश्या इसका संकेत भी दे चुके है राजनीती के साथ ब्यूरोक्रेट का अनुभव होने के अलावा जातिय समिकरन भी ओपी चौधरी के पक्ष में है लिहाज़ा भाजपा नए विजय और नए चेहरे पर दौल लगा सकती है वैसे अनुभव की बात करें तो डौक्टर रमन सिंग लगातार 15 साल सियम पर सम्हाल चुके हैं उनके पास राज्य चलाने का पहतर अनुभव है सबको साथ लेका चलने की दक्षता और जनता के बीच लोगपरिय चवी होने से उनकी दावेदारी भी बेहद मजबूत है इसके अलावा रेनुका सिंग भी सियम की रेस में शामिल है महिला मोर्चा में महामंत्री रह चुकी रेनुका सरकार के साथ साथ संगठन में काम का अनुभव रखती है प्रदेश में लगातार आदिवासी वर्ट से सियम की मांग उठती रही है और उनका अधिवासी होने के अलावा महिला भी होना उनकी दावेदारी को पुपता करता है लेकिन अक्सर चौकाने वाले फैसले रेने वाली भाज़पा इन चेहरों के अलावा किसी दूसरे चेहरे पे मोह लगा दे तो हैरानी की बात नहीं है बिरो रिपोर्ट आईबीसी 24 कौन सा चेहरा होगा जो प्रदेश का नेत्रत्व करेगा सरकार के मुख्या के तौर पर मेरे साथ आईबीस 24 के एडिटर इन चीव रवी कांद मित्तल जी भी इस वक्त जुड़ चुके हैं पूरे दिन भर हम आपको बताते रहे और रवी जी हम दिखाते रहे अब जो सवाल है सीम फेस कौन 36 गड़ में सबसे वड़ा सवाल हमारे पास ऐसी कोई खबर नहीं है कि यहीं हो सकते हैं एक अनुमान है चुकि जो बाचीतों में बड़े नेताओं से जो हमारी बाचीत होई उनसे कुछ ऐसा अनुमान लगता है लेकिन अभी तक कोई नाम decided नहीं है एक अनुमान हमने एक लगाया है कि ये नाम हो सकते हैं और हमारे साथ BJP के संजे जी बैठे हुए हैं यहाँ पर इनसे भी हम पूछेंगे क्या पता ये कुछ हमें खबर दे जाएं यहाँ पर breaking news दे जाएं लेकिन क्या है कि BJP में ये हाई कमानी breaking news देगा कि आप कुछ दे सकते हैं हमारे चैनल पर इस समय प्राइम टाइम नौ बज़े का शो ये चल रहा है पार्टी के प्रवक्ता के नाते कुछ बता जाएं देखे रभी जी मुझे इसा लगता है जो आपने चेहरे सामने बिस्प्ले में दिखाएं है और मुझे से बहतर आपने यहां पर बताया है कि BJP क्या है और मुझे इसा लगता है देखे प्रथम दिश्या जो चीजें सामने आती है कि विधायक दल जो हमारा بहुमत के साथ में आया है और साथ ही मिकेंद्री नितत तो जो हमारा रहता है इनके सहमती से ये विधायकदल का निता چुना जाता है और बहुत कम समय के अंदर में ये सब चीज़े तह हो जाती है और वो हमारे अगली सरकार का मुख्यमंत्री होता है तो मुझे लगता है ये वही चेहरे जो आप सब लोग आकलन कर रहे हैं बोह्त सारे से चेहरे हैं कईवे बारे साथ होता भी है कि कुछ अचानक नही निरने होते हैं जो हमने अन्य प्रदेशों के अंदर में दिखा है इससे मुझे लगता है कि आज हम लोगों को बहुत बोलने की आवशक्ता नहीं है लेकिन यह तैह है कि प्रदेश के अंदर में एक अच्छा शशक्त मुख्यमंत्री होगा और पिछले पांच वर्षों में जिस सरीके से जनता से जो वादे किये गे थे गोशना पत्र के आधार पर और वो काम नहीं हुए त अच्छे तोर पर वो काम को हम प्राप्टिक्ता के आधार पर मानी मुख्यमंत्री जी के नित्तों में करेंगे अच्छे से एक मुट जाल लॉफ एलिमिनेशन अगर लगाएं तो पिछले 15 साल जब आप बीजेपी रही सरकार में तो सामान वर्ग से आपके मुख्यमंत्री रहे लेकिन जो पिछले 5 सालों की जो राजनीती है या कॉंग्रेस ने जिस तरीके से OBC या जंजाती और इन सब की बात की जंजाती जंगर्णा की बात की क्या आप आपको यह लगता है कि एक सामान ने वर्ग से यहां पर मुख्यमंत्री हो सकता है या फिर अब आप एक आ तरीके कर यह प्रणाम आया एक जातेगत जंगर्णा या फिर हम OBC की राजनिती की बात्षित करें या फिर हम इस्थानी या फिर हम इस्थानी वाद के आधार पर जो 5 पर्शों के अंदर में कॉंग्रेस ने जिस तरीके से वर्गी करन करने की कोशिश की मुझे लगता है क इन सब चीजों को यहां प्रदेश की जंता ने धता बता दिया है कि नहीं ऐसा नहीं है, पहली प्रात्मिक्ता हमारी यह है कि हमारा प्रदेश का विकास कैसा हो और गरीब कल्याड किस तरीके से जो मानी मोदीज का आहवान है तो मुझे ऐसा लगता है रवी जी, निश्य तोर पर सब सक्षम है जो आपने चेहरे यहां पर दिखाए है लेकिन केंद्री नितत्तो भविशी के राजिती आने वाले समय के अंदर में क्या होगा एक अच्छा प्रशाशन किस तरीके से चले प्रशाशिक नियंत्रन भी एक बहुत बड़ी बात होती है और कामों का क्रियानवन के सरीके से धरातल पर हो इन सब चीज़ों को पात्निकता के आधार पर करेगा तो मुझे लगता है एक बहतर मुकिमंत्री हम दे सकते हैं न कि हम जातपात के आधार पर कोई बाच्चित करेंगे अरुन साव ने जिस परिस्थिती में उनको पार्टी मिली इसके साथ बहुत से परिवर्तन हुए और पार्टी प्रदेश अध्यक्ष बनने से लेकर पार्टी के सरजीत का सहरा तक अरुन साव ये एक बड़ा फेस हैं इसके अलाबा विश्णोदेव साय जिनका जिक्र हमने अपनी रिपोर्ट में भी किया ये दूसरा बड़ा नाम है सीम पत के दाविदार तीन बार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष केंद्री मंत्री के तोर पर निर्विबाद बड़ा आदिवासी चेहरा भी और एक अच्छा तजर्बा भी ओपी चौदरी साब जिनको बड़ा आदमी बनाने को लेकर जिस तरह की चर्चाएं स्वयम अमेशा साब छेड़ गए इसके बाद अब उनका क्या कद और क्या पद होगा इसे लेकर कयासों का लंबा दोर है सिलसिला है डॉक्टर अमन सिंग जी जिनोंने 15 वर्ष तक 3 तर्म तक प्रदेश में भारती जनता पार्टी की सरकार की कमान समाली वे एक सोभाविक दाविदार नजर आते हैं उनके जेस्चर का कद का कोई दूसरा नेता दूर दूर तक नजर नहीं आता ऐसा बीजेपी के खेमे के लोग बोलते है रेणुका सिंग केंद्री मंत्री को जब चुनाव में उतारा तब से उनके नाम की चर्चा है गोमती सा एक और सांसद हैं जिनके नाम को लिकर कयास लगाए जाती रहे लेकिन इन दोनों नेतियों में से रेणुका सिंग के नाम को लिकर बहुत बड़े कयास लें रवी जी लगता है कि अरुन साओ के उसमें चुकी अध्यक्ष है तो एक स्वाभिक चोईस हम मान सकते हैं दूसरा दो नेताओं के बारे में अमिश्या खुद कह गई कि जी हम उनको बड़ा नेता बनाएंगे उसमें एक विश्नु देव साह हैं और एक उसमें ओपी चौधरी है और एक की समय में कह गई तो उसमें दिवाली भी चल रही थी तो लोगों ने कहा कि जी मैसेज कभी कटपेस हो जाता है तो वहां बोलके आए तो यहां भी बोलके चले गई तो यह और उसमें यह देखने की विश्नु देव साह है वो भी एक अच्छा चैरा है काफी पुराने नेता है बीजेपी के और ओपी चौधरी ओबी सी वर्क्स से आते हैं अच्छी उनको समझ है अपने समय के टॉपर रहे हैं वो और जब वो जब कलेक्टर रहे या लाइपूर में मिनिस्पर कमिशनर थे तब उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है उसी वज़े से उनको पार्टी लेके आई अपने साथ तो और रेनुका सिंग अगर चोईस जाती है कि किसी महिला को बनाना चाहिए और आदिवासी रोणिकर दिनुका सिंग किस वर्ट से आती है तो एक आदिवासी भी है महिला भी है अगर इस तरह क्योंकि आज हमने देखा कि जो मोदी अपना भाशर दे रहे थे उसमें उनका सबसे जादा जोर महिलाओं के उपर था और ये बात सच भी है कि चाहें 36 गड़ो या मध्यपदेश हो यहाँ पर बीजेपी की जीत में सबसे बड़ा हाथ महिलाओं का है संजे इस पर छोटा सा आप से लेना चाहूँगा कि ये मोदी जी की बात हमने सुना उन्होंने कम से कम अपने 40 मिनिट के भाशन में कम से कम 10 पसे 15 मिनिट बात केवल महिला शक्ती के बारे में बात की तो अब आप ये समझ गएं कि जो लाडली बहना योजना मध्यपरदेश में महतारी वंदन योजना है आपकी यहाँ पर कि ये एक नया वोट बैंक आपने क्रियेट किया है और इसलिए हो सकता है कि आप एक महिला फेस देदें यहाँ पर मुख्यमंत्री के रूप में देखिया आप सब लोग तो मीडिया के लोग हैं और ऐसे कयास लगाते हो हमारे तरफ परश्ण करते हैं कि कुछ निकल जाए मुझे लगता है कि महिलाओं की जो बात की मानी मोदी जी के बारे में निश्य तोर पर जो हम लोगों ने देखा है कि वर्ष दोजार चौदा से लेके आज यदि हम 2023 तक गए हैं नौ वर्ष साड़े नौ वर्ष यदि हो रहे हैं हमारे कारिकाल के तो महिलाओं को प्रात्मिक्ता देने की उनकी प्रात्मिक्ता हमेशा से रही है कि महिलाओं को किस तरीके से हम प्रात्मिक्ता दें और उसी का यह उधारन था कि आपने भागिदारी किस्तरिकें से सुनिशित हो सके यहां तक की प्रसाशन के साथ साशन और संगठन में भी बीजेपी की प्राथनिकता रहती है और मैं भी ये भी कहूंगा रभी जी और पुनिज जी कि हमने जो आकलन किया पिछले कुछ शनाओं के बाद महिलाओं का अधिकांश वोट हमारी केंदर की सरकार बनाने में एक एहम मुभी का थी जो पिछली बार 2019 में जीते थे और इस बार भी महिलाओंदान योजना तो एक सफल योजना के रूप में सामने आई है उनके 15,000 को नकारते हुए हमारे 12,000 को उन्होंने स्विकार किया खैर ये तो बीजेपी की एक विश्वश्यता थी लेकिन आप क्यास लगा सकते हैं कुछ भी हो सकता है और मानिया मिश्या जी मोदी जिसी चीज के लिए जाने जाते हैं कि ऐसे निरणा होते हैं कि जो शायद दुख समझी होता है बीजेपी को किसी को देखना पड़े तो पिश्रे जाती से आदिवासी किसी मुख्यमंत्री बनाना पड़े क्या ऐसी मजबूरी हो गई है बीजेपी की तो लेकिन उनके मुख्यमंत्री पर रहते हुए सरकार हार गई तो वैसे मुख्यमंत्री कैसे होंगे ने मुख्यमंत्री हम मैं आज वही बात बोलना चाहता हूं कि अधर्णी बुबेश बगल्दी जो हमारे प्रदेश के कांग्रेश पार्टी के मुख्यमंत्री थे उन्होंने बहुत अच्छा कार किया था हुए उसके लोगोंने 36 गड़ में OBC फेस समाज की बात साथी साथ महिलाओं की बात इस कदर उठाई कि अब आपको यह देखना पड़ रहा है कि उसका काट ढूंटे ढूंटे बीजेपी भी उसी वर्ग के फेसे में देखें हर वर्ग से एक फेस है आदिवासियों की बात आप करते र बाने वाले फेस को भी उतार दिया यह सब का सब समीकर्ण तो आप लोगों ने भी तैय किया ना तो ही देखें यहां तक आदिवासी और मुकाबले में आपे सामने आदेश को अधिवासी दिवस के दिन हटाना है एक समाने सी बात ती जिसको मुकमती जी ने का यह कोई बह पर्मुला खोजा जाता है प्रदेश में और 24 में जब चुनाव तो खास तोर पर खोजा जाता है देखें जादी का जंगंडा का बुद्धा है कि केवल चत्तिगण के इस तर का बुद्धा नहीं यह राश्टी सब का बुद्धा है हमारे साथ पुरंदर मिश्रा जी जु सबसे पहले तो आई बीसी 24 की तरफ से लेकिन अब यह बताईए कि हम जो इस समय डिसकुशन कर रहे हैं कि बीजेपी तो जीद गई आप मैजोटी में आ गए अच्छी सीटे साइद आपके निताओं ने की उतनी सीटे आपको जनता ने दे दिया है लेकिन मुख्यमंत्री क कौन होगा जरा यह बताईए आप माइक पकड़ने आप बदाईएं आपको जी चालो है चालो है एकदम चालो है देखिए बहुत कठीन प्रसन है आप मुझे बुलाए उसके लिए मैं बहुत-बहुत धन्नवात करता हूं आई बीसी परिए आपने कठीनी रदा इसलिए प तय होगा राश्टी के अध्यक और उनकी टीम जो तय करेंगे उसके आधार पर तय होता है कांग्रेस का कल्चर अलग है कांग्रेस के कल्चर में नेत्या का पसंदिद आदमी बनता है तो डिफ्रेंट पांट है अभी चुनाव हुआ है आर्गेरेट रहे हैं कल बैठके चर सरकार में लगे हैं कल जाएंगे कल बुला जाएगा बैठकी सवागत सरकार के बीच में सरकार भी बनानी साव आपको पुरणे जी क्या समझते कैसा मुख्यमंत्री बीजेपी देने वाली है इस राज ये को ये तो जनता कम से कम समझना चाहेगी ना देखी हमारे करता धरत भारत को सनातन धर्म के मार्ग से हिंदुवादी मार्ग से विश्व गरू बनाने के सिंख्रला में नरेंद मुदी जी ले जाना चाहते हैं उसी कड़ी में चत्री गड़ की जनता भारती जनता पाटी को महमत दी है और लोग चाहते हैं कि यहां जो सरकार पांच साल से जो चल रही थी उनके काम को पसंद नहीं करके उनके कान को अंजाने मन से करके महिलाओं का अपमान आदिवासियों का अपमान किसानों का अपमान युवाओं का अपमान चोटे-चोटे भच्चियों का अपमान मैं इंडारेक भू नहीं बहुं बहला फम है लेकिन आपके मंच मा बैठा हूं तो खाली में इससारा कर रहा हूं तो लोग पशाताब कि ए हम國 5 साल में इतनी अच्छी सरकार को खो दिये जो 15 साल तक अटल जी की दीवी चतिसगड को समार के सजों की हम रखे थे और आज चतिरगा इस्थिति देखी है दुर्गती ही दुर्गती है हमको फिर से सहभाई के मिला है उस चतिसगड राज को जिसमें अटल जी ने हमको प्रदान किया था उसको हम सजाएंगे समार रहे और फिर उसी तरह भारत के उन प्रमुक राज्यों की घणना मिले जाएंगे ताकि चतिसगड स्वतंतर रूप से बीचरण कर सके मानते हैं सारा प्रदेश इसको देखता है लेकिन अब हम जिसवेस की भागजी और आधिवासी वर्क से होगा कॉई महिला फेस बीच्टिक्स से होगा क्योंकि जोर मारा इसको मिंकार नहीं कर سकते रहे यह रहा है इन फैक्टर्स की तरफ आप तमाम सदस्यों का उपीनियन जाना जाएगा इसको लेकर कोई विचार आप व्यक्त करना चाहें देखे हम लोग परिख्या दिये हैं आज हम लोग उत्रिण हुए हैं हमारा और एक परिख्यक दिल्ली में बैठते हैं वो सब को वजन क परिख्यक का आलोचना करने का हैसियत हमारा नहीं है यहां आप कर रहे हैं समीक्षा और यहां बता रहे हैं बर्गों पर से लेकिन मैं चाहता हूं एक बार फिर संजे जी आप बताएं अभी जिस मुश्किल हालात की बात हम कॉंग्रेस केमे के लिए करते थे कि वहां टाउल जैसे हालात बन जाते हैं भारती जनता पार्टी एक फॉर्मूला लेकर ही चलती है और वियस है कि आप लोगों ने कुछ तैय कर रखा होगा उस फॉर्मूले के बारे में देखे पुनिज्य फिर से मैं कह रहा हूं हम सरकार बनाकर जनता की सेवा करें यह हमारी पहली प्रात्मिक्ता बीजेपी की होती है कौन चेहरा होगा कौन मुख्यमंत्री बनेगा मुझे लगता है कि शायद यह हमारी पहली प्रात्मिक्ता नहीं है कि कौन लीड करेगा जह हमारा लीडर होगा लेकिन फिर से एक बार मैं कह रहा हूँ कि देखें जैसे जिस सरी के से क्या होता है ये मुख्यमंत्री पत्की लड़ाई का इदी विशाय निकलता है ना तो देखें क्या हुआ मैं उलेक करना चाहूंगा जरा बड़ा दिल्चस्प है कि 2018 में तो मैं हमेशा कहता हूँ कि 2018 में भी कॉंग्रेस की सरकार नहीं आती एक शड़ें तर रचा गया मैं हमेशा बोलता हूँ गुष्णा पत्र के आधार पर तमाम प्रकार के बादे की वो बादे पूरे नहीं हुए उसका परिणाम जंता को भुगतना पड़ा उनका परिणाम कॉंग्रेस को भी भुगतना पड़ा अब देखिया ऐसा है कि सरकार बनने के बाद भी चार मुख्यमंतरी उन्होंने एक प्रकार से प्रोजेक्ट किया था चारों तरफ से और पांस साल तक यहीं चलता रहा कि ढ़ाई साल इसके बाद कौन बनेगा कौन किसके साथ में है और सरुजा जहां से मैं आता हूं संभा में थे वो कहते थे के हमारे मुद्णों को कभी किसी न उठाय ही नहीं हमारे केवल मुख्यमंतरी की बात होती रही तो मुझे लगता है कि बीजे पी इस बात को समस्ती है हम सरकार Бनाकर जंदा की सेवा करें घूशना पत्र पर आमल करेंगे यह हमारी प्रतिंटंग कि रति अभी आप यह जो discussion देख रहा हैं चेहरों और options के बारे में तो पार्टियां विचार करती हैं Congress ने भी विचार किया वहीं से एक तरह का द्वंदुभी पार्टी के भीतर शुरू हो गया अब भारती जन्ता पार्टी है पर उसके और आपके बीच में एक फर्क जो दूर से नजर आता है बाहर से नजर आता है कि वहां बाकी की सारी चीजें पब्लिक डोमेन में आने से पहले चीजें सुलज जाती है और अब किस तरह का फेस चाहिए प्रदेश को कौन बहतर नेत्रत कर सकता है किस अंचल से वो होगा कितनी बड़ी उसकी विक्टरी है इन सब को भी ख्याल रखा जाएगा पनीजी जेजे की संया मायी ने बताया कि किस तरह की फटाक या चेहन क्या पर विरतान बारती जनता-पाट醂 को कौंगरेस में होता है मैं कहते हो हो कि आंगरेस पार्टी में जो भी प्रक्रीयत है होती है मुख्मत्री चैन की विदायक दल के में तेयन होता है उसके बाद नाम हाइक मांद को दियता है है कमांद तया करता है और टिया स्युदे के उपमुकमत्री मनने की जो चर्चाय भारती जन्ता पार्डी पूरे पांस स साब भी बोले रही बात भारती जन्ता ने यहां पर मैं आप लोगा ने यह कोई अपवा नहीं ती यह बात तै हुई थी कि दो साल टिया सिंग्देव बनेंगे आजे समय पर भुपेज भगेल बनेंगे और चूकी सरकुजा ने टिया सिंग्देव के चेहरे पर पूरी 14 की चुदा सिट के भेजी थी आपने नहीं बनाया आज आप की चुदा सीटे हार चूकह थो गlorं करने है खांप पर प्रवाइब भाइब भारती जंता पार्टी के मुक्मंतरी चैन का मेरे भुजे तो यह पुरा विश्वात चाहे पुरेंदर मिश्चर जी आपको बताई प्रवाइब भाइब भाई आपकी सरकार बनीगे आप लोग को बहुत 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 बताई शुपकान आप काम खरें लेकि आप कया जो पद्दिती है हाई कमान नरेंद मोधी जी पदाद रती जो तै करेंगे वही होगा कोई लोग तादि पर डाली निनी यह बात भी मैं साथ में कहता हूं कि बीजेपी भी आप ही के पत्चिन पर चल निकली है कि जो ना मुपर से आता है जाता है पुरंदर मिश्रा जी एक चोड़ा सा कुमेंट आपका अपना अनुभाव इतना लंबा रहा है इस प्रदेश को कौन बहतर समाल सकता है जिन चेहरों काम जिक्र कर सकते हैं इसके बारे में जनता और कारिकरता आपके समर्थक भी आपसे बात करते होंगे आप उनसे कोई बात करेंगे इस बारे में देखेए पुर्ने जी हमारे शववन सेट में हम लोग जीत रहें जी किसी विधायक में से ही हमारे नेता जो संसर्दी दलताय करेगा विधायक जो तैकर आदमी बनेगा अभी कोई ऐसा मुद्दा हमारे जिहन में नहीं है मुख्यमंत्री का फेस कौन होगा यही सबसे बड़ा मुद्दा होता है मुख्यमंत्री एक विक्ति हमारा मैंडेट और उसके बाद सबसे बाद एकी फेस है भारत देश का एकी फेस है नरेत मुद्दी जी का उनीकी पेसे हम चुनाव लने है अरे तो मुख्यमंत्री दोड़ी ना बनेगे पुरंदर जी वो यही चीजी संसेदी दल जो तय करेगा विधान सबागे हमारे सदेशी जो तय करेगा उसके याधर पर यहां पर यही होता है चलिए हमने 36 गड़ के उन तमाम पॉसिबल चैरों की उन संभावित चैरों की उन निर्णाय चैरों की चर्चित चैरों की बाचीत की जो हो सकते हैं 36 गड़ में अगली सरकार का फेस बने हो सकता है कि अगले कुछ गंटों में उनके शपत का कारक्रम तै कर लिया जाए प्रक्रियागत बात करें तो विधायक दल की मीटिंग होगी उसमें जो कुछ मी निर्णाय होगा इसके बाद दिल्ली से एक फैसला आएगा बाकी एक और ये एक चलन रहा है कि जिनको भी ये जिम्मेदारी मिलने बाली है संभवता शायद उन तक वो संकेत मिले हों तो मध्यप्रदेश में भी जो प्रचंड बहुमत वाली बीजेपी की सरकार पुना बनेगी जो अपनी सत्ता को बचा पाए है तो क्या वहाँ पर कोई फेस बदल सकता है और अगर ऐसा है तो संभावित चेहरे कौन से हो सकते हैं बात करेंगे एक चोड़े से ब्रेक के बा CRI Pumper, CRI Pumper Now sold in more than hundred countries, CRI Pumps, Pumping Trust Worldwide ये सब क्या है? शुनाया और शिवा शिवा? अर फिश? शुनाये तुम तुनोंने कार बनाया है? हा, पिंक बनाया है? घर के निव में क्या लगता है? हमारा प्यार प्यार में कमजोवो TNT का बार होगा रॉकेट से इनलेकर हमने तो एक दम सॉलेट TNT बार लगाया है अघक, रुंटा स्टील TNT बार जंक से न माने हाँ रुंटा स्टील TNT बार है बिल्कुल हाइड़े हमें आरोग्यवर्दक और श्रदेश्ट आहार शनमुखा एग्रिटेक से ही मिलता है, शनमुखा एग्रिटेक करता है अध्भुत, हर फसल हो जाए महा अध्भुत। अगर छोले बने तो गोल्डी छोले मसाले, जहां जहाएं, रिष्टे बनाएं। सब कुछ आजमाया, और तब मैंने माना कि सिर्फ सची सहेली ही है। महिलाओं के उन मुश्किल दिनों की हर समस्या, जैसे कठिंदर, अन्यमिता, खून की कमी, ठकान व कमजोरी जैसी, सभी प्रॉब्लम्स के लिए, नंबर वन उशधी, एवं टॉनिक। Now sold in more than 100 countries, CRI Pumps, Pumping Crust Worldwide. गला क्या? No, sir. जला क्या? No, sir. तीमक बोरर से कुछ हुआ क्या? No, sir. Action Tessa का Boiloboard है Fire Retardant, Boiling Water और Borat Termite Proof. Action Tessa का Boiloboard, सबसे बहतर, सबसे मजबूद. राइपुर शहर के विकाश पूरुष, श्री प्रमोद दुबे जी को जन्म दिन की हार्दिक बधाई, यहों शुब काम नाए. विनीद, अविने दुबे, महामंतरी राइपुर शहर जीला कॉंग्रिस कमेटी. हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती. तो अपनी सेहत से क्यों? मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमे, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती हैं. इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुश्पा. कोई भी MCB या वायर लगाने से ऐसा आपके घर के साथ भी हो सकता है. इसलिए लगाएं सिर्फ Microtech MCB और वायर्स, जो आपको बचाएं शॉर्ट सिर्किट, ओवरलोड और शॉक से. C.R.I. Pump. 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 Now sold in more than 100 countries, C.R.I. Pump.s. Pumping Crust worldwide. हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती. तो अपनी सेहत से क्यों? मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमी, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती हैं. इनका जवाब है नमबर वान टॉनिक हेम पुश्पा. हमें आरोग्य वर्दक और श्वादेश्ट आहार शनमुखा एगरी टेक से ही मिलता है. शनमुखा एगरी टेक करता है अध्भुत हर फसल हो जाए महा अध्भुत. गला क्या? नो सर जला क्या? नो सर दीमक बोरर से कुछ हुआ क्या? नो सर पिल है या मूल है पतन जली चवन प्राश है CRI Pump CRI Pump CRI Pump CRI Pump CRI Pump CRI Pump Now sold in more than 100 countries CRI Pumps Pumping Trust Worldwide शिवराज सिंग चोहान जोती रादित सिंधिया नरेंद्र सिंग तूमर कैलाश विजय वरगी प्रहलाज सिंग पटेल या फिर कोई और आखिर कौन होगा मध्यप्रदेश का मुख्यमंत्री MP में सारी राजनितिक पंडितों को जुठला कर बीजेपी प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाने जा रही है लेकिन सत्ता की कमान किसके हाथ में होगी ये सवाल बड़ा है स्वभाविक रूप से शिवराज सिंग चोहान CM पत के सबसे बड़े दाविदार है चार बार मुख्यमंत्री पत समाल चुके शिवराज ने सत्ता विरोधी लहर के दावों को दरकिनार कर प्रचंड जीत हासिल की है लिहाजा CM पत की पहली दाविदारी उनकी ही बनती है CM शिवराज सरल, सौम्य और सहथ छवी के साथ आधी अबादी के बीच बेहद लोग प्रीय है हाला कि अगर इस बार BJP हाइकमान ने किसी नए चहरे को मौका देने का मन बनाया ऐसे में जो नाम चर्चाओं में सबसे उपर है वो है जियोति रादित सिंधिया आक्रमक तेज तर्रार इवा होने के साथ वो मूदी और संग की पसंद के तौर पर उभ्रे है सिंधिया ने BJP की रीती नीती को सहजता से अपना लिया और श्वेत्र में उनकी जबरदस्ट पकड़ है नरेंद्र सिंग तोमर भी मुख्यमंत्री पत के दाविदारों में शुमार है चुनाव प्रबंधन समीती के संयोजक और केंद्री मंत्री होने के बावजूद उन्होंने चुनाव लड़ा सवर्णू का बड़ा चहरा संयमित, संतुलित, बेदाग छवी उनकी दाविदारी को मजबूत कर रहा है इस रेस में कैलाश विजय वरगी भी शामिल है, कुशल प्रबंधक और पर्फॉर्मर होने के साथ ही उन्हें सरकार और संगठन का लंबा नुभाव है वोटर की नब्ज अच्छे से समझते हैं और हाई कमान की गुड़ बुक में शामिल है प्रलाद सिंग पटिल की दावेदारी भी दमदार मानी जा रही है वाजपेई से लेकर मोधी सरकार तक में मंत्री रहे प्रहलाद OBC की सबसे बड़े नेताओं में से एक हैं उन्हें पार्टी ने जिस भी किसी सीट से लड़ाया वहाँ जीत हासिल की इसके साथ ही विधाईकों में उनके नाम को लेकर कोई विरोध होने की आशंका भी कम है इसके अलाव अभी कई नेता हाईकमान की करीब हैं और सियम पत की आस लगाए बैठे हैं अब इंतजार हाईकमान की फैसले का है इलेक्शन डेस्क आईबी सीटनिफू तो चार राज्यों के नतीजे आये और इसमें सबसे बड़ी जीत भारती जनता पार्टी की जिस प्रदेश में हुई उसमें अल्रेडी तीन से ज्यादा टर्म तक भारती जनता पार्टी की सरकार रही यह हम इसलिए कह रहे है क्योंकि 18 में मेंडेट कॉंग्रिस पार्टी के पक्ष में तोड़ा ज्यादा रहा सरकार बनाई फिर 2020 में पांसा पल्टा वापस से मुक्यमंत्री शिवराद सिंग चोहान बने और अब चौती टर्म के बाद में क्या अस्तिती मध्य प्रदेश में है इतनी प्रचंड 164 सीटों के साथ शांदार तरीके से जो पार्टी को जनादेश मिला है तो अब इसमें जीत का सहरा किसके सर होगा ये एक सवाल जिस पर हमने पिछले आदे गंटे बात की लेकिन उससे बड़ा सवाल कि अब प्रदेश का मुक्या कौन होगा वर्तमान में शिवराद सिंग चोहान सबसे मजबूत चवी के साथ में अल्रेडी प्रदेश के सामने है देश के सामने है लेकिन कई बार कलेक्टिव लीडर्शिप की बात कहकर इस पर क्या एक संशय का बिंदू लगा हुआ है हमारे साथ में इस वक्त आईवीस 24 के आईटरेंट चीफ रवीकान मित्तल जी लगातार जुड़े हुए है देखे पुनीत ये बात सच है कि शिवराज सिंग अभी मुख्यमंत्री है उनके लेकिन उनके नेतरत्व में चुनाव नहीं लड़ा गया जो बीजेपी की तरब से ये कहा गया कि एक सामोहिक नेतरत्व में ये चुनाव लड़ा जाएगा इसलिए ये सवाल उठाए अगर स्वाभिक रूप से देखें तो वो मुख्यमंत्री है 18 साल से वो उस प्रदेश के मुख्यमंत्री है और अगर हम ये जो जीत हुई है जो इतनी भारी बंपर जो जीत हुई है बीजेपी की उसका एक मुख्य कारण शिवराज सिंग चौहा लेकिन चुकी चुनाव से पहले उनके चेहरे को प्रोजेक्ट नहीं किया गया था ये नहीं कहा गया कि शिवराज के चेहरे पर हम चुनाव लड़ रहे हैं ये कहा गया कि हम कमल के साथ चुनाव लड़ रहे हैं कमल के फूल पर चुनाव लड़ रहे हैं उनका candidate कमल है या म बोदी जी का चाहरा है तो ये सवाल उट राए कि जी अब तो आप जीद गए तो अब कौन मुख्यमंत्री बनेगा इसलिए हमने ये options निकाले हैं लेकिन सबसे मजबूत दावेदारी अभी भी शिवराज सिंग चौहान की है एक बड़ी बात जो पूरे कैंपेन में आप स्वयम गए थे भारतिय जनता पाटी के कैंपेन को भी देखा था आपने मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान के साथ हमने आपको कैंपेन का हिस्सा बनती और दर्शकों को भी दिखाया था एक अपडेट अभी दे देते हैं हमारे साथ में पंकत चौतरवेदी साब भारतिय जनता पाटी के बड़े ही तरकशील निता हैं वो इस वक्त जुड़ गए हैं पंकत जी पहले तो आपको बहुत सारी धेर सारी बदाईयां चार में से तीन स्टेट और सबसे बड़ी जीत आपकी मध्यप्रदेश में जबकि संशय बहुत सारे जुटाए जा रहे थे सीएम फेस पर चर्चा कर रहे हैं रभी जी आपने केंपेइन किया था और एक कनेक्ट की बादचीत की और अब हमारे साथ में पंकत जी भी जुड़ गए हैं पंकर जी आपका स्वागत है और आपको बहुत बहुत बदाया कि एक बार फिर आपने मध्यप्रदेश को जीत लिया है हम बात कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री कौन होना चाहिए चुकि आपने चुनाव से पहले किसी को प्रोजेक्ट नहीं किया था और आपने सामुईक निर पाला शिवराज सिंग्जी ही रहेंगे या कोई और नया चहरा भी हो सकता है रवी जी सबसे पहले तो आपको और पुनीची को बधाई देने के लिए भारतियनता पार्टी परिवार को मध्यप्रदेश की जन्ता जनारदन का राजिस्थान का छत्य जर्लका तेलेंगाने का सबका आभार आपने सवाल पूछा मध्यप्रदेश ने मुख्यमंत्री कौन होगा तो रवी जी उत्तर बहुत सिंपल है भारतियनता पार्टी का कोई कार करता है मध्यप्रदेश का मुख्यमंत्री होगा और भारतियंता पार्टी में रवी जी उस प्रकार की प्रक्रिय पद्दतिनी जैसी बाकी राड़ेंदिक व्यवस्ता में होती है और जैसा आप अभी चर्चा में पूरी जी से बाच्चीत कर रहे थे कि पूरा चुनाओ कलेक्टिव लिडर्शिप के आधार पर साम्योग नितिवत के आधार पर लड़ा गया नाम कमल पहचान कमल निशान कमल इस भाव के जो मूल भाव वातियंता पार्टी जैसी जैसी बाड़ेंदिक व्यवस्ता पार्टी के केमे को हम दे देए ओपी चौधरी साब जो कि आज बंपर जीत रायगर में आसिल कर चुके हैं वे आज ही रात में ही आएंगे रायपूर ये इस वक्त का पहला अपडे और उनको फोन आ चुका है अमिशा साब का कल सुबह वे दिल्ली रवाना होंगे ये खबर फ्लेश हो रही है ये इस वक् का आदे घंटे का प्रोग्राम देखा होगा उस पांच नामों में एक नाम ओपी चौधरी का था हमने डिसकस किया था कि उनका क्यों नाम है इसमें क्या उनका संभावित नाम हो सकता है अमिशा उनको पहले ही एक सर्टिफिकेट देके गए थे कि इसको जिता और मैं होती है वो हमेशा होती नहीं है जो हमारा अनुहब रहा है पिछले 10 सालों में कि बहुत ही सर्प्राइजिंग होता है और हो सकता है कि आपको अभी पता लगे कि पांच लोगों को और बुलाया है तो यह अगर हो सकता ही आपको पता लग गया हो पांच लोग और बुलाया ह तो यह मैं अपने रिपोर्टरों से कहुँआ कि मुस्तेद रहें और कि इनको बुलाएं वो भी बताएं पुखता ही ब्रेकिंग पहुंचाने की जो देखिए अभी जो पुखता ब्रेकिंग है पुखता खबर है कि फोन आ गया मिशाजी का राइगर से पहुंचिए राइप पर जो पूरा प्रदेश कर रहा है और देश कर रहा है कि क्या वही फेस होंगे या बदलेंगे पंकर जी आपने प्रक्रिया की बात की लेकिन कई सारे सभाविक नाम उभरते हैं या समर्थक उनके बारे में आपके चेमे में चर्चा करते हैं नरें सिंग तोमर जी का नाम लिया ग्वालियर चंबल से सत्ता पल्टी थी 2020 में और सिंधिया जी का नाम भी बड़ी तेजी से और जोर-शोर से लिया जाता रहा है इस पर आप कोई कोमेंट करेंगे देखे पुनीच जी भारतियंदा पारटी में कार करता इन विश्यों पर चर्चा नहीं करता ये मीडिया के मित्रों का अधिकार है उनका कारश्वेतर है कि वो संभावनाव पर तलाश करते हैं जैता अभी रवी जी बोल रहे थे कि और तलाश ही है कि किया किसी और को करता निश्चिंत भाव से हैं कि जहन के पास से एक बड़ी जीत हासिल करी है और जो संकल पत्र में हमने मद्धेप्रदेश में राजिस्तान में चत्रीगण में जो दावा किया है उन दावों की पूर्ती तयारी करने की बड़ी योजना है उस पर काम करना है रुपए तेनुपत्ता सताइस सो गेहों इकरतिसो धान के मूल की बादशीत करना है हर जिले में मिल्डिकल कॉलेज की साफ़ता की बात है हर अब यह देखिए ने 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 यह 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 बाते चुनाव हो चुका है यह वादे आप कर चुके हैं और जनता अब यह वादों को के वोट देने लग गए यह भी प्रूफ हो गया है लेकिन मुझे एक चीज़ बताईए इमानदारी से बताईए आप जिस नेता के साथ बीजेपी में आए उस नेता की क्या हिस्थिती है क्या वो मुख्यमंत्री बन सकते हैं आप तो कॉंग्रेस में थे उन नेता के साथ आ पर देल बीलरशिप जो है यह यह जो है यह कांग्रेस के पॉलिटिकल कलचर भारतियमता पार्टी में तो लीडर्सिप है कलेक्टिव लीडर्सिप है और वर्क कलचर है काशा करक्ता देव दूरलब कहलाता है और सिंदिया जी ने और बाकी सब बीजेपी के उन आमों जिन पर आप अक्षर बात्चीत करते हैं, इस पर बात करें सबने यही कहा कि संगठन तय करेगा तो कोई डील नहीं है और आज भारतियंता पारटी में रवी जी इस पर कोई संद्य नहीं है कि मेरा सिंधिया जी से विशे शनुराग है और मैं उनके साथ भारतियंता पारटी में आया और आज प्रभबक्ता के नाते काम कर रहा हूँ पर भारतिन्था पाल्टी में आने के माके रवी जी सिंदिया जी का यही भड़त्य 노ाइब,, न करते हैं मैं मद्ध्वरत्य सव debatt j मैंEr आपसे भी पूचूंगा और पंकat जी उप्छूंगा दरसल जहां तुर आप सत्ता पक्ष में होते हैं वह है सवाल ही नहीं सवाली नहीं होता सरकार के मुग्एया ने बैतर काम किया पहले से ज्यादा मतों से और सीटों से अगर आपको विजए प्रदान की तो जाहिरे सरकार की कामों पर मोहर लगी और सबसे सुभाविक और प्रबल दावेदार वही CM फेस होंगे जो अल्रेडी CM बने हुए है फिर ये प्रश्ण उठा ही क्यों उठाया ही क्यों जा रहा है ये अब ना कहिएगा क्या मीडिया उठा रहे हैं क्योंकि हम ये चर्चाओं से ही जो नामाय उन पर बातचीत कर रहे है क्योंकि किसी को प्रोजेक्ट नहीं किया था ये सवाल इसलिए उठा है ये सवाल इसलिए उठा अधार को दे सकता है पुनी जी शिवराज जी और नोनने क्या उत्तर दिया कि भारती जनता पार्टी संगठन्ता करेगा कि मद्धिप्रदेश में विदायक दल के निता के तोर पर मुख्यमंत्तिक रूप में कौन सा भारती जनता पार्टी का कारकरता इस दायत को निर्वान करेगा तो अभी आउसर और समय दोनों शेष हैं आने दीजे इस्तिती को इस पर स्थोने दीजे दिन दो दिन में वारती पार्टी संगठन इस्तिता इस पर स्थ करेगा हम एक भारी जनादेश के साथ जन्म क्रिपास से जनता के बीच में हैं तो जैसा मैं उलेक कर रहा था कि जो हमारी योजना है मत्तुरिश को विक्षी से स्वर्णने में लेकर जाने की लेकर जाने की अच्छा प्रवक्ता और गेस्ट हमारी टीम ने दिया है मौके की बात है कि अगर सिंधिया जी को पिछली बार देखें जब कॉंग्रिस पिछले चुनावों में उन्होंने बहुत मेहनत की और पूरा मेडिया या सब इस बात को मानते हैं कि अगर पिछली बार कॉंग्रिस की जीत हुई थी तो उसमें सिंधिया जी का बहुत लेनेता आपका जो कॉंग्रिस का उस समय हाई कमान या इस समय का हाई कमान उसके एकदम ब्लू आइट बॉई थे और लोग समा में रहे लेकिन उनको अठारा महीने बाद पाला बदलना पड़ा पड़ा मलाल तो यही था ना कि इतनी महनत की और मुक्यमंत्री नहीं बनाया अ कि मैं मैं रवी लगता है गलत समय पर डिवेट में आगया सुबह यह दिन को कभी आ जाता तो शायद किसी और विशेपर बात होती ही तो आपके जाब तो शायद में उपीड थू पर मैं उपीड समय पर नहीं आया नहीं तो रवी आपका देकि सिंधिया जी ने भारती इं कि पूरी कर रहा था कि सिंधिया जी बोलें बोलें आप बोलें कर लें बात मैं बात पूरी करूँ पूरी जी कुछ मैं मैं सिर्फ आगरे कर रहा था कि सिंधिया जी ने कभी मुख्य मंत्री को लेकर बात नहीं करी थी और इस बात में भी कोई संद्य नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी सिंधिया जी के साथ थी पिछले बार तब मध्य प्रदेश में क पार्टी पार्टी के साथ हैं पर सिंधिया जी ने कॉंग्रेस पार्टी में भी यह नहीं कहा कि यह मुख्यमंत्री पार्ट के लिए बनना चाहते हैं पार्टी पार्टी के लिए बनना चाहिए और उन्होंने और बाकी 22 लोगों ने कॉंग्रेस पार्टी की मेंबर्शिप छोड़ी जनता के बीच गए और वापिस लॉट कर आए तो तब भी सिंधिया जी ने मुख्यमंत्री पत की बात नहीं कह रही थी और आज भी नहीं कर रहे हैं सिंधिया जी भारतियंता पार्टी के नेता कार करता है और जो भारतियंता पार्टी कहेगी वहीं समयता करते हैं एक और बड़ी वज़े आपने अपनी चर्चा में उस विशय को ला दिया इसलिए मैं पूछ रहा हूँ एक बड़ी वज़े ये भी है कि जब आपके तीन-तीन केंद्री मिनिस्टर एक तरफ प्रभारी की भूमी का चुनाव में निभाते हैं और एक-एक सीट के उपर स्वयम उतार दी जाते हैं केलाश विज़े सरीके नेता वो जहां इंदोर से खुद पहला रियक्शन उनका था कि मैंने तो खुद एक्सपेक्ट नहीं किया था वो भी चुनाव मैदान में आते हैं वो भी बंपर जीत आसिल करते हैं तो फिर एक सुभाविक सवाल उभरता है कि केवल एक सीट के लिए तो नहीं होगा आला कमान ने केंद्री नेत्रत्व ने बीजेपी संग्ठन ने कुस्तो सोच करके इन नेताओं को इन बड़े फेसेस को आगे किया इसलिए कयास और चल पड़े ने पुरी जी कयास का काम कयास होती ही चलने के लिए और हमें उस पर अपत्ती भी नहीं हो वो तो विशलेशन का चर्चा का विशाई मीडिया का है लेकिन भारतियंता पार्टी में कोई कयास का सिर्थ प्रक्रिया नहीं है भारतियंता पार्टी में हर जख्ती मूलता कार करता है तीन केंजरी मंतریों को बाकी चार सांसदों को कैलाज जी राष्टि माश्रचीव को संगठन ने भारतियंता पार्टी ने कहा कि आप सब को विधान सबा चौनाओ लड़ ला तो आज सब विदान सब चुनावा मैदान में कल संगठन कोई नया दाइद निर्दारित करेंगा उसका निर्वान करेंगे किसी कारकरता को मुख्यमंत्री के दाइद मिलते है किसी को मंत्री के किसी को सांसत के हो दान मंत्री जी भी एक कार करता है अमिशा जी भी एकार करता है गड़ा जी भी एकार करता है वीडी शर्मा जी भी एकार करता है पर इन कार करता हो को संगठन में जो दाइब उसका निर्वार करते है इसके पहले कोई और अध्यक्षत है कल कोई और अध्यक्ष होते है तो यह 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 उसको पास करेंगे लेकिन क्या यह बता सकते कि मद्ध प्रदेश में चुकि शिवराज सिंग तो एक OBC का फेस हैं क्या कोई समानी व्यक्ति जो समानी वर्ग का हो वो मुख्यमंत्री बन सकता है चुकि आदिवासी OBC भारी संक्या में वहां पर हैं तो उसी वर्ग का मुख्य परदी क्या बोलती है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास अचलिया इस वक्त बड़ी खबर बड़ापडेट दे रभी जी अपने दर्शकों को राजभवन पर रुक करते हुए मुक्यमंति भूपेश पगेल इसकी तस्वीरे हम को मिलने लगी है जैसा हमने आपको बताया था कि समय थोड़ा बदला है समय थोड़ा परिवर्तित हुआ है और ये माना जा रहा है कि स्थीफा सौपने के लिए राजभवन का रुक मुक्यमंतिरी भूपेश पगेल कर रहे हैं भूपेश कैबिनेट के साथ मंतिरी चुनाओ हारे आज कार हमारे साथ जुड़का है सीधे उनके पास लिए चलते आपको सौर अब अपडेट दे हैं चुनाओ परड़ामा है उसमें कॉंगरस की हार हुई है और बीजेपी की जीत हुई है तो ऐसे में मुक्यमंतिरी भूपेश पगेल सबसे पहले जब एक समय आता कि साथ बज़े आएंगे लेकि उसके बाद जो है अभी का समय जो हो रहा है अभी मुक्यमंतिरी भूपेश पहुचे हैं और निश्ची तुरुप से अब जो कॉंगरस की विधायक विधायकों की जीत हुई है उसकी हो सकती है कि अगले एक दो दिनों में बैटा खोल लेकिन अभी की बड़ी ख़बर यही कि मुक्यमंतिरी भूपेश पगेल इस्थीपा सौपने के लिए पहुच ग करेंगे और इससे पहले कि आप जो है हम जो सुसील अनन सुकला जी से जानना चाहेंगे सीएम साब पहुचे हैं आने वाले समय में कॉंग्रस विधायकों को लेकर और क्या तई आरिया आप लोगी अभी तो आप चुनाव परिणाम आये हैं तो विधायक अपना अपना प् पुरी प्रक्रिया होगी लेकिन अभी की खबर यही है और जैसे कि आपको याद होगा कि जब 2018 में बीजेपी की हार हुई थी तब भी जो है पुरू मुख्यमंतरी जो डॉक्टर रमन सिंग जो आये थे और उन्होंने अपना इस्तिपा सोपा था और अभी जो मुख्यमंत बिल्कुल सही बात है सौरप यह हम अपने दर्शकों को बता दें कि यह सवाविक एक प्रशासनिक प्रिक्रिया है कि जो सरकार मेंडेट खो देती है उसके मुख्या को इस्तिफा देना पड़ता है बलकि उसी मुख्या को नहीं अगर चुनाव होने के बाद अगर जो पार करते हैं जो विनिंग पार्टी होती है और उसको फिर मुख्यमंत्री की शपत दिलाई जाती है चाहे वो पुराना ही आदमी दुवारा से चुन लिया जाए लेकिन यह के प्रशासनिक प्रिक्रिया है जिसमें की एक मुख्यमंत्री जो सिटिंग होता है वो चुनाव की नत कर सहिंता जब लागो हो जाती है तो वैसे भी जो मुख्यमंत्री होता है वो केर टेकर हो जाता है हमारे साथ में इस वक्त यह इस अपडेट पर तो बारी नजर है जैसे ही सीम साब बार निकलेंगे स्तीफात देने के बाद में उनसे हम चर्चा करने की कोशिश कराएंगे लेकिन इस वक्त चर्चा चिड़ी थी मध्य प्रदेश में अगला सीम कौन इसको लेकर संभावित फेसेस के हम बात करें पंकत जी के साथ हमारे साथ राकेश यादर साब कॉंग्रेस पार्टी से भी जुड़े हैं राकेश जी चाहते हुए कि आपके पास थोड़ा देर से मैं आ रहा हूँ आप बताईएगा मुख्यमंत्री कैसा हो जो इस प्रदेश को समाले हलाकि इस वक्त जो कॉंग्रेस की मनोस्तिती है इसमें कमलना जी अपनी सारी बातें अलड़ी कह चुके हैं किस तरह का फेस है जो प्रदेश को समाल पाएगा आपको लगता है देखिए भारती जद्धा पार्टी की तरफ से तो कोई चेरा था नहीं मुख्यमंत्री का अब क्यूंकि जन्मत उनको वोट मिला है मद्दाताओं ने चुना है और काफी उम्मीद के साथ भारी बहुमत से चुना है तो ऐसे समय में एक ऐसा चेरा मुख्यमंत्री का आना चाहिए प्रदेश में जो अपने आप में गरीबों की दलीतों की आदिवासियों की बेरोजगारों की जो उम्मीद हैं जो तीस लाग से ज़्यादा बेरोजगार है मद्देश में उनके लिए रोजगार के आउसर समीशा करने से पता चलेगा जो जनादिश मिला है उसका हम संबाल करें जो चतिस गडिया वाद को लेकर आप आगे बढ़ेते कल्चर पे और सारी चीजों पे लेकिन उस पर भी सबलता नहीं मिल पाई देखिए वो तो समीशा करने से पता चलेगा लेकिन अभी जनादिश स्कार्दी जनता पार्टिक मिला है और मैं उनको बढ़ाई देता हूँ पुनित ऐसा लगता है कि उनको देख के कि शौक में है थोड़ा क्योंकि उन्होंने ऐसा एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वो यह चुनाब हार जाएंगे मैं उनके साथ उनके साथ भी मैं चुनाब प्रचार में हापे गया था तीन-चार समाएं मैंने देखी थी और काफी अची थी भीर उसमें थी और उनको काफी विश्वास था यह पूरा विश्वास था कि वो यह चुनाब जरूर जीत जाएंगे लेकिन यह जो उनको अभी देखा है आज पहली बार वो मीडिया के सामने आये हैं सुवे से मीडिया के सामने नहीं आये यह बड़ी हार उनकी यहाँ पर हुई है उनके ही नित्रत में चुनाव रड़ा गया था यह बात जरूर है कि उनको चहरा प्रोजेक्ट नहीं किया था यहाँ पर कॉंग्रेस ने लेकिन यह उन्होंने ऐसा लगता है कि काफी इसको पर्सनल लिया है और काफी शौक्ड है वो बिलकुल आप ठीक पहुचा आती रहेंगे देखिए मैं यह लास्ट हमारा बुलेटिन था यहाँ से मैं अपनी सारी टीम को जो यहाँ पर मौजूद है और जो ऑफिस में मौजूद है उन सब को मैं बहुत धन्यवाद करता हूँ यहाँ पर सारे दर्शकों का मैं यहाँ धन्यवाद करता हू कि आप हमसे लगातार 32 घंटे तक लगातार जुड़े रहें सारे अपडेट हमारे पास बहुत अच्छा रिस्पॉंस आया पूरे राजे से 36 गर से मद्ध प्रदेश से और यह खासकर जो आप देख रहें यहाँ पर हमने आप लोगों के लिए इस सबसे बड़ा जो लोग बेक मिला और अब हम यहाँ से फाइनली साइन ओफ करते हैं आप सब का धन्यवाद करते हैं कि आप हमारे साथ जुड़े रहें पर अपर उनहों को कर अपनी बाद गीनि राज आप ज आपकार यहाँ परूप जयाराए नहीं अन्युदक्रा जाप मश्चरेश काणिश्य कर से अरई विल्दुक्राइपूज एशल्ड़ नहीं कोरिश्य कोव्या रांद कियुद। शिवाव अरफे? शुष तुम दुनों ने गर बनाया है यह पिंक बनाया है गर के निव में क्या लगता है हमारा प्यार प्यार नहीं कम्जो टीम्ट का बार होगा राकेट सिंग अरफे में थे खाम ने तो एक्दम सॉने टीम्ट बार लगाई हमें आरोग्य वर्दक और श्वादेश्ट आहार शन्मुखा एग्रिटेक से ही निलता है शन्मुखा एग्रिटेक करता है अध्भुत हर फसल हो जाए महा अध्भुत हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती तो अपनी सेहत से क्यों? मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमी, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुश्पा अगर चोले बने तो गोल्डी चोले मसाले जहाँ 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 रिष्टे बनाए जहाँ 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 रिष्टे बनाए गोल्डी मसाले CRI Pump CRI Pump CRI Pump CRI Pump CRI Pump CRI Pump Now sold in more than 100 countries CRI Pumps, Pumping Trust Worldwide Cri Pump Action Tessa का HDHMR भोड चाहिए वो हरे भोड निकाल दे भाई पर यह तो Action Tessa का HDHMR भोड नहीं है सारे हरे भोड एक जैसे ही होते हैं हम बैठे हैं ना क्या यह दीमक बोर रिसिस्थेंट है हम बैठे हैं ना और वाटर रिसिस्टेंट हम बैठे हैं ना किसी भी हरे बोड को HDHMR समझ कर खर लाओगे तो पच्टाओगे क्योंकि सिर्फ एक्शन टेसा का HDHMR बोड ही है वाटर टर्माइट और पूरर रिजस्टेंट किसमत को जगाने के लिए खुद कोशिश करते हैं मैं अनकी मादद करता हूँ कब तक परानी तक्नीक से चलते रहोंगा तो रक्की करनी है तो जर्मन तक्नीक वाले स्टी लुक करनों का उप्लारा को लेगा हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती तो अपनी सेहत से क्यों मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमी, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुष्पा अगर छोले बने तो गोल्डी छोले मसाले जहां जहाए रिश्टे बनाए जहां जचँ बनाए रिश्टे बनाए जहां जब भानाए गोल्डी मसाले CRIPump CRI Pump CRI Pump CRI Pump CRI Pump CRI Pump Now sold in more than 100 countries, CRI Pumps, Pumping Trust वर्ल्ड वाइड अन्यमिता, खुन की कमी, ठकान व कमजोरी जैसी, सभी प्रॉब्लम्स के लिए नंबर वन और शधी, एवम टॉनिक, हमें आरोग्य वर्दक और श्वादेश्ट आहार, शनमुखा एग्रिटेक से ही मिलता है, शनमुखा एग्रिटेक करता है अध्भुत, हर फसल हो जाए महा अध्भुत, बढ़ते पोल्यूशन और बदलते मौसम के साथ सर्दी, हासी, जुखाम, एक आम बात, ऐसे में लीजिए भुलतानिकों का कौफ सिरफ, ताके बदलते मौसम के साथ आप न बदले करोनों लोगों का बारोसा है माइक्रोटेक, माइक्रोटेक सोला प्रोड़क से आपकी सिंदगी में नए रंग भर रहा है, माइक्रोटेक राइपुल शहर के विकाश पुरुष, श्री प्रमोद दुबे जी को जन्म दिन की हार्दिक बदाई यहुण शुख काम नाए, विनित, अविने दुबे, महा मंतरी राइपुल शहर जिला कॉंग्रिस कमेटी बढ़ते पुल्यूशन और बदलते मौसम के साथ सरडी, हासी, जथाम, एक आम बात, ऐसे में लीजिए बुल्तानिकों काँ कौफ सरब, ताके बदलते मौसम के साथ आप नबदलेगे हलो हलो गाइज हम माचिस की तीली भी स्टेंड अप कॉमेडी करेंगे भईया माचिस की तीली जो, सर कॉंफिदेंस बचा ही का इसलिए मैं प्रिफर करता हूँ, मौसमेडी, सूपवड़, इसके हर स्पून में है, प्रोटीन, वाइतमन, मिनरल्स का खागा आपको बना है, हल्दी और कॉंफिदेंस रदी, हल्दी बोड़ी, कॉंफिदेंस रदी CRI Pump CRI Pump CRI Pump CRI Pump CRI Pump CRI Pump Now sold in more than 100 countries CRI Pumps Pumping Trust Worldwide नमस्कार, आप देख रहे हैं, IBC 24, मैं हूँ आपके साथ, राहू सिना, हमारे Special Election Bulletin, सरकार में आपका स्वागत है, और ब्रेटन में सबसे पहले आपको बता दे, MP की क्या बड़ी बात रहे हैं, आज चुनाओं को लेकर, तो MP में, BJP को प्रचंड बहुमत मिला है, और BJP क 164 सीटे यहां मिली है, और कॉंग्रेस को 65 और अन्य को 1 सीट, बुधिनी को 1 सीट, CM शीवराज 1,00,000 से भी जादा वोटों से जीते हैं, दत्या से ग्री मंत्री नरुत्तम शाहरे हैं, कमलनात ने BJP को बढ़ाई दी, कहा जुनत्ता का फैसला स्विकार है, तो ही 36 गड़ की बड़ी बाते भी बता दें आपको, 36 गड़ में BJP को इस पश्च बहुमत मिला, BJP को 54 सीटें, कॉंग्रेस को 35 और अन्य को 1 सीट, पुपेश केबिनेट के 9 मंत्रियों को हार मिली है, राइगर से BJP प्रत्याशी उपी चौधरी को दिल्ली बुलावा केंदरी ग्री मंत्री अमिच्छा ने दिल्ली बुलाया है। वो दिल्ली जाएंगे और अमिच्छा का फोन आ चुका है इसके लिए, तो आपको बता दे के राइपूर पहले वो अपने क्षेत्र विदाजबर क्षेत्र से आएंगे, उसके बाद सुबह दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे, अमिच्छा का फोन आया है, बड़ी यहां से राइपूर से दिल्ली के लिए सुबह रवाना होंगे। मुख्यमंत्री भुपेश बगेल ने राजेपाल को अपना इस्तीफा सौप दिया है, हार की समिक्षा करेंगे, यह कहा है। मुख्यमंत्री भुपेश बगेल ने राजेपाल को अपना इस्तीफा सौपने के लिए पहुँचे और काकीहार की समिक्षा करेंगे। तो वहीं ओपी चौधरी को दिल्ली से बुला हुआ है, अमिट्शा ने फोन किया और अब वो राजगर से रापूर आएंगे और उसके बाद कल सुबा दिल्ली के लिए रवाना होंगे। तो आपको बता दें कि ओपी चौधरी को चुनाओ केमपेंड के दौरान अमिट्शा ने कहा था कि कुछ बड़ा मौका उन्हें मिलेगा और इस वीज़ अगर फोन आया अमिट्शा का तो राइगर से वो रापूर आएंगे और रापूर के इस बाद दिल्ली के लिए रव चौधरी को दिल्ली के लिए बुलावा है तो जी बिलकुल आपने सही कहा आठ नमबर को अमिट साहा का दौरा था और अमिट साहा जी ने ये कहा था राइगर में रोट सो के दौरान कि आप ओपी चौधरी को भारी महुमत से विज़ बनाईए और मैं उन्हें बड़ा पास-पास के छेत्रों में और आज जो चुनावी नतीजे आया है राउल आप देखिए कि 64,000 से भी अधिक वोटों से ओपी चौधरी जीते हैं और लगातार ये बात कहीं जा रही थी उस दिन के बाद से लगातार कि कहीं न कहीं ओपी चौधरी जो है वो सीम या डिप्ट कोई बड़ा आदमी नहीं होता एक आम कारेकरत भी बड़ा आदमी बनता है तो बड़े आदमी को दूसरे वे से नहीं देखना चाहिए उसे यह नहीं देखना चाहिए क्योंकि अगर आप सीम की बात करें तो सीम में के फेस में 36 गड़ में कई बड़े चेहरे हैं जिसमें मताबिक दिल्ली से उनके पास कॉल आया है अमित साह का और उन्होंने दिल्ली में बुलाया है मीटिंग के लिए और इसी वज़ा से चुंकी राइगार दिलान सभा के जो नतीजे रावल बहुत लेट आये हैं लगबग साड़े आड़ बे तक नतीजे आये हैं और उसके ब लेकिन यहता है कि वो दिल्ली जाने वाले हैं तो जिस तरह से सीम फेस को लेकर तमाम कावायते चल रही है जिस तरह से पहले नंबर पर नाम उनका चल रहा है क्योंकि पूरा आये सदिकारी रहे हैं और कही न कहीं प्रसासनिक तंत्र में उनकी अच्छी आसासी पकड़ रह तो यह अब तक कि जो अपडेट है जो पुष्टे मिल रही है उससे मुताबिक कल जो है वो अमित्सा के सान्द की मीटिंग होने वाली है बिल्कुल और अविनाश चुके अपन ये देख चुके हैं कि अब यहाँ पर केवल ओपी चौधरी नहीं बलकि और भी कई ऐसे नाम है जो सीएम के दोड़ में शामिलारूंसाओ भी एक नाम है इसके लावा और कई वरिशनिताओं के भी नाम चल रहे है रमन सिंग भी पुर पर चाहिए वह कवायदे हैं लेकिन जो राजनितिक पंडित हैं जो राजनितिक विसे सग्य है वह इस बात के पुस्टी करते हैं कि इन संभावनाओं से इंकार नहीं किया जा सकता हाला कि जो प्रबल चेरे लगातार आईविस्ट्रणीपोर दीन चेहरों की बात कर रहा है चाहिए वो विश्णोय साय के नाम की बात हो चाहिए वो रमन सिंग जी की बात हो चाहिए वो ओपी चौधरी की बात हो इन तमाम चेरों को खारिस नहीं किया जा सकता लेकिन बात अगर ओपी चौधरी की आती है जिस तरह से संकेत मिले हैं जिस तरह से दिल्ली जाने के संक उन्हें कहीं न कहीं यूत आइकन की रूप में देखा जाता था तो ये तैय था कि कहीं न कहीं किसी बड़ी जगा में उन्हें बड़ी जगा उनको मिलना है अमित साह के बयान के बाद ये भी तैय हो गया था कि बड़ा आदमी बनने वाले है लेकिन इसकी परिभासा क्या सकती है जी बिल्कुल सीम फेस को लेकर बड़ी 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 जिम्मधारी मिल सकती है और अविनाश चुके आब अतारे यूथ आइकोन है अपने उत्र में खासी पकड़ रखते हैं और साथ ही ये देखा जाए कि अगर राइपूर की बात करें राइपूर में कल अपने दर्शकों को आपसे सवाल मैं का जवाब चाहूंगा लेकिन इस वक्त आपको ये सुना देते हैं कि उपी चोदर ही निक्या का है अपने दर्शकों को सुना रहे थे और जिस तरीके से उन्होंने कहा कि बड़ा आदमी बनाओंगा तो ये CM FACE के अलावा और क्या जिम्मेदारी अगर नहीं मिलती है CM FACE के नहीं बन पाते हैं तो और क्या जिम्मेदारी मिल सकती है ओपी चोदरी को देखिए सबसे बड़ी बात जो बार बार इस बात को बल मिल रहा है कि वो CM FACE क्यों हो सकते है आप सोचिए कि एक I.A. सदिकारी जो लगातार 6-7 जिलों में काम कर चुका है जिसने राजधानी जैसे जगा पर कलेक्टरी की कमान समाली है कही न कहीं राजधानी का कलेक्टर होना मतलब अपने आप में प्रसासन तंदर के साथ सत्ता के साथ किस तरह से बहतर तालमेल करने का गुण होता है वो कहीं न कहीं O.P. चौधरी में है जिस समय वो राजधानी राएपूर में कलेक्टर थे उस समय रामन सिंग जी मुख्य मंत्री थे उस समय जिस सत्ता के साथ बहतर तालमेल था उसके रिजल्ट राएपूर के लोगों ने देखा है राजधानी के लोगों ने देखा है इसके पहले कि अगर बात करें दंतेवाड़ा में जिस तरह से लाइवलिवूट की शुरुवात उन्होंने की थी राएपूर के लावा अन्ने जगों पर भी इस तरह की लाइबरी बनाना चाहते है तो मैं इन सब बातों के बताने का मकसद मेरा ये है कि अगर वो सीम फेस नहीं होते है ये बात तैह है राहूल आप इस बात को लिख लिजए कि मिनिस्ट्री उनकी तैह है मिनिस्ट्री क्या मिलेगी ये बात की बात है लेकिन मिनिस्ट्री उनकी टाय है लेकिन फिलाल झो अमिशाग का जिस तरह से नहीं होता है سबसे आपको बता दे दूसरी बड़ी ख़बर जो आज की थी राज जिपाल को इस्तीफा सोपने के लिए अज मुख्यमंत्री बुपेश बगिल गया इस तरह उन्हों ने क्या कहा यह आपको सुनाते हैं कि अभी जनादेश भारती जनता पार्टिक मिला है और मैं उनको बधाई देता हूं ते लिए रुके एक शटो से ब्रेक करे जल्द उटते हैं कुछ और ख़ब रुक साइब ते हुआ आपको हुआ है यह सब क्या है शनाया और्शिवा शनाय तुम दुनों ने गर बनाया है हां फिंक बाओब करके नीव में क्या लगता है हमारा प्यार प्यार नहीं कम जोह टीम्टी का बार होगा राकेट सिंह मुआ रुछ भी दिले कि अमने तो एंगदम सॉलेट एंटी बार लगाया है अध़ रुंटा स्टील एंटी बार जम से नमाने हार रुंटा स्टील एंटी बार है बिल्कुल राइड़े रे प्लास्टिक जे प्रोटेक्शन नहीं लमिनेशन वाड़ा अल्टिमा प्रोटेक एक्स्टिरियर पेंट बारिश दूप और धूल को आन दो जाया है मैं भारत हूँ भारत है मुझ मैं शाकत हूँ तासत है मुझ मैं मैं भारत हूँ भारत है मुझ मैं शाकत हूँ तासत है मुझ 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 भारत बरे, भारत बरे भाके उरी जामा लगे है भारत लोक तंत्र ले सजे है भारत सबले बड़े ये तिहार हमर है इही कर तव्य अधिकार हमर है हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती तो अपनी सेहत से क्यों? मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमे, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुश्पा अंग्रेजी बोल चाल सिखने का एक नुठा सोस Lapidex English Speaking Course एल्समें हो या व्यापारी, मेनजर या करमचारी मौकिंग कर्ल हो या धेहनी सभी की तरक्की का एक ही सोस Lapidex English Speaking Course सिके साथ एतच्छे बने थो गोल्डि छोले मसाले जहां जाये, रिष्टे बनाएं जहां जाये रिष्टे बाऊें, छल कॉल्डी मसाले वेडा कमेडे संसक्के खित गोल्डि करते के भाहिया तो आप से कहते हैं जल्दी हार इब हारμεन के सब कुछ आजमाया और तब मैंने माना कि सिर्फ सची सहेली ही है महिलाओं के उन मुश्किल दिनों की हर समस्या जैसे कठिंदर, अन्यमिता, खून की कमी, ठकान व कमजोरी जैसी सभी प्रॉब्लम्स के लिए नंबर वन और शधी, एवम टॉनिक बढ़ते पॉल्यूशन और बदलते मौसम के साथ सर्दी, हासी, जुथाम एक आम बात ऐसे में लीजिए भुल्तानिकों का कौफ सरफ, ताके बदलते मौसम के साथ आप नबर ले भारत में महिलाओं की केवल भागिदारी नहीं बढ़ी हैं, बलकि वो हर खेत्र में आगे आकर नेत्रुतों कर रही है आधियाबादी की अर्थिक आजादी यानि सबलनारी प्रगती हमारी बीसी सखी कारिक्रम से आत्म निर्भर बन रही है प्रदेश की नारी सभी 58,000 ग्राम पंचायतों में नियूपती 10 लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप्स से 1 करोड महिलाएं जुडी ओशाहार निर्मान एकायों से 4,000 महिलाओं को प्रत्यक्ष रोजगार 2,35,000 स्वयम सहायता ग्रुप्स को 2,353 करोड रुपए के रिन उपलब्ध 31,50,000 महिलाओं को निराशृत महिला पेंशन मिली सपने हो रहे साकार डबल इंजिन की सरकार हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती तो अपनी सेहत से क्यों मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमे, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुश्पा ये है मीरा टीचर, हर चीज में देती है ये नमबर 90 on 100 परफेक्शनिस्ट कहलाती है ये अकसर पतंजली हनी, सबको उतारती हो कसौटी पर जरा अपने हनी को भी दे दो नमबर पतंजली हनी, इसके पूरे 100 में 100 प्रस्ट करने से पहले टेस्ट तो कर लो मैडम पतंजली हनी का टेस्ट हुआ है वर्ल्ड की रिनाउन लाब्स में और पतंजली हनी ने पास किये हैं प्योरिटी के 100 से भी अधिक इंटरनाशनल पारमीटर्स तभी तो बना ही, प्योरिटी में मेरा लीजर्ट पतंजली हनी, सौ में सौ प्रिया नहीं यार, दातों में दर्द है तो ब्रश नहीं करती? रोज करती हूँ क्या? जूट पेस्ट से? मतलब? देख, एक सच होता है और उसका उपोसेट? जूट तो जिससे तो ब्रश करती है, वो है जूट पेस्ट और तू किससे करती है? वो देख, मैं ब्रश करती हूँ दंत कांती से, ये साधारन टूट पेस्ट नहीं, टूट पेस्ट है पदन जली दंत कांती, अकरकरा, नीम, तोमर, बबूल, फुदीना, लॉंग, पीपली जैसे सोला आयरुवेदिक ततों का मिचरण जो दातों की सडन, कैविटी, पारिया से लड़े और दातों और मसूडों को बनाए नाच्रिली मस्भूथ ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है, चुनावी प्रबंधन में भाजपा की रणनेती का कोई तोड नहीं है चुनावी विसाथ पर पिछली बार 36 गड़ में 15 सीटों पर सिम्टी भाजपा ने उस बार ऐसा दाव चला जिसके आगे कॉंग्रेस के तमाम दावे और समिकरण धरे के धरे रहे गए मैस चंद महीनों में ही हवा का रुख बदर गया और भाजपा की जीत की बयार बहने रगी 36 गड़ में चुनावी से चंद महीने पहले तक कॉंग्रेस की पक्ष में एक तरफा महौल था लेकिन भाजपा के दिगजों ने पंजे से जीत को खीच कर एक बार फेर कमल खिला दिया 36 गड़ में भाजपा की जीत की पटकता चुनाव से करीब तेड़ साल पहले लिखी जाने लगी थी पार्टी हाई कमान ने 36 गड़ में OBC वोट बैंक के एहमियत को देखते हुए सबसे पहले बिलासपूर सांसद अरुनसाओ को प्रदेश ध्यक्ष बनाया इसके बाद OBC के ही नाराण चंदेल को नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी सौपी गई इसके महीने भर के अंदर प्रदेश प्रभारी के तौर पर पार्टी के बड़े रणनेतिकार ओम माथूर ने कमान सम्हाल भाजपा ने इस बार बिलकुल नया दाओ खेलते हुए चुनाओ के एरां से चार महीने पहले ही 21 सीटों पर उम्मीदवार उतार दिये ये वो सीटे थी जिन पर भाजपा हारती आई थी इसके पिछे मंशा यही थी कि इन सीटों पर उम्मीदवारों को चुनावी तयारी का भरपूर मौका मिल जाएगा और हुआ भी यही इनी की सीटों में से दस सीटों पर भाजपा ने जीत हासिल किये वही इस बार भाजपा ने भीतर घात के आशंका को खारिश करने के लिए उन दिगजों को भी चुनावी मैदान में मौका दिया जो पिछला चुनाव हार चुके थे इसके बाद पियम मोदी निच्षे और केंदरी गिरीमंत्री अमिशा ने ताबर तोड दस चुनावी सभाय कर जनता को डबल इंजन वाले विकास की गारंटी दी अपने चुनाव अभ्यान के दुरान भाजपा लगातार प्रिष्टचार और अपराद का मुद्दा भी पुर्जोर तरीके से उठाती रही जिससे जनता का ध्यान असल मुद्दों के उर गया आउनलाइन सट्टे बाजी एप महाद्यो को लेकर भी एक बड़ा वर्ग खासा नारास था इसके साथ ही युवाओं के लिए किये गए वादों ने भाजपा की जीत की राह आसान कर दी आखिर के चंद महीनों में भाजपा ने किसानों का मुद्दा भी कॉंगरेस से छीन लिया संकल्प पत्र में 31 सौ की दर से प्रतिये कर 21 कुंटल धान खरी दी दो साल के बोनस का एक मुश्ट भुक्तान और भूमी हिन किशी मजदूनों को 10,000 रुपए सालाना के वादे ने किसानों का भरोसा जीत लिया वहीं गरीब मैलाओं को 500 रुपए में गैस सिलंडर और महतारी वंतन यूजना के तहत मैलाओं को 12,000 रुपए सालाना देने के वादे के साथ भाजपा ने फॉम भी भर्वाना शुरू किया जिसका नतीजा प्रचंड जीत के तौर पर सामने आया पूरे चुनौ के दौरान सह प्रभारी मनसुख मांडविया और वार्रूम के तमाम निताओं ने जमीन से लेकर सोशल मीडिया तक ऐसी रड़नितिक पारी खेली जिससे कॉंग्रेस चारों खाने चित्त हो गई यह हम रुके एक और छोटे से ब्रेक के लिए जल लौट रहे कुछ और चुनावी खबरों के साथ खड़म तयार है विलकुल तयार है खड़म तयार है जी जाने से तयार है इसलिए तो हम लेड़ों के भैड़र है एखने बौरती, मुझे बार के छोगरा, लुट को उम्हें बार के सार्धी भार के पम चंहार दे, नहीं भार के सारधी, सारकी, सार्धी स्टीव करोนयों यहाँघ। यहाँड़। यहाँचिव करो इस नाँड़। क्यास्मिक गायप गरो गोगोगोगगोगगगगग गायप। आणदो अप्लास्टिक स्टर्टेक्शने प्लमिनेशन वारा अल्टिमा प्रोटेक एक्स्टीरियर पेंट बारिश दूपर दूल को आन दो तुम जार दो अंग्रेजी बोल चाल सीखने का एक नूठा सोर्स रापिड एक्स इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स सेल्समेन हो या व्यापारी, मैनजर या करमचारी सभी की करक्की का एक ही सोर्स रापिड एक्स इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स सोरी और चिर्चरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुष्पा अगर छोले बने तो गोल्डी छोले मसाले जहां जाए रिष्टे बनाए जहां जाए रिष्टे बनाए गोल्डी मसाले अरुजेद का ये सार है अरो की का प्रकाश है ये दिव्य है अमूल है पतंजली चवन खाश है हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती तो अपनी सेहत से क्यूँ? मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमे, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है सब कुछ आजमाया और तब मैंने माना कि सिर्फ सची सहेली ही है महिलाओं के उन मुश्किल दिनों की हर समस्या जैसे कठिंदर, अन्यमिता, खून की कमी, थकान व कमजोरी जैसी सभी प्रॉब्लम्स के लिए नंबर वन और शधी, एवं टॉनिक राइपूर शहर के विकाषपुरुष, श्री प्रमोद दुबे जी को जन्म दिन की हार्दिक बधाई, यहों शुब कामनाए विनित, अविने, दुबे, महामंतरी राइपुर शहर जीला कॉंग्रिस कमीटी हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती, तो अपनी सेहत से क्यों? मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमे, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती हैं इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुश्पा हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती, तो अपनी सेहत से क्यों? मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमे, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती हैं इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुश्पा बढ़ते पॉल्यूशन और बदलते मौसम के साथ सर्वी, हासी, जुखाम एक आम बात है ऐसे मेलीजिए बुलतानिकों का कौफ सरफ ताके बदलते मौसम के साथ आप न बदले राइपूर शहर के विकाश पुरुष श्री प्रमोद दुबे जी को जन्म दिन की हार्डिक बधाई यहों शुब काम ना है विनित अविने दुबे महा मंतरी राइपूर शहर जिला कॉंग्रिस कमेटी प्लास्टिक गायब करो गायाद आण दो हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती तो अपनी सेहत से क्यों? मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमे, कमजोरी और चिरचिरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुश्पा अगर छोने बने तो गोल्डी छोने मसाले जहां जहाँ जहाँ रिष्टे बनाए ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है मदबदेश में भाश्पा ने सारी अचकलों को खारिश करते हुए सत्ता में जोरदार वापसी कर ली भाश्पा ने 164 सीटों पर एक तरफा जीत हासिर करते हुए कॉंगरेस का सूपड़ा साफ कर दिया कॉंगरेस के हिस्से में केवल 65 सीटे आई भाश्पा को मिले सुझीत के क्या फैक्टर रहे आईए देखते हैं रिपोर्ट मत परिपाइ ज़ना एप परिवाद और लाडली बहनों ने अपने भईया शिवराज का मान रखते हुए उनकी सत्ता में वापसी की राह आसान कर दी अपने शुरुवाती कारेकाल में लाडली लक्ष्मी योजना के जरिये बनाई गई मामा की छवी में जब इस बार शिवराज सिह ने लाडली बहना योजना के जरिये भईया का तड़का लगाया तो किसी ने भी नहीं सोचा था कि उनकी ये योजना इतना कमाल कर देगी चुनाओं के पहले तक भाजपा सरकार की विदाई तैमानी जा रही थी लेकिन मतदान केंद्रों पर लगी महिलाओं की लंबी लंबी लाई ने इस बात का संकेत दे रही थी कि लाडली बहना योजना अपना काम कर गई है भाजपा ने भले ये चुनाओं शिवराज सिह चोहान के चेहरे के बिना लड़ा था लेकिन नतीजे बताते हैं कि महिलाओं ने शिवराज के चेहरे को सामने रख कर इवियम का बटन दबाया था शिवराज ने खुद को सियम का चेहरा नहीं बनाय जाने के बावजूद 165 तुफानी सभाय करके परिश्रम की पराकास्ठा पार कर दी हाला कि कॉंग्रेस की इस बारे में उसकी अपनी अलग दलील है मधप्रदेश के मन में मोदी जी है और मोदी जी के मन में मधप्रदेश है जनता उन पर अगाध प्रेम और सरिधा रखती है ये उनके नित्रत्व की विजय है अमित भाई ने जो रननीती बनाई ये उसका परिणाम है नड़ा जी का हमें मार्क दर्सन मिला मैं केंदर को प्रणाम करता हूँ फिर हमने पूरे चुनाओ को पूरी ताकत से सामूह के नित्रत्व में लड़ा मद्रदेश के बद्दाताओं का फैसला स्वीकार करते हूँ आज विरोधी दल किनाती और आगे भी जो हमारा करतबे है हम उस करतबे पर डटे हूँ मैं कहता था मैं मद्रदेश के मद्दाताओं पर विश्वास करता हूँ आज भी विश्वास करता हूँ और मुझे ये उमीद है कि ये प्रिश्वास जो मंदिपदेश की मद्दातों ने बार्टी दंतापाली बनका है उनके साथ प्रिश्वास का नहीं हुआ दरसल शिवराज सिंह को चेहरा नहीं बनाये जाने के पीछे भाजपा की अपनी मजबूरी थी भाजपा अलकमान को 18 साल की एंटीन कम्बेंसी का डरसता रहा था यही वज़ा रही कि भाजपा ने प्रधान मंतरी मोदी को आगे रखकर MP में मन में मोदी स्लोगन के साथ चुनाव लड़ा भाजपा इस सुनाव को हर हाल में जीतना चाहती थी और कोई खत्रा मोल नहीं लेना चाहती थी इसलिए उसने तीन केंद्री मंतरियों नरेंद्र सिंह तोमर, प्रलाद सिंह पटेल और फगण सिंह कुलस्ते समेथ साथ सांसदों को चुनाव मैदान में उतार दिया था इनमें से अमूमन सभी की जीत ये बताती है कि भाजपा के दाउं काम कर गया इसके अलावा भाजपा ने एक बड़ा रणनीतिक दाउं चलते हुए चुनाव से पहले ही 49 सीटों पर उम्मिद्वार घोशित कर दिये थे ताकि इन सीटों पर प्रचार का परियाप्त समय मिल सके ये वही सीटे थी जहां भाजपा को पिछले कई चुनाव से जीत नहीं मिली थी भाजपा की ये चाल भी कमाल कर गई उधर कॉंग्रेस अपनी हार के कुछ और ही कारण तलाश रही है भाजपा की जीत में उसके टाइम टेस्टेड मुद्दे हिंदुत्व ने भी अपनी एहम भूमी का निभाई है चुनाव के दोरान इंडी अलाइंस के घटक दल दियमके के नेताओं की ओर से की गई सनातन विरोधी टिपणी ने भाजपा को धुवी करण का मंचाह मुद्दा थमा दिया था वहीं अयोध्या में बन रहे राम मंदिर को भी भाजपा ने चुनाव प्रचार में अपने मन माफिक इस्तिमाल करके अपनी प्रचंड जीत की राह आसान बना दी एलेक्शन डेस्क आईबीस 24 या रुकेंगे काट शोट उसे ब्रेक लिए ब्रेक के बाद भी खबरों का सहिसला जा रहे है यह सब क्या है शुनाया और शिवा शिवा और फिश शुनाये तुम दोनों ने घर बुनाया है तक किनिव में क्या लगता है हमारा प्यार महार नहीं कम जो के लुडर गभार होगा रॉक्इट जेके किन लेतु एक्दम सॉलेग लगाया है अंज 차rell शंड स्तील टी अम्टी बाच जंग सेनमानि हाथ यूंटास्टिल टी आम्टी बाच है पिल्कुल रriters मैंद्गी मैं भारताओ, भारत है मुरमे, हम भारत केलत मस्तक हैं, हम जोद्वा देदू अस्तक हैं, हम भारत बाग्य विधाता हैं, हम भारत के मतदाता है मददान, मददान तेरा जावो हमें, भारत भर, भारत भर हां के उरिजमा लके हे भारत लोक तंत्र ले सजे हे भारत सबले बड़े ये तेहार हमर है, इही करतव अधिकार हमर है मतदान, मतदान तेला जावुमत, भारत बर, भारत बर, जाया है हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती तो अपनी सेहत से क्यों? मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमे, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुश्पा अंग्रेजी बोल चाल सीखने का एक नूठा सोर्स रापिड एक्स इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स सेल्जमेन हो या व्यापारी, मैनेजर या करमचारी वोकिंग गल हो या ग्रहेनी सभी की तरक्की का एकी सोर्स रापिड एक्स इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स आडियो सीडी के साथ रापिड शहर के विकाश पुरुष श्री प्रमोद दुबे जी को जन्म दिन की हार्दिक बधाई यहों शुब काम नाए विनीद अविने दुबे महा मंतरी रापिड शहर जिला कॉंग्रिस कमेटी अरे यार रिशी की शादी है मैं क्या पहनू हाँ मैं भी क्या पहनू हाँ मैं भी क्या पहनू अरे शादी तो मेरी है मैं क्या पहनूगा अरे दुले सहाब दुला तो मैं हूँ पर क्या अरे बुद्दु दुले सहाब है ना दूले सहाब जहां है शादी और त्योहारों के लिए बहतरीन क्वालिटी के आउट्टिक दूले सहाब आपके नर्जदे की शहरों में Don't worry, Master Maxima है ना, ये डाग धबों को धो डालता है और बीवारों को चकाचक बनाता है Master Maxima के फाइदे तीन करे दाग धब्बे और फंगस क्लीन सपने आपके रंग हमारे Global Colors and Chemical एक संकल करोडों के भरोसे का एक संकल निरंतर सपलता का एक संकल नित नई काम्यावियों का और एक संकल मजबूती का और रिष्टा सदियों का नाकोडा टीम्टी क्या आप अभी माता-पिता बनने का इंतिजार कर रहे हैं? आज ही 8929-112725 पर कॉल करें OSS Fertility के कम लागत पाले IVF-14 की साहेता से अपना सपना पूरा करें और सभी को खुशखबरी दें Health Tips के प्रायजक है Dr. Orthoil Dr. Ortho Ayurvedic Oil M Capsule जोडों के दर्द की बेजोड़ दवा जाया है हम भारत के लत मस्तक हन हम जो था के दू मस्तक हन हम भारत भाग भिठाता हन हम भारत के मत्दाता हन मत्दान मत्दान तेला जाओ हमन भारत बर भारत बर भाके उरिजामा लगे है भारत, लोक तंत्र ले सजे है भारत, सबले बड़े ये तिहार हमर है, इही कर तव अधिकार हमर है मतदान, मतदान देला जाव हमर, भारत बर, भारत बर, जाया है बरेके बाद एक बार फिर आपका स्वागत है, मतविदेश में भाजपा को प्रचंड बहुमत मिला भाजपा के शांदार जीत के शिर्पकार पार्ची के दिगज रंधितिकार है भाजपा के दिगज निताओं ने मतविदेश की जनता का मूड भापा और ऐसी रंधिति बनाए जो बड़ी जीत का धार बने इसमें सबसे पहला नमबर आता है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का प्यम मोदी ने मतविदेश में 15 चुनावी सभाएं और रोट शो कर अपनी गारंटी दी और इसके साथ ही पार्टी के राष्टे दक्स जेपी नड़ा ने भी जीत का मार कुश्रस्त किया केंद्री ग्री मंत्री अमिच्चा ने मतविदेश में धुआधार 27 चुनावी सभाओं को संबोधित किया और वारूम में लगतार निताओं को चार्ज करते रहे दूसरे छोर से केंद्री मंत्री और प्रदेश प्रभारी वुपेंद्यादों ने कमान सम्हाले रखी केंद्री मंत्री अशुनी वैश्टों ने भी बूत लेवल तक कारकरताओं का मार्ग दर्शन किया इसके लावा राश्टिय सरसंगठन मंत्री शुप्रकाशने चुनाव की हर बारीक रणनीति को तयार करने में अहम भूमिका जबाए यह वोई शिल्पकार है जिनोंने इतिहास रज़ दिया मद्वदेश में इस बार बीजेपी की जीत प्रचंड बहुमस से हुई है मद्वदेश में बीजेपी की जीत यानि सत्ता के साथ चेहरों की हम बात करेंगे और इसमें पहला चेहरा रहा प्रधान मंत्री दरेण मोधी के गारेंटी पर लोगों ने भरस जताया मद्वदेश के मन में मोधी मोधी के मन में मद्यवदेश असरदार डबल इंजन सरकार पर मुहर लगाई गई धुआधार प्रचार अभियान असरदार रहा है तो यह फैक्टर्स हैं जीत के फैक्टर्स दूसरा चेहरा आपको बता दें दूसरा चेहरा अमिट्शा रहे हैं कमजोर सीटों पर खास रणनीती उन्होंने बनाई चुनावी रणनीती का कुशल प्रबंधन किया नाराज नेताओं को बनाने में अहम भूमिका निभाई है इसी प्रकार तीसरे चेहरे की बात कर लेते तीसरे चेहरा शुराज सिंह चोहान खुद रहे तो लाडली बैनों के दिल में जगा लाडली बैना योजना शुराज सिंह चोहान के एक महत्पून योजना रही जिसने एहम भूमिका निभाई तो वहीं चोथा चेहरा जोती रहे सिंध्या करा धूअधार प्रचार अभियान का फायदा मिला पार्टी हित को सरोपरी रखा गुडबाजी को रोड़ा बनने नहीं दिया इसी पकार पांचवे चेहरे की बात करते हैं भुपेंदर यादाव पांचवा चेहरा संगठन को एकजुट करने में योगदान दिया, खामियों पर काम किया और कडियां जोडी केंदर और राज्य की लिडर्शिप के बीच समन में बनाया चटवा चेहरा बीडी शर्मर है, पुरानी बीजेपी और ने बीजेपी को एकजुट किया, युवाओं को तरजी दे कर केडर को मजबूत किया, महा कौशल में पार्टी को बढ़त दिलाए सात्वा और अंतिम चेहरा दिग्जसी ने विवादित बयानों से बीजेपी को हमले का मौका इनों में दिया, कपड़ा फाड़ो बयान पर बीजेपी हावी हुई, गुडबाजी वाली छवी के कारण विरोधी हावी रहे यहां हम रुक रहे हैं एक और छोटे से ब्रेक के लिए गोल्ड अपडेट इस ब्रॉट चुपाई ज्विलर्स अनूचन भनसाली सदर बाजार ड्राइपुर हम महिलाएं अपने परिवार की सेहत से समझोता नहीं करती तो अपनी सेहत से क्यों मुश्किल दिनों की शुरुआत से मेनोपॉस तक हॉर्मोन्स की गरबड़ी, खून की कमे, कमजोरी और चिर्चिरापन जैसे परेशानिया होती है इनका जवाब है नमबर वन टॉनिक हेम पुश्पा प्लास्टिक से प्रोटेक्शन नहीं, लामिनेशन वाला अल्टिमा प्रोटेक एक्स्टीरियर पेंट बारिश गूप अप्दूल को आण दो तुम जाण दो जाया है मैं भारत रहूं भारत है मुर्में हम भारत के लत मस्तक हन, हम दोधा के दू अस्तक हन, हम भारत भाग्य विधाता हन हम भारत के मत्दादा हन, मत्दान, मत्दान तेला जाओ हमन, भारत भारत भारत, भारत भारत भाके ऊरी जामा लगे है भारत, लोक तंतर ले सजे है भारत सबले बड़े ये तिहार हमर है इही करतव अधिकार हमर है मतदान, मतदान तेला जावुमत भारत बर, भारत बर जाया है एक संकल करोडों की भरोसे का, एक संकल निरंतर सपलता का, एक संकल नित नई काम्यावियों का, और एक संकल मजबूती का, और रिष्टा सदियों का, नाकोडा टी-म्टी अरे यार, रिष्ट की शादी है, मैं क्या पहनू? हाँ, मैं भी क्या पहनू? अरे शादी तो मेरी है, मैं क्या पहनूगा? अरे दुले सहाब दूला तो मैं हूँ, पर क्या? अरे बुद्दू, दूले सहाब है ना? दूले सहाब, जहाँ है शादी और तेवहारों के लिए बहतरीन क्वालिटी के आउट्टे दूले सहाब, आपके नर्जदे की शहरों में Don't worry, Master Maxima है ना? ये डाग धब्बों को धो डालता है और बीवारों को चकाचक बनाता है Master Maxima के फाइदे तीन करे दाग, धब्बे और फंगस क्लीन सपने आपके रंग हमारे Global Colors and Chemical राइपुल शहर के विकाश पुरुष, श्री प्रमोद दुबे जी को जन्म दिन की हार्दिक बधाई यहों शुब कामना आए विनीर, अविने दुबे, महामंतरी राइपुल शहर जिला कॉंग्रिस कमीटी Don't worry, Master Maxima है ना? यह डाग धबो को धो डालता है और विवारों को चकाचक बनाता है Master Maxima के पाइदे तीन करे डाग धब्बे और फंगस क्लीन सपने आपके रंग हमारे Global Colors and Chemical एक संकल करोडों के भरोसे का एक संकल निरंतर सपलता का एक संकल नित नई काम्यावियों का और एक संकल मजबूती का और रिष्टा सदियों का नाकोडा TMT क्या आप अभी माता-पिता बनने का इंतिजार कर रहे हैं? आज ही 8929-112725 पर कॉल करें OSS Fortility के कम लागत बाले IVF UB4 की साहता से अपना सपना पूरा करें और सभी को खुश खबरी दें ज्विलर्स अनूप्चन भनसाली ज्विलर्स अनूप्चन भनसाली सदर बाजार ड्राइपुर रिके बाद एक बार फिर आपका स्वागत है मद्वदेश में कॉंग्रेस को करारी हार मिली और इस हार में कॉंग्रेस की नेता कितने जिम्यतार है आईए कॉंग्रेस के इन चेहरों को आपको बता देते हैं पहला चेहरा है राहूल गांधी मोधी पर लगतार हमले का धाउ उल्टा पड़ा है राज्य के नेताओं की गुडबाजी को खत्म नहीं कर पाए जातिगत राज्यिती पर केंदृत रहने का भी नुकसान हुआ है दूसरा चेहरा कमलनाथ 2018 के चुनावी रणनीती का देहुराव भारी पड़ा टिकेट बटवारे में नाराजगी दूर नहीं कर पाए शुराज की मुकावले प्रचार अभ्यान कमसूर रहा तीसरा चेहरा प्रियंका गांधी का रहा सौफ छेवी के करण असर दमदार नहीं रहा महिला वोटरस में असर नहीं पड़ा चुनावी भीड को वोट में तबदील नहीं कर पाए चौथा चेहरा रणदीप सुर्जेवाला का है प्रदिश प्रभारी के तौर पर वे असर दार नहीं रहे देर से मिले प्रभार के करण संगठन में असर नहीं हुआ नेताओं की गुडबाजी को खत्म नहीं कर पाया पांचवा चेहरा भी आपको बता देते हैं दिविजा सिंग रहे विवगादित बयानों से पार्टी की छवी को कमजोर किया वर्चोसी की लड़ाई में पार्टी हित पर असर पड़ा टिकेट बटवारे में दखल कई सीटों पर भारी पड़ दया तो देश के दिल मद्वदेश में एक बार फिर कमल खिल गया है विदान सबचिनों में बीजेपी ने प्रचंड बहुमत से जीत दर्च की सीटों का हकड़ा एक सो साच के पार है वहीं कॉंग्रेस को करारी हार जहिलनी पड़ी है 2023 में बीजेपी की जीत और कॉंग्रेस की हार के क्या प्रमुख करण है देखते हैं स्रुपोर्ट में ये जीत है जूरदार वादों की रफ्तार में बेहद असरदार मध्य प्रदेश में फिर से कमल खिलने का जश्न जारी है बीजेपी की इतनी प्रचंड जीत क्यों हुई क्या पांच प्रमुख कारण रहे आईए चांते ही सबसे पहला कारण लाड़ली बहना समेद महिला हित की योजिनाव का मास्टर इस्टो जो शिवराज सरकार निखेला वो असरदार रहा दूसरा कारण सटीक चुनाव प्रबंधन और मोधी शाह का आक्रामक प्रचार इससे भी महौल बना और जीत में मदद मिली तीसरा कारण सियंग शिवराज की अथक महनत यानि उनकी धुआधार सभाएं भी असरदार रही बीजेपी की जीत का चौथा प्रमुक कारण है टिकट वितरण में सूजबूच का फाइदा यानि टिकट बटवारे में सही उम्मीदवार पर दाउं लगाया गया और जो वोट खीचने में काम्याब रहे जीत का पांचमा कारण है हिंदुत्व, सनातन और राममंदिर का क्लियर एजेंडा जिसने बीजेपी के एक परमपरागत वोट बैंक को मजबूत किया और खिसकने नहीं दिया अब उन पांच प्रमुक कारणों को जान लेते हैं जिनके कारण कॉंग्रेस को बुरी तरह से हार जहली पड़ी है कॉंग्रेस की हार का पहला कारण है टिकट वेतरण में शिर्ष नेताओं में वर्चस्व के लड़ाई इसकी वजह से नराजगी बढ़ी और सही उमीदबार पर दाउ नहीं लगा हार का दूसरा कारण जातिबात की राजिनीती का दाउ उल्टा पड़ गया यानि कॉंग्रेस का जातिबात पर जोर देना नुकसान दे रहा तीसरे कारण की बात करें तो राहुल प्रियंका के लाबा किसी बड़े चेहरे का नहुना जिसके चलते प्रचार अभियान बीजेपी के मुकाबले कमजोर रहा हार का चोथा कारण रहा कमल नाथ का वन मैं शोग यानि प्रदेश के दूसरे दिगज कॉंग्रेस नेता उतने असरदार नहीं रहे और पांचवा प्रमुकारण है सिंधिया का प्रभाव और साथ नहीं मिला यानि 2018 में सिंधिया के साथ का जो फायदा मिला था वो इस बार उल्टा बीजेपी के साथ था तो नुकसान बड़ा हो गया तो ये बड़े कारण रहे जिनके वजह से कॉंग्रेस इस बार चारो खाने चित्थो गए एलेक्शन डेस्ट आईबीसी ट्वंटीफोर इस बुरेटेन में फिलाल इतना है निकिन ताज़ अपडेट के आप बने रहे है आईबीसी ट्वंटीफोर के साथ नमस्कार विगद 26 वर्षों से शिक्षा के क्षेत्र में अग्रणी और्मिला मेमोरियल हॉस्पिटल मल्टी सुपर स्पेशलिटी हेल्थ केर संस्थान राइपोर एकिकरतीम एकिकरत लक्ष संपूर्ण स्वास थे श्री मेडिशाइन हॉस्पिटल दो सो विस्तरों का सर्व सुधायक्थ हॉस्पिटल विगत 12 वर्षों से आपकी सेवा में न्यू राजिन नगर अमली डी राइपोर हरी केसरी राइस पैन ओयल ट्राइ करके देखो जब तक ट्राइ नहीं करोगे तब तक पता कैसे चलेगा उडान I.S. Administrative Academy, रजबंदा मैदान ड्राइपोर, प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए अग्रणी संस्थान, सेज इनवर्स्टी इंदौर भोपार, ट्रांस्फॉर्मिंग यूर पैशन इन्टू प्रोफेशन, आपके विश्वास का प्रती, अब अपनी शाखा के साथ, अग्रवाल आभुशन, न्यू राज टाकीज के सामने खरोरा रोड तिल्दा, राजकोट की फरम अगरबत्ती, मेरे घरांगन को महकाए, 36 गळव मध्यप्रदेश में भी उपलब्द, और नाकोड़ा टीम्टी, संकल्प मजबूती का, रिष्टा सदियों का. मैं थाकत हूँ, ताकत है मुरमे, हम भारते के नतisme स्थक हैं, हम दूद्ध एदू अस्थक हैं, हम भारत भाध्य भी धाता हैं, हम भारत के मत्दाता हैं. मत दान, मत दान तेला जावो हमन, भारत बर, भारत बर भाके उरिजा मालागे है भारत, लोक तंत्र ले सजे है भारत सब ले बड़े ये तिहार हमर है इही कर तव अधिकार हमर है मत दान, मत दान तेला जावो हमन, भारत बर, भारत बर जाया है क्या आप अभी माता पिता बनने का इंतिजार कर रहे हैं? आज ही 8929-112725 पर कॉल करें OSS Fortality के कम लागत पाले IVF उपचार की साहता से अपना सपना पूरा करें और सभी को खुश खबरी दें अरे दुले सहाब दुला तो मैं हूँ पर क्या? अरे बुद्दू दुले सहाब है न? दुले सहाब जहां है शादी और त्योहारों के लिए बहतरीन क्वालिटी के आउट्ट दुले सहाब आपके रस्दे की शहरों में एक संकल्द करोडों के भरोसे का एक संकल्द निरंतर सपलता का एक संकल्द नित नई काम्यावियों का और एक संकल्द मजबूती का और रिष्टा सदियों का नाकोडा टीम्टी हेल्थ टिप्स के प्रायजक है डॉक्टर आर्थो आयल्ट डॉक्टर आर्थो आयर्वेदिक ओयल्ट एम केप्सूल जोडों के दर्द की बेजोड़ दवा ज्विलर्स अनुचन भनसाली गोल्ड अप्डेट इस ब्रॉट ज्विलर्स अनुचन भनसाली सदर बाजार राइपुर क्या आप अभी माता पिता बनने का इंतजार कर रहे हैं आज ही 8929-112725 पर कॉल करें Oasis Fortality के कम लागत वाले आईवेफ उपचार की साहता से अपना सपना पूरा करें और सभी को खुश खबरी दें कि आप वाले आईवेफ। तो सारी अठकलों और आकलन को दरकिनार करते हुए शतीस गड़ में भाजपा ने कॉंग्रेस से सत्ता चीन ले कॉंग्रेस का पिछले चनौ में जीते गई सीटों से इसबार सीधे आदी सीट पर आजाना इस बात का प्रमाणा कि शतीस गड़ सरकार लोगों का भरोसा बरकरार रख पाने में नाकाम रही शतीस गड़ में कॉंग्रेस की गारेंटी पर मोदी की गारेंटी भारी पड़ गए और लोगों ने एसबार शतीस गड़ में सत्ता बदल कर भाजपा के चुनावी स्लोगन अब नई सहिबो बदल के रहिबो को सच साबित कर दिया शतीस गड़ की जनता कह रही है आओ नई सहिबो बदल के रहिबो और वाकई एदरी छतीस गड़ के लोगों ने सत्ता को बदल कर रख दिया कॉंग्रेस सरकार के मंत्रियों और प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष दीपक बैच का पिछड़ जाना इस बात की तस्दीक करता है कि 36 गड़ में यहां की सरकार के खलाब कितना तगड़ा अंडर करंट दोड़ रहा था ये नतीजे इस बात का साफ संकेत देते हैं कि धान के कटोरे में हार जीत में एहम भूमी का निभाने वारे किसानों ने इस बार कॉंग्रेस के वचन की बजाए भाजपा के संकल्प पर भरोसा जताया है दरसल पिछली बार धान के जिस मुद्दे ने कॉंग्रेस को प्रचंड जीत दिलाई थी उसे भाजपा इस बार अपने पक्षमे करने में काम्याब रही किसानों ने जब दोनों दरों की गोश्टन पत्र के नफ़ा नुक्सान कागलन किया तो उसे भाजपा का गोश्टन पत्र ज्यादा फाइदे मन नज़र आया कॉंग्रेस की कर्ज माफी के दावों को भाजपा दो साल के एक मुझत बोनस की कार्ट से बेसर करने में सफल रही ये भाजपा की रणनेतिक समझदारी रही कि उसने धान के बोनस की मुद्दे पर मिली पिछली हार से सबग देते वे इस बार उसे ही अपना प्रमुख हथियार बना लिया पर हम देखेंगे इसको कि समीक्षा करनी पड़ेगी कि क्यों हुआ कैसे हुआ क्योंकि उमीद ऐसी नहीं थी इसके बावजूद जो जीते हैं उनको मैं बढ़ाई देना चाहूंगी भाजपा की जीत में महिलाओं की भी एहम भूमिका रही भाजपा ने 36 गड़ की महिलाओं को महतारी वंतन योजुना के तहर हर मही ने 1000 उपए देने का वादा किया था जिसने कॉंग्रेस को बैक फुट पर आने को मजबूर कर दिया भाजपा ने मद्दान से पहले इस योजुना के फॉर्म महिलाओं से भरवाने शुरू कर दिये थी कॉंग्रेस जब तक इस महतारी वंतन योजुना के असर को समझ कर भाजपा से जादा राशी देने का अलान कर पाती तब तक काफी देरी हो चुकी थी शिराब बंदी के वादे से मुकर जाना तो महिलाओं की नराजगी का एक करण था ही इस चुनाओं में कॉंग्रेस के पास 36 गड़ियावाद के तौर पर एक बड़ा हत्यार था लेकिन लगता है 36 गड़ियावाद का दाओ विकास वाद के आगे ठीका पड़ गया भाजपा ने ता इस बात को समझाने में काम्याब रहे क्षेत्रिय अस्मिता के नाम पर विकास कारियों की अंदिक ही नहीं की जा सकती भाजपा ने 36 गड़ियावाद की काट के तौर पर हिंदुत्यू के अपने आजमाय दाओं को चला जो सफल रहा हिंदुत्यू के दाओं को परिणाम कारी बनाने में भुनेश्वर साहू के सांपरदाइक हिंसा में हुई हत्या और कवर्धा में भगवा के अपमान के मुद्दे ने अहम रूल निभाया भाजपा ने भुनेश्वर साहू के पिता इश्वर साहू को साजा से मंत्री रविंद्र चौबे के खलाफ उमीदवार बना कर उसे हिंदूओं के साथ हुए अन्याय के मुद्दे से जोड़ दिया वही भाजपा ने भगवाधवच के मुद्दे को प्रकरता से उठाने वाले विजय शर्मा को कवरधा से मंत्री मुहंबत अगबर के खलाफ मैदान में उता कर उस इलाके में धुरूई करण की जमीन तयार कर दी भाजपा की इस बात की तारीफ की जानी चाहिए कि चुनाओं के चंद महिने पहले जो पार्टी बैकफुट पर नज़र आ रही थी वो चुनाओं आते आते प्रिश्टचार के मुद्दे पर आक्रमक होकर कॉंगरेस को बैकफुट पर जाने को मजबूर कर दिया इसके अलावा भाजपा ने गोबर, गोठान जिसी 36 गड़ सरकार की फ्लेक्शिप यूज़ना के साथ ही प्यस्सी नियुक्ती पर भी रिश्टचार का आरूप लगा कर समुची सरकार को सुरक्षात्मक लेज़े में आने को मजबूर कर दिया गरीब से गरीब मेरा 36 गड़ी क्या कह रहा है? पूरा 36 गड़े की बात कह रहा है जब सरकारी दब्तर से निकलता है तो ये की बात बोलता है तीश टका कक्का आपका काम पक्का बहरहाल 36 गड़ का नतीजा राजनिती शास्त्र के विद्यार्थियों के लिए एक केस स्टडी के रूप में पढ़ाया जा सकता है कि एक हारी हुई बाजी को कैसे जीता जा सकता है? भाजपा ने साबित कर दिया कि हारी बाजी को जीतना उसको आता है सौरब तिवारी, IBC 24, राइपूर आओ नई सहीवो, बदल के रहीवो तो इस एक साथ 36 गड़ में एक बड़ा राजनितिक उलट फेर देखने को मिला भीजेपी ने कॉंग्रेस के तमाम दावों कोई हवा निकाल दियो और जनता के बीच अपना विश्वास कायम करने में काम्याब रही भीजेपी नेता यहां जश्ट मना रहे हैं, मिठाईया बाट रहे हैं और जूम रहे हैं तो यह कॉंग्रेस स्खेमे को समझ भी नहीं आ रहा कि आखिर चूख हुई तुख हुई कहां 11 दिसंबर 2018 को 36 गड़ की राजनितिका नया अध्याय शुरूआ था लेकिन 3 दिसंबर 2030 को सथ्याय का अंत हो गया और फिर नया अध्याय शुरू हो गया है 36 गड़ में 15 साल सत्ता भोगने के बाद सत्ता गवाने वाली बीजेपी ने 5 साल बाद फिर अपनी सत्ता हासिल कर ली है तमाम मंत्री अपनी सीट और साथ बचाने में नाकाम्याब रहे कॉंग्रेस के बड़े बड़े दावो को जनता ने नकार दिया और फिर 36 गड़ में बीजेपी का साशन कायम हो गया बीजेपी की नेता जश्ट में डूबे हुए हैं क्योंकि उनके लिए जीर कुछ खास है चतिरगड खुसाली और तरक्की की और आगे बढ़ने वाला है कांग्रेस का कुसासन और मोदी की गारेंटी ये बड़ा कारण है पास साल में कांग्रेस की सरकार ने जिस प्रकार से 36 गड़ की जनता को दोनों हाथों से लूटा अपना खजाना भरा कांग्रेस का खजाना भरा चतिरगड के विकास को अवरुद्ध किया इसके कारण चतिरगड की जनता कांग्रेस के कुसासन से छुटकारा चाहती थी मोदी जी की गारेंटी पाना चाहती थी अगर सरकार बन जाती है तो यह वादे कब तक आप पूरे करेंगे पहले ही इस दिसंबर माहा में कर सपत हो जाता है तो पूरा होगा शुरुआत ही करेंगे भारती जंदापाड़ी की घोसना पत्र को सामने रख कर हमारा मुख्यमंतरी काम करेगा राइपूर की जंता ने, 36 गड़ की जंता ने माफियाओं को समाप करने के लिए गुंडा राज समाप करने के लिए साराब माफिया, जंगल माफिया, जमील माफिया, कोईला माफिया, रेत माफिया, पी एसी माफिया कि इसको समाप्त करने के लिए और विनास से विकास की ओर ले जाने के लिए 36 गड़ की जनता ने बीजेपी को वोड़ दिया अंग्रेस जीस्ता से माफिया राज चला रही थी और पूरे 36 गड़ को गाधी परिवार का एटीम बना दी थी पूरे 36 गड़ को लूटा जा रहा था जनता के अधिकार को लूटा जा रहा था इसे 36 गड़ की जनता ने समझा और जनादेश भारती जनता पार्टी के परक्ष में दिया बड़े नेताओं को जीत के लिए खासी मसकत करने पड़ लिए बजार्टी दो दूर की बात है 36 गड़ की संस्क्रीती को आगे बढ़ाएगा और भारती जनता पार्टी 36 गड़ की संस्क्रीती को आगे बढ़ाएगे और हम सब मिलकर जो हमने नारा दिया है कि हमी ने बनाया है हमी सवारेंगे सब मिलके 36 गड़ को सवारेंगे मोधी की गरेंटी एक विश्वास का प्रतीक आम आज भी के जीवन में परिवर्तन आए ओम मातुर जी अरून साव जी हमारे डक्टर साब मंसुब भाई नितीन जी और सारे वरिष्टेताव ने गरेंडिती बनाई उस गर्णिती का परिणाव है जीट विकास अवरुद्ध है राइपूर और पूरा चत्तिस गड़ गड़ापूर बन गया है मुझे ऐसा लगता है कि चत्तिस गड़ के सारे समाज एक जूटता के साथ ये कसम खा रखी थी कि ये समाज को बिगाड़ने वाली सरकार को उखाण फेकना है तो ऐसा क्यों उसी बार सामिल कर देना था केवल वहीं नहीं है आपको ध्यान दिलाना चाहंगा मैं इन्हों ने जिस प्रकार से अपना मैनि अपना जो गोष्शन faj बनाया था जिसमें उन्होंने सरावबंदि बने की थी और सबसे ज्यादा विश्वास दिलाने के लिए ग लोगों का मुझ पर भरोसा विश्वास आशिरवाद भारती जंता पार्टी के प्रती उनका विश्वास और मोधी जी की गारेंटी तो वहीं कॉंग्रेस खेमे में सन्नाटा पसरा हुआ है। काउंटिन शुरू होने से पहले तक 75 प्लस का नारा दोहराने वाली कॉंग्रेस को 36 गड़ की जंता ने सत्ता से बाहर का रस्त दिखा दिया। हैं उन सब को बधाई देना चाहूंगी समिक्षा तो करनी पड़ेगी कि कई जगे हम बिलकुल साफ हुए और कई जगे जहां जीते हैं तो बहुत बढ़िया धंग से भी जीते हैं तो ये सारा क्या कुछ है देखेंगे आगे पार्टी देखो हार जीत होती है। आज जी बिलकुल जिस तरह से हमारी अपेक्षा थी और मैं honestly बात करूँगा कि हम लोग भी इसको नहीं भाब पाये थे और हमें चुनाओं के बाद यही लगा था कि सरकार कॉंगरिस की बन जाएगी। लेकिन जो नतीजे आए हैं और लोकतंत्र है जनता सरोपरी है उन्होंने हमें मेंडेट दिया है कि चुनाओं के बाद हमें विपक्षिक भूमिका में रहना है और फिर से हमें एक मजबूत विपक्षिक भूमिका निभाएंगे। 36 गड़ में जीत और हार के आकड़ों ने कई चुनावी समिकरणों और राजजीतिक पंडितों के गडित का हिसाब किताब बिगार दिया। ना तो बिजे पी को इतनी बड़ी जीत की उमीद थी और ना ही कॉंगरिस को ऐसी हार की आशा थी। लेकिन जन्ता ने बिजे पी को पास साल के लिए लॉक कर दिया। और कॉंगरिस फिर विपक्ष की गद्धी सम्हा लेगी। बीरो रिपोर्ट आईबीसी 24 तो चुनाव प्रबंदन में भाजजपा के रणीती का कोई तोड़ नहीं है। चुनावी विसाद पर पिछली बार शतीस गड़ में 15 सीटों पर सिम्टी भाजपा ने इस बार ऐसा दाओ चला जिसके आगे कॉंगरिस के तमाम दावे और समीकरण धरे के धरे रह गए। मज़ चंद महिनों में ही हवा का रुख बदल गया और भाजपा की जीत की बयार बहने लगे। में सी वोट बैंक के एहमियत को देखते हुए सबसे पहले बिलासपूर सांसद अरुनसाओ को प्रदेश अध्यक्ष बनाया। इसके बाद OBC के ही नारान चंदेल को नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी सौपी गई। इसके महीने भर के अंदर प्रदेश प्रभारी के तौर पर पार्टी के बड़े रणनेतिकार ओम माथूर ने कमान समभा ले। भाजपा ने इस बार बिलकुल नया दाओं खेलते हुए चुनाओ के एलान से चार महने पहले ही 21 सीटों पर उम्मीदवार उतार दिये। ये वो सीटे थी जिन पर भाजपा हारती आई थी। इसके पीछे मंशर यही थी कि इन सीटों पर उम्मीदवारों को चुनाओी तयारी का भरपूर मौका मिल जाएगा। और हुआ भी यही इन 21 सीटों में से 10 सीटों पर भाजपा ने जीत हासिल किये। वही इस बार भाजपा ने भीतर खात के आशंका को खारिश करने के लिए उन दिगजों को भी चुनाओी मैदान में मौका दिया जो पिछला चुनाओ हार चुके थे। इसके बाद पियम मोदी निच्छे और केंदरी गिरीमंत्री अमिशा ने ताबर तोड दस चुनाओी सभाएकर जनता को डबल इंजन वाले विकास की गारंडी दी। अपने चुनाओ अभ्यान के दुरान भाजपा लगातार, प्रिष्टचार और अपराद का मुद्दा भी पुर्जोर तरीके से उठाती रही जिससे जनता का ध्यान असल मुद्दों के उर गया। ऑनलाइन सट्टे बाजी एप महादेव को लेकर भी एक बड़ा वर्ग खासा नारास था। इसके साथ ही युवाओं के लिए किये गए वादों ने भाजपा की जीत की राह आसान कर दी। आखिर के चंद मैनों में भाजपा ने किसानों का मुद्दा भी कॉंगरेस से छीन लिया। वाजपा ने फॉर्म भी भरवना शुरू किया जिसका नतीजा प्रचंड जीत के तौर पर सामने आया। पूरे चंद मैनों के दौरान सह प्रभारी मनसुक मांडविया और वार्रूम के तमाम निताओं ने जमीन सुलेकर सोचल मीडिया तक ऐसी रणनितिक पारी खेली जिससे कॉंगरेस चारों खाने चित्त हो गई। बिरो रिपोर्ट आईविसी 24 कर कई निताओं के नाम शामिल हैं। देखे इस रपोर्ट को। 36 गड़ में भाजपा को अभूल पूर्व जीत मिली है। लिहासा जर्शन तो बनता है। भाजपा ने ये चुनाओ बीना सीम केस के लड़ा था। इसलिए सब के जहन में यही सवाल कौन रहा है। कि आखे 36 गड़ का सीम कौन होगा। कई दिगजनिताओं को मुख्यमंत्री पद का दावेदार माना जा रहा है। इसमें प्रदीश अध्यक्ष अरुन साओ का नाम भी है। इसके साथ ही पूर्व केंद्री राज्यमंत्री विश्नु देपसाय, प्रदीश महमंत्री और पिचोधरी, पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंग और केंद्री राज्यमंत्री रेनुका सिंग का नाम शामिल है। राजनीती के जानकारों और इलेक्शन एक्सपर्ट्स के मुताबिक बड़े दावेदारों में अरुनसाओ का नाम सबसे पहले है। अरुनसाओ प्रदेश अध्यक्ष होने के साथ संकी प्रिस्ट भूमी के हैं। इसके साथ ही OBC वर्क के कदावा नेता के तौर पर भी जाने जाते हैं। वेदाक्षवी के कारण उनका दावा और मजबूत हो जाता है। सियम की रेस में विश्टुदेव साए का नाम भी कम मजबूत नहीं है। तीन बार BJP के प्रदेश हध्यक्ष रह चुके साए संगठं के साथ सरकार में रहने का लंबा नुभव रखते हैं। निर्विवाद और बड़ा आदिवासी चैरा होने के कारण उनकी दावेदारी फुकता है। संगठं के बड़े नेताओ के करीबी होने के कारण हाई कमान उनके नाम पर भी विचार कर सकता है। भाजपा के प्रदेश महमंत्री तेज सरा पुर्व आयस ओपी चौधरी आला कमान की पसंद है। चुनाव प्रचार के दोरान अमिश्या इसका संकेत भी दे चुके हैं। राजनीती के साथ ब्यूरोक्रेट का अनुभव होने के अलावा जातीय समिकरन भी ओपी चौधरी के पक्ष में हैं। लिहाजा भाजपा नए विजय और नए चेहरे पर दौल लगा सकती है। वैसे अनुभव की बात करें तो डॉक्टर रमन सिंग लगातार 15 साल सीम पर सम्हाल चुके हैं। उनके पास राज्य चलाने का पहतर अनुभव हैं। सब को साथ लेका चलने की दक्षता और जनता के बीच लोगपरिय चवी होने से उनकी दावेदारी भी बेहद मजभूत है। इसके अलावा रेनुका सिंग भी सीम की रेस में शामिल हैं। महिला मोर्चा में महामंत्री रह चुकी रेनुका सरकार के साथ साथ संगठन में काम का अनुभव रखती हैं। प्रदेश में लगातार आदिवासी वर्ग से सियम की मांग उठती रही है। और उनका अदिवासी होने के अलावा महिला भी होना उनकी दावेदारी को पुक्ता करता है। लेकिन अक्सर चौकाने वाले फैसले रेने वाली भाज़पा इन चेहरों के अलावा किसी दूसरे चेहरे पे मोह लगा दे तो हैराने की बात नहीं है। बिरो रिपोर आईबीसी बेंट फोर तो 36 गड़ में करारी हार के बाद प्रदेश प्रभारी कुमारी सैलजा ने हार स्विकार कर सिखवा रहा है और उनसे चर्चा की हमारे से होगी सौर अपसी परिहार ने 2018 में 15 साल बात कॉंग्रेस की 68 सीटे आई थी और सरकार बनी लेकिन 2023 में कॉंग्रेस की करारी हार हुई है और 54 सीटों पर सिमट गई है आखिर क्या है वज़ा और इसके पीछे जानेंगे हमारे साथ प्रदेश प्रभारी कुमारी सैलजा अब देख सकते हैं चंदर नियाद देखेंगे इसको कि समिकषा करनी पड़ेगी कि क्यों हुआ कैसे हुआ वची उमीद ऐसी नहीं थी इसके बावजूद जो जीते हैं उनको मैं बधाई देना चाहूं 나 चाहूंगी और जो हमारे भी जीते हैं उन सब को बधाई देना चाहूंगी समिक्षा तो करनी पड़ेगी कि कई जगे हम बिलकुल साफ हुए और कई जगे जहां जीते हैं तो बहुत बढ़िया धंग से भी जीते हैं तो ये सारा क्या कुछ है देखेंगे आगे पार्टि देखो हार जीत होती है और आगे के लिए इससे हम सीख लेकर अपने संक्ठन को पार्टि को और मस्बूत करेंगे आमें जो 22 विदायकों की टिकिट आप लोगों ने काटी वहां पर वलकी थोड़ा सा लगता है कि आधे आधे लगबग जीत गए हैं आप लेकिन ऐसा देखने को मिला कि आपके 8 से 9 मंत्री हार रहे हैं इस पर क्या कहेंगे जी बिलकुल ये भी एक जिन्ता का विशे है कि हमारे इतने सीनियर नेता हारे हैं और क्यों हारे काम क्या काम हुए नहीं हुए क्या कारण था क्या वर्कर हुश थे नाराज थे ये सारी बातें देखनी पड़ेंगी और जिन्ता के बीच में किस तरह की बात हुई क्योंकि जन्ता के साथ connect तो बहुत जरूरी है कुछ जो भी बातें अलग अलग जगे पर अलग कारण हो सकते हैं जैसे मैंने कहा कि कहीं पर जहां जीते हैं हम बहुत ही बड़िया ढंग से भी जीते हैं जांकिर चापा सक्ती उदर उस एरिया में आप देखें कसडोल बलोदा बजार सब वहां पर मतलब बहुत अच्छे ढंग से हम जीते हैं और कई जगे तो बहुत बुरी तरह से जैसे आप राइपूर में ही ले ली जीए तो बहुत ज्यादा मार्जिन और जब कि ऐसा लगता नहीं था पर अब ये बात कहना भी थोड़ा वैसे लगता है हार हार होती है मैं शुरुआत में ऐसा लगा जब 2018 में चुना हुए तो 36 गड़ियावाद के मुद्दे पर किसान के मुद्दे पर जो बीजेपी कभी नहीं रहती थी वो बीजेपी जो है अपने करक्रमों में 36 गड़ महतारी की फोटो फिर मैनी फेश्टों में धान का दाम जो है ज्यादा देने की बात कही कुल मिला कि आपके पीछ पर आ गए लेकिन आप अपने पीछ को काम्याब नहीं रख पाए किसान भी आप से नाराज हो गए नाराज नहीं हुए हमने जो किया के लिए इतने सालों में किया किसान हमारे से खुश था और ऐसी बात नहीं थी वो किसी और पिछ पर आप ये समझ लीजिए कि जिन चीजों को ये रेवडी कहते थे आखिर मैं इनको भी रेवडी बांटनी पड़ी और हमारी पिछ पर ये आए कई जगे आपने देखा है गुमरा करने का अभी भी आप देख रहे हैं बुल्डोजर लेकर आ रहे हैं और इस तरह की बातें समाज में ठीक नहीं रहती हैं लेकिन अभी वो जीते हैं अभी चुनावी काफी नजदीक है आप लगातार चुनावा रहे हैं कॉंग्रेस जो है आप लोकसभा एक दू सीटे से ज़्यादा कभी बढ़ती नहीं अभी दू सीटे हैं मैं लेकिन 68 सीटे थी अब जो है आपकी 34 सीटे लगबगा रही है लोकसभा में भी लगता है कि परफार्मेंस ठीक नहीं रहेगा लोकसभा के लिए अब हम काम करेंगे अब महनत करेंगे जब अभी देख लिया हमने और पिछली बार का अनुभा भी हमारा रहा लोकसभा का तो अब आगे आने वाले इस चुनाव में हम देखेंगे लोकसभा के लिए पूरी महनत करेंगे अब देखना होगा कि आने वाले दिनों में जो सी एल पी और लोकसभा के जो चुनाव होते हैं उसमें 36 गड़ में कॉंग्रेस को कितनी बढ़त मिलेगी कैमरा में नजय के साथ स्वारप सिंग पर यार आईविस 24 राइपूर एक छोड़े सा ब्रेक क्ले आँ पर उखते हैं जल लोटते हैं राभ वास ब्रॉट यूबार मारूती सेवन बंडर सिटी 25 प्रदिशत राशी देकर प्लोट की बुकिंग कराएं शेश राशी 36 आसान किष्टों में भिना ब्याज की हेर स्किन मेक अप एन एकेडमी राइपूर शेर में मेक अप, हेर टीटमेंट एवं एकेडमी के लिए सर्वशेष्ट संस्थान होंडा शाइन, शाइन का वही भरुसा अब 100 सीसी में दमदार माइलेज किफायती दाम, भारती विश्विद्याले, विगद 26 वर्षों से शिक्षा के क्षेत्र में अग्रणी, और्मिला मेमोरियल हॉस्पिटल मल्टी सुपर स्पेशलिटी हेल्थ केर संस्थान राइपूर एकिकरत टीम, एकिकरत लक्ष, संपूर्ण स्वास थे श्री मेडिशाइन हॉस्पिटल, दो सो बिस्तरों का सर्व सुधायक्थ हॉस्पिटल विगद 12 वर्षों से आपकी सेवा में न्यूराजिन नगर अमली डी राइपूर, हरी केसरी राइस बैन ओयल ट्राइ करके देखो, जब तक ट्राइ नहीं करोगे तब तक पता कैसे चलेगा उडान IS Administrative Academy, रजबंदा मैदान ड्राइपूर, प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए अग्रणी संस्थान सेज इनवर्स्टी इंदोर भोपार, ट्रांस्फॉर्मिंग यूर पैशन इन्टो प्रोफेशन, आपके विश्वास का प्रती, अब अपनी शाखा के साथ, अग्रवाल आभूशन, न्यू राज टाकीज के सामने, खरोरा रोड तिल्दा, राज कोट की फरम अगरबत्ती, मेरे घरागन को महकाई, चत्तीसगmate मध्यप्रदेश में भी उपलब और नाकोड़ा टीमटी, संकल्ब मजबूती का, रिष्टा सधियों का, एक संकल्ब करोडों के भरोसे का, एक संकल्ब निरंतर सपलता का, एक संकल्ब नितन नई काम्यावियों का, और एक संकल्ब प्रापिता बनने का इंतजार कर रहे हैं आज ही एक नाइन टू नाइन डबल वान टू सेवन टू फाइफ पर कॉल करें ओएसेस फॉर्टलेटी के कम लागत पाले आईवेफ उप्चार की साहेता से अपना सपना पूरा करें और सभी को खुशखबरी दें हेल्थ टिप्स के प्रायज़क है डॉक्टर आर्थो आयल्ड डॉक्टर आर्थो आयर्वेदिक ओयल्ड एम कैप्सूल जोडों के दर्द की बेजूर दवा अरे यार रिशी की शादी है मैं क्या पहनू हां मैं भी क्या पहनू अरे शादी तो मेरी है मैं क्या पहनूंगा अरे दूले सहाब दूला तो मैं हूँ पर क्या अरे बुद्दू दूले सहाब है ना दूले सहाब जहां है शादी और दिवहारों के लिए बहतरी इन क्वालिजी के आउट दूले सहाब आपके नस्दे की शहरों में क्या आप अब भी माता-पिता बनने का इंतिजार कर रहे हैं आज ही 8929-112725 पर कॉल करें OSS Fortality के कम लागत पाले IVF उप्चार की सहाथा से अपना सपना पूरा करें और सभी को खुश खबरी दें हेल्थ टिप्स के प्रायजक है डॉक्टर आर्थो आयर्थ डॉक्टर आर्थो आयर्वेदिक ओयल एम कैपसूल जोडों के दर्द की बेजोड़ दवा अरे यार रिशी की शादी है मैं क्या पहनू हाँ मैं भी क्या पहनू अरे शादी तो मेरी है मैं क्या पहनूगा अरे दुले सहाब दुला तो मैं हूँ पर क्या अरे बुद्दु दुले सहाब है ना ये डाग धबो को धो डालता है और बीवारों को चकाचक बनाता है Master Maxima के फाइदे तीन करे डाग धप्बे और फंगस क्लीन सपने आपके रंग हमारे Global Colors and Chemical एक संकल करोडों के भरोसे का एक संकल निरंतर सपलता का एक संकल नित नई काम्यावियों का और एक संकल मसभूती का और रिष्टा सदियों का नाकोडा TMT हेल्थ टिप्स के प्रयजक है जोक्टर आर्थो आयल जोक्टर आर्थो आयर्वेदिक ओयल एम कैपसूल जोडों के दर्थ की बेजोड़ दवा एक स्वागत है हम सभी कमद्रदेश में भाजपा ने सारी अचकलों को खारिच करते हुए सत्ता में जोरदार वापसे कर ले भाजपा ने 164 सीटों पर एक तरफा जीत हासल करते हुए कॉंग्रेस का सूपड़ा साफ कर दिये कॉंग्रेस के हिस्से में केवल पैसर सीटे आए भाजपा को मिली इस जीत की क्या फैक्टर रहे हैं आई ये देखते हैं कॉंग्रेस कर देखते हैं और लाडली बहनों ने अपने भाईया शिवराज का मान रखते हुए उनकी सत्ता में वापसी की राह आसान कर दी अपने शुरुवाती कारिकाल में लाडली लक्ष्मी योजना के जरिये बनाई गई मामा की छवी में जब इस बार शिवराज सिह ने लाडली बहना योजना के जरिये भईया का तड़का लगाया तो किसी ने भी नहीं सोचा था कि उनकी ये योजना इतना कमाल कर देगी चुनाओ के पहले तक भाजपा सरकार की विदाई तैमानी जा रही थी लेकिन मतदान केंद्रों पर लगी महिलाओं की लंबी लंबी लाई ने इस बात का संकेत दे रही थी कि लाडली बहना योजना अपना काम कर गई है भाजपा ने भले ये चुनाओ शिवराज सीचरहान के चहरे के बिना लड़ा था लेकिन नतीजे बताते हैं कि महिलाओं ने शिवराज के चहरे को सामने रखकर ईवियंग का बटन दबाया था शिवराज ने खुद को सियम का चेहरा नहीं बनाये जाने के बावजूर 165 तूफानी सभाये करके परिश्रम की पराकास्था पार कर दी हाला कि कॉंग्रेस की इस बारे में उसकी अपनी अलग दलील है मद्ध प्रदेश के मन में मोदी जी है और मोदी जी के मन में मद्ध प्रदेश है जनता उन पर अगाध प्रेम और सृध्धार रखती है यह उनके नित्रत्व की विज़ा है अमित भाई ने जो रणनीती बनाई यह उसका परिणाम है नड्डा जी का हमें मार्ग दर्सन मिला मैं केंदर को प्रणाम करता हूं फिर हमने पूरे चुनाओं को पूरी ताकत से सामूह के नित्रत्व में लड़ा मंद्यप्देश के घ्ड़ाता हूं का फैसला स्वीकार करते हैं आज विरोधी दन किनाती और आगे भी जो हमारा कर्टबे है हम उस कर्टबे पर डड़ेस करते हैं दरसल शिवराज सिंह को चेहरा नहीं बनाये जाने के पीछे भाजपा की अपनी मजबूरी थी भाजपा अलकमान को 18 साल की एंटीन कम्मेंसी का डर सता रहा था यही वज़ा रही कि भाजपा ने प्रधानमंतरी मोदी को आगे रखकर MP में मन में मोदी स्लोगन के साथ चुनाव लड़ा भाजपा इस सुनाव को हर हाल में जीतना चाहती थी और कोई खत्रा मोल नहीं लेना चाहती थी इसलिए उसने तीन केंद्री मंतरियों नरेंद्र सिंह तोमर, प्रलात सिंह पटेल और फगण सिंह कुलस्ते समेथ साथ सांसदों को चुनाव मैदान में उतार दिया था इन में से अमूमन सभी की जीत ये बताती है कि भाजपा के दाउं काम कर गया इसके अलावा भाजपा ने एक बड़ा रणनीतिक दाउं चलते हुए चुनाव से पहले ही 49 सीटों पर उम्मिद्वार घोशित कर दिये थे ताकि इन सीटों पर प्रचार का परियाप्त समय मिल सके ये वही सीटे थी जहां भाजपा को पिछले कई चुनाव से जीत नहीं मिली थी भाजपा की ये चाल भी कमाल कर गई उधर कॉंग्रेस अपनी हार के कुछ और ही कारण तलाश रही है भाजपा की जीत में उसके टाइम टेस्टेड मुद्दे हिंद्युत्वने भी अपनी एहम भूमिका निभाई है चुनाव के दोरान इंडी अलाइंस के घटक दल डिमके के नेताओं की ओर से की गई सनातन विरोधी टिपणी ने भाजपा को धुवी करण का मंचाह मुद्दा थमा दिया था वहीं अयोध्या में बन रहे राम मंदिर को भी भाजपा ने चुनाव प्रचार में अपने मन माफिक इस्तमाल करके अपनी प्रचंड जीत की राह आसान बना दी लेक्शन डेस आईबी स्ट्रेटिफोर तो देश के दिल मदिर देश में एक बार फिर कमल खिल गया है विदान सबाच नौ में बीजेपी ने प्रचंड बहुमत सजीत दर्च की है सीटों का आकड़ा 160 के पार है वह कॉंग्रेस को करारी हार जहलनी पड़ी 2023 में बीजेपी की जीत और कांग्रेस के हार के क्या प्रमुख कारण रहें यह भी इस रिपोर्ट पर देखे ये जीत है जोरदार वादों की रफ्तार में बेहद असरदार मध्य प्रदेश में फिर से कमल खिलने का जश्न जारी है बीजेपी की इतनी प्रचंड जीत क्यों हुई क्या प्रमुख कारण रहे आये चांते ही सबसे पहला कारण लाडली बहना समेत महिला हित की योजनाव का मास्टर इस्टो जो शिवराज सरकार निखेला वो असरदार रहा दूसरा कारण सटीक चुनाव प्रबंधन और मोधी शाह का आक्रामक प्रचार इससे भी महौल बना और जीत में मदद मिली तीशरा कारण सियंग शिवराज की अथक महनत यानि उनकी धुआधार सभाई भी असरदार रही बीजेपी की जीत का चौथा प्रमुक कारण है टिकट वितरण में सूजबूच का फाइदा यानि टिकट बटवारे में सही उम्मीदवार पर दाउं लगाया गया और जो वोट खीचने में काम्याब रहे जीत का पांचवा कारण है हिंदुत्व, सनातन और राममंदिर का क्लियर एजेंडा जिसने बीजेपी के एक परमपरागत वोट बैंक को मजबूत किया और खिसकने नहीं दिया अब उन पांच प्रमुखकारणों को जान लेते हैं जिनके कारण कॉंग्रेस को बुरी तरहें से हार जहली पड़ी है कॉंग्रेस की हार का पहला कारण है टिकट वितरण में शिर्शनेताओं में बर्चस्व के लड़ाई इसकी वजह से नराजगी बढ़ी और सही उमीदबार पर दाओं नहीं लगा हार का दूसरा कारण जातिबात की राजिनीती का दाओं उल्टा पड़ गया यानि कॉंग्रेस का जातिबात पर जोर देना नुकसान दे रहा तीसरे कारण के बात करें तो राहुल प्रियंका के लाबा किसी बड़े चेहरे का नहुना जिसके चलते प्रचार अभ्यान बीजेपी के मुकाबले कमजोर रहा हार का चोथा कारण रहा कमल नाथ का वन मैं शोग यानि प्रदेश के दूसरे दिगज कांग्रेस नेता उतने असरदार नहीं रहे और पांचवा प्रमुकारण है सिंधिया का प्रभाव और साथ नहीं मिला यानि 2018 में सिंधिया के साथ का जो फाइदा मिला था वो इस बार उल्टा बीजेपी के साथ था तो नुकसान बड़ा हो गया तो ये बड़े कारण रहे जिनके वजह से कॉंग्रेस इस बार चारो खाने चित हो गए एलेक्शन डेस्ट आईवीशी 24 तो मद्यप्रदेश विदान सभा चुनाव में जीत के लिए भाजपा ने पूरी ताकत जोगती थी भाजपा ने हर उस दव को अजमाया जिससे सत्ता की राह आसान हो सकती थी भाजपा के रणीती रंग लाई और अब जीत का जश्न मनाया जा रहा है चलेक रेपोर्ट के जरिए चुनावी शाहमात के इस दाउं को आपको समझाते हैं एमपी में भाजपा ने दो दशकों में पाचवी बार सकता का स्वाच अख लिया हालाकि ये जीत इतनी असान नहीं थी एंटी इंगम्बेंसी के अटकलों पर भाजपा के थिंग टैंक चुनावगे कई महिने पहले ही सक्री हो गए वार रूम में ट्रमकार तयार किये गए और निती कारों के तजूरों पर परखे जाने लगे भाजपा ने आकरमक तरीके से युद्ध की हुंकार भरी और चुनावगे